गाइस, अपनी खुद की ecommerce website या online store ओपन करना इतना आसान कभी नहीं था जितना आज के वक्त में है। एंड बेस्ट पार्ट ये है कि ये चीज़ आप कर सकते हैं बगैर टेक्निकल कोडिंग और प्रीवियस नॉलेज के। यस, आपको website बनाने के लिए किसी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है और ना ही बहुत सारे पैसे जो है वो फूकने की ज़रूरत है। बस आपको ये वीडियो देखने की ज़रूरत है। इस वीडियो को देखने के बाद आप डिज़ाइन कर पाएंगे एग्जैक्ट ये website जो कि फुल्ली फंक्शनल एंड रिस्पॉन्सिव है with all important feature. Payment accept करने से लेकर के variable product, digital product, affiliate product, order processing, coupon, order tracking, upsell, cross sell, account management, shipping cost, tax जैसे सारे फीचर्स जो है इसमें अवेलेबल है। और इन सारी चीज़ों को कैसे यूज़ और कस्टमाइज करना है उसका फुल नॉलेज आपको इस वीडियो में मिल जाएगा। कॉस्ट की बात करें तो डोमेन एंड Hostinger को अगर हम लोग हटा दें तो ये बिल्कुल फ्री है। फ्री में आप इसे डिज़ाइन कर सकते हैं फ्री थीम, फ्री प्लगइन के साथ। एज ए बोनस मैं आपको इस कोर्स में एलिमेंटोर पेज डिज़ाइन भी सिखाऊंगा जिससे आप जैसा चाहे वैसा पेज डिज़ाइन कर सकते हैं। बस आपको इमेजिन करना है और वो चीज़ आप जो है वो खुद से डिज़ाइन कर पाएंगे। एलिमेंटोर का जो फाइनल रिजल्ट होगा वो हमारा कुछ ऐसा होगा। इस स्टोर का यूज़ जो है वो आप अपने प्रोडक्ट या फिर सर्विस के लिए कर सकते हैं, या फिर आप जो है अफिलिएट मार्केटिंग कर सकते हैं, अफिलिएट प्रोडक्ट वगैरह ऐड करके। हाय, मैं Tausif Khalid and welcome to billi4you. इस वीडियो में हम WordPress एंड WooCommerce की हेल्प से website बनाएंगे। WordPress एक बहुत ही पावरफुल टूल है जिसकी हेल्प से आप जैसा चाहे वैसा website बना सकते हैं बगैर किसी कोडिंग और टेक्निकल नॉलेज के। ये वीडियो बिल्कुल जीरो से स्टार्ट होगा एंड इस वीडियो के लास्ट तक आप बन जाएंगे WordPress, WooCommerce and Elementor Pro. तो चलिए आगे बढ़ते हैं बगैर टाइम वेस्ट किए। सभी important link and discount coupon की डिटेल जो है वो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। इस वीडियो को बनाने में हफ्तों की मेहनत लगी है। मैंने आपके लिए इतना मेहनत किया है तो सब्सक्राइब, लाइक, शेयर तो मेरा हक बनता है, तो प्लीज़ मेरा हक मुझे दे दो और चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर करो। आप उन लोगों के साथ इस वीडियो को शेयर कर सकते हो जिनकी शॉप है या जो अपना बिजनेस ऑनलाइन सेटअप करना चाहते हैं, वो आपको दुआएं देंगे। खैर चलिए स्टार्ट करते हैं हम अपनी ये अमेजिंग जर्नी। ओके गाइस, तो website बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए डोमेन और Hosting. डोमेन जैसे Amazon dot com, Flipkart dot com, billi4you dot com, तो इस तरह का आपको एक डोमेन चाहिए। और उसके बाद चाहिए आपको Hosting, जहां पे आपकी website जो है वो होस्ट होंगी, जहां पे आपकी website की सारी फाइल्स जो है वो स्टोर होंगे। डोमेन एंड Hosting के लिए हम लोग यूज़ करेंगे Hostinger का। Hostinger इसलिए क्योंकि ये चीप एंड बेस्ट है। चीप मतलब सस्ता है, इससे सस्ता प्लान जो है वो आपको और कहीं नहीं मिलेगा। फास्ट एंड सिक्योर है। मेरी कई सारी खुद की website जो है वो Hostinger के साथ जो है वो होस्ट है और मैंने आपके लिए जो है वो Coupon Code का भी जुगाड़ कर लिया है। तो चेकआउट पेज के ऊपर आपको यूज़ करना है billi4you coupon code, जिससे आपको एक्स्ट्रा बम्पर डिस्काउंट जो है वो मिल जाएगा। तो कूपन की डिटेल एंड लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, उसको फॉलो कीजिए, लिंक को फॉलो कीजिए और Hostinger के ऊपर जाइए, अपना Hosting बुक कीजिए। Hosting अगर आप जो है ट्वेल्व मंथ का प्लान लेते हैं तो उसमें आपको फ्री में डोमेन मिल जाता है, जो कि मुझे लगता है कि बेस्ट ऑप्शन होगा। तो जाइए लिंक फॉलो कीजिए एंड बुक कीजिए। डोंट वरी, मैं आपके साथ चल रहा हूँ, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस जो है वो बताऊंगा। तो चलिए डोमेन एंड होस्टिंग बुक कर लेते हैं और उसके बाद क्रिएट करते हैं अपनी online shopping site. Guys, description के लिंक को फॉलो करके आप जो है इस पेज के ऊपर आ जाएंगे। ये है Hostinger का होम पेज। यहाँ पे बहुत सारी इंफॉर्मेशन है। सबसे पहले यहाँ पे जो है वो आप लैंग्वेज चेंज कर सकते हैं। अगर आप हिंदी में कंफर्टेबल हैं तो हिंदी जो है वो आप चूज कर सकते हैं। राइट साइड में इनकी सर्विसेज की इंफॉर्मेशन है। यहाँ पे आपको WordPress Hosting मिल जाता है, वेबसाइट बिल्डर का भी ऑप्शन यहाँ पे अवेलेबल है, जिसमें आप सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके जो है वो वेबसाइट बना सकते हैं। अलग अलग तरह के यहाँ पे होस्टिंग ऑप्शन भी अवेलेबल हैं, जैसे कि web hosting, cloud hosting, VPS वगैरह। यहाँ पे आप डोमेन बुक कर सकते हैं और अगर आपका ऑलरेडी अकाउंट है Hostinger के ऊपर तो यहाँ से आप जो है वो लॉगिन कर सकते हैं। यहाँ पे कुछ ऑफर की इन्फॉर्मेशन जो है वो दी गई है। अगर आप नीचे स्क्रॉल करते हैं तो यहाँ पे काफ़ी सारे वेबसाइट के रिव्यू हैं जो कि Hostinger को लेकर के हैं और काफ़ी अच्छे रिव्यू जो है वो यहाँ पे आपको देखने को मिल जाते हैं। अब नीचे यहाँ पे ये है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट वेब होस्टिंग प्लान। यहाँ पे तीन होस्टिंग प्लान जो है वो आपको मिल जाते हैं। सबसे पहला जो हमारा प्लान है वो है सिंगल वेब होस्टिंग, जिसमें आप सिंगल एक वेबसाइट जो है वो होस्ट कर सकते हैं और ये हमारा सबसे सस्ता प्लान है जो कि है sixty nine rupees per month का। आप यहाँ पे इसके फीचर्स एंड रिसोर्सेज की इंफॉर्मेशन जो है वो देख सकते हैं कि इसमें आप जो है एक वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं। पचास G B S S D storage इसमें आपको मिल जाता है, हंड्रेड जी बी बैंडविड्थ है, लेकिन इसमें आपको फ्री डोमेन जो है वो नहीं मिलता है। यहाँ पे आप अपने वेबसाइट को फ्री में जो है वो सिक्योर कर सकते हैं और भी दूसरी इंफॉर्मेशन यहाँ पे आपको मिल जाती है। यहाँ पे जो हमारा दूसरा प्लान है वो है ये प्रीमियम वेब होस्टिंग, जो कि सबसे पॉपुलर प्लान है और मुझे लगता है कि ये बेस्ट प्लान है किसी भी यूज़र के लिए। तो ये हमारा प्रीमियम वेब होस्टिंग प्लान जो कि है one forty nine rupees per month का और इसमें आप जो है ना हंड्रेड वेबसाइट होस्ट कर सकते हैं। यस, एक सौ वेबसाइट जो है इसमें आप होस्ट कर सकते हैं। अब आप ये सोच रहे होंगे कि यार एक वेबसाइट तो पहले बन जाए, उसके बाद हंड्रेड वेबसाइट जो है वो बनाएंगे। तो एक्चुअली होता क्या है कि जब हम एक वेबसाइट बनाते हैं ना तो हमारी एक मेन वेबसाइट होती है, उसके बाद एक्सपेरिमेंट वगैरह करने के लिए जो है ना हमें अलग से जो है वो वेबसाइट चाहिए होती है जिसमें हम कुछ नया ट्राई करते हैं, नया फीचर या फिर नए चेंजेस जो है वो ट्राई करते हैं। तो इसलिए हमारे पास ऐसा प्लान होनी चाहिए जिसमें हम मल्टीपल वेबसाइट बना सकते हैं। अब ज़रूरी नहीं कि हमारे पास अलग अलग डोमेन हो, हम एक ही डोमेन से अलग अलग सब डोमेन वगैरह क्रिएट करके मल्टीपल वेबसाइट बना सकते हैं। तो इसमें आप हंड्रेड वेबसाइट जो है वो होस्ट कर सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे आपको hundred G B S S D मिल जाता है, यहाँ पे अनलिमिटेड बैंडविड्थ आपको मिल जाता है, फ्री डोमेन जो है वो यहाँ पे आपको मिल जाता है। साथ ही आप सारी वेबसाइट को एस एस एल सिक्योर कर सकते हैं फ्री में, वीकली बैकअप ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाता है। सिक्योरिटी में आपको जो है क्लाउडफ्लेयर का प्रोटेक्शन मिल जाता है, मालवेयर स्कैन, उसके बाद जो है अलग अलग ऑप्शंस आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे आप जो है फ्री में ईमेल क्रिएट कर सकते हैं अपने डोमेन से रिलेटेड, जैसे कि मेरा जो ईमेल है वो है support at the rate billi4you dot com. तो उस तरीके से आप जो है वो यहाँ पे फ्री ईमेल क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको वेबसाइट बिल्डर का भी ऑप्शन मिल जाता है, सिंपल ड्रैग एंड ड्रॉप करके, और भी दूसरे ऑप्शन जो है वो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। तो ये जो प्लान है ये बेस्ट प्लान है। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास बिजनेस वेब होस्टिंग भी है जिसमें अलग-अलग फीचर हैं जो कि आप जो है वो देख सकते हैं। तो अभी के लिए जो हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं तो हम लोग इस प्लान से जो है वो स्टार्ट करेंगे जो कि है one forty nine rupees per month का। तो सिंपल आपको जो है वो ऐड टू कार्ट के ऊपर जो है वो क्लिक करना है।
अब यहाँ पे हमारे पास जो भी प्लान था उससे रिलेटेड जो है वो इन्फॉर्मेशन है कि इसमें क्या-क्या फीचर होंगे, क्या-क्या आपको मिलने वाला है। यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये है हमारे पास कि आप कितने दिनों के लिए जो है ये प्लान लेना चाहते हैं। यहाँ पे मैक्सिमम हमारे पास 48 मंथ है और मिनिमम यहाँ पे आपके पास जो है वो 1 मंथ है। अब यहाँ पे आप जितने ज़्यादा दिनों के लिए जो है ये होस्टिंग प्लान लेंगे उतना सस्ता जो है आपको ये पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे जो रिकमेंड करूँगा वो रिकमेंड करूँगा कि आप मिनिमम 12 मंथ या फिर 24 मंथ के लिए लें। इसमें आपको काफ़ी अच्छी प्राइसिंग मिल जाएंगी, साथ ही आपको यहाँ पे फ्री डोमेन भी जो है वो मिल जाएगा और आप चाहें तो यहाँ पे 48 मंथ के लिए जो है वो ले सकते हैं। मैं मिनिमम 12 मंथ या फिर 24 मंथ जो है वो रिकमेंड करूँगा। तो 12 मंथ की बात करें तो यहाँ पे ये आपको मंथली प्राइसिंग आएगी, साथ ही यहाँ पे रिन्यूअल की भी इंफॉर्मेशन जो है वो दी गई है। बहुत सारे होस्टिंग प्रोवाइडर में क्या होता है कि वो आपको शुरू में बहुत सस्ता जो है वो होस्टिंग प्लान जो है वो ऑफर कर देते हैं कि फॉर एग्जांपल दो सौ रुपये का, लेकिन जब रिन्यूअल होता है ना तो पता चला कि वो आपसे पाँच सौ हज़ार रुपये जो है वो चार्ज कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे आपको रिन्यूअल की भी इंफॉर्मेशन मिल जाती है, साथ ही आपको ट्वेल्व मंथ के साथ फ्री डोमेन भी मिल जाता है। वन मंथ में आपको फ्री डोमेन जो है वो नहीं मिलेगा। तो मैं यहाँ पे चूज़ करूँगा ट्वेल्व मंथ का प्लान। नेक्स्ट यहाँ पे आपको जो है अपना अकाउंट क्रिएट करना है। आप चाहें तो डायरेक्टली यहाँ से फेसबुक या फिर गूगल से लॉगिन कर सकते हैं या फिर आप अपना ईमेल डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना ईमेल डाल देता हूँ। नेक्स्ट आपको जो है अपना फ़ोन नंबर डाल देना है, ओके। और उसके बाद जो है यहाँ पे हमारे पास अलग-अलग पेमेंट के ऑप्शन हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए कि आपको सारे के सारे पेमेंट ऑप्शन जो भी इंडिया में अवेलेबल हैं वो आपको जो है वो मिल जाते हैं। UPI, Paytm, net banking, PayPal, Google Pay, तो जो भी पेमेंट ऑप्शन आप यूज़ करना चाहते हैं वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे यूपीआई सेलेक्ट कर लेता हूँ। नेक्स्ट यहाँ पे आपको जो है कंट्री चूज़ कर लेना है। यहाँ पे स्टेट जो है वो आप चूज़ कर लीजिए कि आप कहाँ से हैं। तो मैं यहाँ पे दिल्ली जो है वो सिलेक्ट कर लेता हूँ। और जिप कोड क्या है, ये इन्फॉर्मेशन आपको फिल कर लेनी है। अब यहाँ पे आपको पेमेंट अभी नहीं करना है, अभी यहाँ पे आपको अप्लाई करना है एक Coupon Code जिससे आपको जो है वो एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। तो Coupon Code है billi4you। सिंपल यहाँ पे हैव ए Coupon Code, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आपको डालना है billi4you और यहाँ पे प्राइसिंग देख सकते हैं। सिंपल आप जो है वो अप्लाई के ऊपर क्लिक कीजिए और बूम, हमारा जो प्राइस है वो यहाँ पे रिड्यूस हो चुका है। तो अब फाइनली आप जो है वो यहाँ पे पेमेंट कर सकते हैं। तो चलिए पेमेंट कंप्लीट करते हैं। Submit secure payment, payment successful और ये पेज जो है वो रीडायरेक्ट हो रहा है। ओके, अब फाइनली हमें जो है अपना अकाउंट पासवर्ड क्रिएट करना है, मतलब Hostinger का पासवर्ड। तो मैं यहाँ पे एक पासवर्ड डाल देता हूँ एंड कंफर्म। चलो इसको हम लोग सेव भी कर लेते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास जो है वो तीन ऑप्शन हैं। ये हमारा ईमेल था जिसे हमें सबसे पहले जो है वो वेरीफाई कर लेना है। तो मैं आ जाता हूँ अपने जीमेल में, यहाँ से जीमेल, और यहाँ पे हमारे पास तीन मेल है, पेमेंट रिसीव, पेमेंट सक्सेसफुल और यहाँ पे वेरीफाई और ईमेल। तो इस ईमेल को ओपन कर लेते हैं एंड वेरीफाई ईमेल।
ओके, तो हमारा जो पहला स्टेप था वो कंप्लीट हो गया। अब यहाँ पे हम लोग अपना फ्री डोमेन जो है वो क्लेम कर लेंगे। मैंने अभी तक डोमेन जो है वो ऐड नहीं किया था, क्यों? क्योंकि हमारे Hosting प्लान के साथ जो है वो फ्री डोमेन मिलता है। तो यहाँ पे हम लोग क्लेम डोमेन के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे जो भी डोमेन नेम आपको डालना है वो आप डाल लीजिए। मैं डालता हूँ my first shop dot, okay, first shop, my first shop, और यहाँ पे देख लेते हैं extension, for example online dot com तो अवेलेबल नहीं है, मैंने चेक कर लिया था पहले ही। My first shop dot online ये डोमेन मुझे चाहिए, चेक, और ये अवेलेबल है और इसके लिए हमें जो है वो ज़ीरो पेमेंट करना है। तो ये मेरा डोमेन होगा my first shop dot online, claim domain. अब यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन जो है हमें फिल करनी है अपने बारे में, क्योंकि हम डोमेन यहाँ पे बुक कर रहे हैं। तो यहाँ से मैं इंडिया चूज़ कर लूँगा, India, personal, yes personal. Next step, सारी इंफॉर्मेशन डाल देनी है एंड फाइनली सारी इंफॉर्मेशन फिल करने के बाद finish registration. You are almost there. यहाँ पे थोड़ा सा टाइम जो है वो लग सकता है, ईमेल के जरिए आपको कंफर्मेशन मिल जाएगा। कंटिन्यू के ऊपर क्लिक करते हैं और ये हम लोग आ चुके हैं अपनी डोमेन के डैशबोर्ड में। चलिए हम लोग मेल चेक कर लेते हैं कि मेल के ऊपर जो है वो क्या-क्या इन्फॉर्मेशन आई है। तो यहाँ पे हमारे पास payment, payment, welcome to Hostinger, यहाँ पे Hostinger important, verify your contact information for my first shop, और यहाँ से सिंपल इस लिंक के ऊपर क्लिक करते हैं। ओके, हमारा ईमेल एड्रेस जो है वो वेरीफाई हो चुका है। तो यहाँ पे देख लेते हैं और भी कुछ ये है, वेलकम, ठीक है, और ये पेमेंट वगैरह की इन्फॉर्मेशन है। ओके, अब यहाँ पे मैं इस पेज को जो है वो रीलोड कर लेता हूँ और देख लेते हैं कि यहाँ पे वेरिफिकेशन स्टेटस क्या शो कर रहा है। ठीक है, हमारा वेरिफिकेशन स्टेटस यहाँ पे अब ये वेरीफाइड है और एक्टिव है। अब आ जाइए इस लोगो के ऊपर क्लिक कीजिए, Hostinger के ऊपर हम लोग होम पेज के ऊपर आ जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं, सबसे पहले तो मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये है हमारा प्रीमियम वेब Hosting प्लान और ये है हमारा domain my first shop dot online. तो हमारा जो भी परचेज वगैरह का जो काम था ना, जो वेरिफिकेशन वगैरह का काम था, वो कंप्लीट हो चुका है। अब हमें फाइनली जो है अपने वेबसाइट का सेटअप जो है वो करना है। तो हमारा ये Hosting है, इसके आगे यहाँ पे सेटअप का बटन है, इसके ऊपर जस्ट आप क्लिक कीजिए, सेटअप, स्टार्ट नाउ। ओके, आप ये वेबसाइट जो है वो किसके लिए क्रिएट कर रहे हैं, खुद के लिए या फिर किसी और के लिए, या फिर आपके पास ऑलरेडी वेबसाइट है। तो मैं ये खुद के लिए क्रिएट कर रहा हूँ, मैं ये खुद से बनाऊँगा। और क्या बनाना चाहते हैं आप, कौन सी किस तरह की वेबसाइट, मैं फिलहाल इसको स्किप कर दूंगा। ओके, नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है कि आप वेबसाइट क्रिएट करना चाहते हैं या फिर माइग्रेट करना चाहते हैं। अगर आपके पास ऑलरेडी वेबसाइट है तो उसे आप Hostinger के ऊपर इस ऑप्शन का यूज़ करके जो है वो माइग्रेट कर सकते हैं। मैं फिलहाल यहाँ पे ये ऑप्शन सेलेक्ट करूँगा, create a new website.
ओके, यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है कि आप किससे, फिलहाल मैं क्या करता हूँ skip, I will start from scratch. अब यहाँ पे आपको जो है वो डोमेन चूज़ करना है। तो अगर आपने Hostinger के ऊपर डोमेन बुक किया है तो वो डोमेन यहाँ पे जो है वो आपका शो करेगा चूज़ ए डोमेन में। तो ये हमारा डोमेन जो है वो शो कर रहा है, या फिर यहाँ से आप बाई कर सकते हैं। और अगर आपने डोमेन कहीं और से बुक किया हुआ है जैसे कि गोडैडी वगैरह से, तो आप जो है ये ऑप्शन सेलेक्ट कर सकते हैं। इसमें आगे आपको जो है फिर अपना डोमेन जो है वो आपको डालना पड़ेगा और फिर डीएनएस वगैरह चेंज करने का जो है वो ऑप्शन आएगा। मैं फिलहाल इस ऑप्शन को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ से मैं सिलेक्ट नेक्स्ट आपको जो है वो यहाँ पे लोकेशन चूज़ कर लेना है, जो भी आपका नियरेस्ट लोकेशन हो डेटा सेंटर का। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, सिंपल इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से आप चूज़ कर पाएंगे किस लोकेशन पे आप चाहते हैं आपका सर्वर। तो अगर आप इंडिया से हैं तो इंडिया जो है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद finish setup. Well done, you are ready. Manage site. और अब यहाँ पे हमें जो है वो WordPress इंस्टॉल करना है। तो ये हमारा डोमेन है, हम लोग हैं अभी अपने डैशबोर्ड में और यहाँ पे ये है वेबसाइट का ऑप्शन। इसमें हमारे पास ये है WordPress, या फिर आप जो है वो ऑटो इंस्टॉलर में भी जा सकते हैं। तो ये है WordPress और WordPress में यहाँ पे हम लोग जो है इंस्टॉल के ऊपर क्लिक करेंगे, इंस्टॉल WordPress। तो इंस्टॉल, यहाँ पे हमें जो है वो वेबसाइट का नाम डालना है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ माई फर्स्ट शॉप और जो भी आपका ईमेल है वो यहाँ पे आप डाल दीजिए। यहाँ पे जो भी ईमेल, यूज़र नेम और पासवर्ड आप डालेंगे ना, उसी से आप अपने वेबसाइट को डायरेक्टली जो है वो एक्सेस कर पाएंगे। तो मैं यहाँ पे अपना ईमेल डाल देता हूँ। उसके बाद मेरा जो यूज़र नेम होगा, फॉर एग्जांपल मैं डाल देता हूँ सिंपल Tausif Khalid, और यहाँ पे आपको जो है वो पासवर्ड डाल देना है। यहाँ पे जो पासवर्ड आप डाल रहे हैं ना, इससे आप अपने वेबसाइट को एक्सेस कर पाएंगे। Hostinger के लिए हमने पहले पासवर्ड डाला था, तो मैं यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल देता हूँ। उसके बाद नेक्स्ट, यहाँ पे कुछ और ऑप्शन हैं जो कि आप डिफ़ॉल्ट रहने दे सकते हैं, सिंपल इंस्टॉल। अब बस आपको जो है थोड़ा सा वेट करना है। ओके, हमारा जो WordPress है वो इंस्टॉल हो चुका है। मैं इसको भी जो है वो यहाँ से सेव कर लेता हूँ। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, वो प्रॉब्लम ये है कि अभी जो डोमेन है वो हमारा अभी हमारे होस्टिंग के साथ जो है वो कनेक्ट नहीं हुआ है। इसमें जो है वो समटाइम थोड़ा टाइम लगता है, तो आपको जो है वो वेट करना है। यहाँ पे हमारा जो इंस्टॉलेशन है वो कंप्लीट हो चुका है और हम लोग आ चुके हैं अपने वेबसाइट के डैशबोर्ड में। मैं यहाँ पे होम पेज के ऊपर आ जाता हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यह है हमारा होस्टिंग, ये है हमारा डोमेन और यहाँ पे हमारे पास ईमेल का भी जो है वो ऑप्शन आ गया। तो अगर आपको अपनी वेबसाइट को मैनेज करना है तो सिंपल आप जो है यहाँ पे प्रीमियम वेब होस्टिंग इसके ऊपर क्लिक कीजिए और ये है हमारे होस्टिंग का डैशबोर्ड। तो ये है हमारी website my first shop dot online. यहाँ पे आप जो है वो WordPress में आ सकते हैं, चूँकि हमने WordPress जो है वो इंस्टॉल कर लिया है। तो अब यहाँ से हम लोग जो है WordPress की सेटिंग्स वगैरह को जो है वो चेंज कर सकते हैं। अब इसकी सेटिंग्स में आपको जो है वो दो चीज़ जो है वो इनेबल करना है। सबसे पहले यह है कि आपको ये जो लाइट स्पीड ऑप्शन है इसको आपको जो है वो इनेबल कर देना है और उसके बाद एस एस एल सर्टिफिकेट जो है उसको आपको इंस्टॉल कर लेना है।
क्लोज। और ये इंस्टॉलिंग का प्रोसेस हो रहा है। जब भी हमारा इंस्टॉल हो जाएगा उसके बाद जो हमारी वेबसाइट है वो पूरी तरीके से जो है वो सिक्योर हो जाएंगी। तो चलिए हम अपनी वेबसाइट को जो है वो चेक कर लेते हैं। सिंपल यहाँ पे इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से आप अपनी वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं, या फिर सिंपल जो भी आपका डोमेन है वो जो है वो आप टाइप कर सकते हैं। अभी यहाँ पे हमारे पास एरर आ रहा है क्योंकि हमारा जो डोमेन है हमारे Hostinger के साथ अभी ये कनेक्ट नहीं हुआ है। यहाँ पे भी आप क्लिक कर सकते हैं एडिट वेबसाइट के ऊपर और यहाँ से आप डायरेक्टली जो है वो अपनी वेबसाइट के बैकएंड में जा सकते हैं बगैर लॉगिन किए हुए। लेकिन अभी हमारा डोमेन हमारे Hostinger के साथ कनेक्ट नहीं हुआ है, इसलिए ये एरर जो है वो आ रहा है। इसमें जो है वो 24 आवर तक का टाइम लग सकता है। तो अगर आपने Hostinger से जो है वो डोमेन बुक किया है तो आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन अगर आपने किसी दूसरी जगह से डोमेन बुक किया है तो आपको जो है वो नेम सर्वर अपडेट करना पड़ेगा और वेट करना पड़ेगा। यहाँ पे ये हमारा डोमेन, इसके अगर आप मैनेज में आते हैं तो यहाँ पे नेम सर्वर है और यहाँ पे आप देख सकते हैं सारी इन्फॉर्मेशन। तो इसको अपडेट होने में थोड़ा सा टाइम लगता है, तो जब ये अपडेट हो जाता है उसके बाद जो है हम लोग आगे का कंटिन्यू करेंगे। ओके गाइस, तो हमारी जो वेबसाइट है वो फाइनली रेडी है और मैं हूँ Hostinger के सी पैनल के होम पेज के ऊपर। सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, मैं ना यहाँ पे इसको लॉग आउट कर देता हूँ, है ना, मैं यहाँ से लॉग आउट कर देता हूँ और उसके बाद हम आ जाते हैं होम पेज के ऊपर और फिर से बिल्कुल शुरू से हम लोग जो है वो स्टार्ट करते हैं। मतलब फिर से हम Hostinger नहीं बाय करेंगे, लेकिन लॉगिन प्रोसेस जो है वो हम फिर से स्टार्ट करते हैं और थोड़ा सा पहले Hostinger को समझ लेते हैं ताकि आपको किसी तरह का कंफ्यूजन ना रह जाए यहाँ पे चीज़ों को मैनेज करने के लिए। तो अपने डैशबोर्ड में लॉगिन करने के लिए सिंपल यहाँ पे होम पेज के ऊपर आपके पास ये लॉगिन का ऑप्शन है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए और जो भी आपका ईमेल और पासवर्ड था उससे जो है वो आप लॉगिन कीजिए। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ अपना Tausif Khalid web at the rate Gmail dot com और जो पासवर्ड मैंने डाला था वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ और इसको मैं यहाँ से सेव कर देता हूँ। और फाइनली हम लोग जो है वो आ चुके हैं अपने सी पैनल डैशबोर्ड के अंदर होम पेज के ऊपर। अब यहाँ पे हमारे पास होम पेज के ऊपर ही ये हमारा Hosting है, ये हमारा डोमेन है और टॉप मेन्यू में अगर आप देखें तो यहाँ से हम अपने वेबसाइट को एक्सेस कर सकते हैं, यहाँ से हम Hosting में जा सकते हैं और यहाँ से हम डोमेन की सेटिंग्स कर सकते हैं। तो चलिए वेबसाइट्स में आ जाते हैं और यहाँ पे हमारा ये एक सिंगल वेबसाइट है my first shop dot online. यहाँ से हम मैनेज में जा करके उसको मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे हम Hosting में आ सकते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि अभी हमारा एक वेबसाइट है और यहाँ से भी जो है हम उसके ऊपर जो है वो जा सकते हैं। और डोमेन की बात करें तो यहाँ से हम डोमेन में आ सकते हैं और हमारा ये एक डोमेन है जो कि अभी एक्टिव है हमारे यहाँ पे। तो हम लोग आ जाते हैं यहाँ से Hosting में। अब Hosting में आने के बाद ये हमारी वेबसाइट है, यहाँ से हम इसके ऊपर क्लिक करते हैं और वेबसाइट के डैशबोर्ड में आ जाते हैं। यहाँ से भी जो है वो आप स्विच कर सकते हैं। यहाँ पे और भी अगर आपको वेबसाइट ऐड करना है तो ऐड वेबसाइट के ऊपर क्लिक करके आप जो है वो ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे ये है हमारा डोमेन। सिंपल आपको जो है ये चीज़ टाइप करना है या फिर इसके ऊपर क्लिक करके आप डायरेक्टली अपने वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं। और ये है हमारा फ्रेश न्यू वेबसाइट जिसके ऊपर अभी फ़िलहाल कोई भी कंटेंट नहीं है। बट यहाँ पे अभी हम जो है ना वो एज ए यूज़र इसको देख रहे हैं, लेकिन हमें जो है अगर इसको एडिट करना है तो हमें यहाँ पे एज ए एडमिन जो है वो लॉगिन होना पड़ेगा। तो एज ए एडमिन लॉगिन करने के लिए सिंपल आप जो है वो यहाँ पे आ जाइए। ये है हमारे पास एडिट वेबसाइट है ना, तो इसके ऊपर क्लिक कीजिए और उसके बाद जो है आप डायरेक्टली WordPress के अपनी वेबसाइट के एडमिन डैशबोर्ड में जो है वो आ जाएंगे, मतलब आप बैकएंड में आ जाएंगे जहां से आप अपने वेबसाइट के अंदर जो है वो कंटेंट वगैरह ऐड करेंगे। तो आप यहाँ पे एडिट वेबसाइट के ऊपर क्लिक कर सकते हैं, या फिर आप सिंपल WordPress ओवरव्यू में आ सकते हैं और यहाँ पर भी आपको ये एडिट वेबसाइट का जो है वो ऑप्शन मिल जाता है, यहाँ से भी जो है वो आप आ सकते हैं। यहाँ पे अगर आप सेटिंग्स चेक करें तो हमारा H T T P S four जो है वो ऑन है, है ना, मतलब एस एस एल जो है वो हमारा एक्टिवेट हो चुका है और यहाँ पे लाइट स्पीड जो है वो हमारा ऑन है। बाकी सारी चीज़ों को आपको अभी फ़िलहाल ऐसे ही रहने देना है। तो चलिए आ जाते हैं हम लोग एडिट वेबसाइट में और देखते हैं कि हमारे पास यहाँ पे क्या क्या ऑप्शन है। तो आपको जब भी अपने वेबसाइट में कुछ भी एडिटिंग करनी होगी तो आपको यहाँ से एडिट वेबसाइट में आना है। अब यहाँ पे अगर आप सी पैनल के ऊपर नहीं आना चाहते हैं बार बार, मतलब Hostinger में नहीं आना चाहते हैं बार बार, तो आप डायरेक्टली भी अपने वेबसाइट में लॉगिन कर सकते हैं। कैसे, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। पहले यहाँ पे क्या करते हैं, इसको लॉग आउट कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे पास लॉग आउट, लॉग आउट कर लेते हैं। अब यहाँ पे नॉर्मल हम अपनी वेबसाइट के ऊपर पहले आ जाते हैं। तो ये है हमारी वेबसाइट जो कि नॉर्मल यूज़र को जो है दिखेगा। अब यहाँ पे अगर आपको जो है वो लॉगिन करना है एज ए एडमिन, तो आपको क्या करना है, आगे ऐड करना है slash W P dash admin, ये आपको ऐड करना है और उसके बाद इंटर प्रेस करना है और आपके पास लॉगिन के लिए आ जाएगा। तो अब जो हमने WordPress लॉगिन के लिए यूज़र नेम एंड पासवर्ड डाला था वो यहाँ पे हमें डालना है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ Tausif Khalid, ये यूज़र नेम था, आप ईमेल भी डाल सकते हैं फुल, और जो हमारा पासवर्ड था वो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ और लॉगिन, और इसको भी हम लोग यहाँ पे सेव कर लेते हैं ताकि हमें बार बार एंटर करने की ज़रूरत ना पड़े। तो अब ये है हमारा WordPress का डैशबोर्ड। मैं यहाँ से Hostinger को फ़िलहाल के लिए जो है वो मैं हटा देता हूँ। अब यहाँ पे ये है डैशबोर्ड, यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं। मैं चीज़ों को अभी बहुत सिंपल रखना चाह रहा हूँ, इसलिए मैं सारी चीज़ों को हटा दूंगा। आपको जब भी अपनी साइट को देखना हो तो सिंपल ये है विजिट साइट, इसके ऊपर यहाँ पे आके क्लिक कीजिए और आप साइट के अंदर आ जाएंगे। यहाँ पे आप रीलोड करेंगे इसको तो यहाँ पे ये डैशबोर्ड आ जाएगा। ये जो ब्लैक बार है ना, ये सिर्फ आपको ही दिखेगा अगर आप एज ए एडमिन जो है वो यहाँ पे लॉगिन होंगे तो। तो जब भी आपको अब बैकएंड में जाना है तो आप सिंपल यहाँ पे माय फर्स्ट शॉप के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप डैशबोर्ड में आ जाइए और इस तरीके से आप अपनी वेबसाइट के बैकएंड में जो है वो आ जाएंगे। तो यहाँ पे सबसे पहले ये है हमारे पास डैशबोर्ड और यहाँ पे कुछ इन्फॉर्मेशन है, मैं इसको डिसमिस कर देता हूँ। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं, इसको मैं यहाँ से हटा देता हूँ। तो जो भी स्क्रीन के ऊपर शो कर रहा है उसको हटाने के लिए यहाँ पे हमारे पास ये ऑप्शन है स्क्रीन ऑप्शंस, है ना। हर पेज के ऊपर जहाँ पर भी कुछ भी शो कर रहा है और वहाँ पे अगर ये ऑप्शन आपको मिलता है, मतलब वहाँ से आप चीज़ें हटा सकते हैं ना। यहाँ पे चाहे तो आप इसको मिनिमाइज भी कर सकते हैं इस तरीके से। तो मैं यहाँ पे स्क्रीन ऑप्शन में आऊँगा और यहाँ से मैं सारी चीज़ों को हटा दूंगा क्योंकि मुझे अभी बहुत क्लीन रखना है ताकि किसी तरह का कन्फ्यूज़न जो है वो क्रिएट ना हो। तो ये है हमारे WordPress का बैक एंड डैशबोर्ड। यहाँ पे सबसे पहले अगर आप देखें तो ये हमारे पास Hostinger, उसके बाद ये हमारे पास डैशबोर्ड, ये हमारा डैशबोर्ड, इसमें है होम, यहाँ पे आपको जो है अपडेट वगैरह की इन्फॉर्मेशन जो है वो मिल जाएंगे।
नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास पोस्ट का ऑप्शन है, तो जो भी ब्लॉग पोस्ट होता है वो चीज़ हम यहाँ से जो है वो कर पाएंगे। तो ये है पोस्ट का ऑप्शन, यहाँ पे डिफॉल्ट एक पोस्ट होगा हेलो वर्ल्ड, है ना, फर्स्ट पोस्ट जो है वो ऑटोमेटिकली यहाँ पे क्रिएट हो जाता है। अगर आपको नया पोस्ट ऐड करना है, जो भी ब्लॉग पोस्ट होता है, आर्टिकल वगैरह होता है, तो वो चीज़ आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। ऐड न्यू के ऊपर क्लिक कीजिए या फिर यहाँ पे भी आपके पास ये ऐड न्यू का ऑप्शन है। आप पोस्ट की कैटेगरी मैनेज कर सकते हैं, मतलब किस कैटेगरी का पोस्ट है और यहाँ पे पोस्ट का जो टैग होगा मतलब किस चीज़ से रिलेटेड है, तो वो चीज़ आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। जो भी आपकी मीडिया फाइल होंगी, जो भी फोटोज़ या वीडियोज़ आप अपलोड करेंगे, वो सारी की सारी यहाँ पे मीडिया फाइल के अंदर होंगी। जो भी पेज होगा, जैसे कि होम पेज है या फिर कॉन्टैक्ट पेज है या फिर अबाउट अस पेज है, ये सारी चीज़ें आपकी यहाँ पे होंगी। पोस्ट और पेज में डिफरेंस होता है। पोस्ट जो है हमारा आर्टिकल के लिए यूज़ होता है और पेज किसी भी चीज़ के लिए जो है वो यूज़ होता है। जैसे आपको किसी भी तरह का पेज, कोई भी लैंडिंग पेज बनाना हो या कुछ भी बनाना हो, तो वो चीज़ हम पेज में करेंगे। तो ये हमारा पेज है, यहाँ पे दो डिफ़ॉल्ट पेज जो है वो क्रिएट किए गए हैं, जैसे कि प्राइवेसी पॉलिसी और सैम्पल पेज। आप यहाँ से ऐड न्यू के ऊपर क्लिक करके न्यू पेज जो है वो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे कमेंट का सेक्शन है, तो यहाँ पे जो भी कमेंट आएगा आपके कंटेंट के ऊपर वो यहाँ पे आएगा, तो यहाँ से आप उसे अप्रूव कर सकते हैं, आप रिप्लाई कर सकते हैं, या फिर उस कमेंट को आप यहाँ पे एडिट भी कर सकते हैं और आप उसे चाहे तो स्पैम में डाल सकते हैं या फिर यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। डब्ल्यू पी फॉर्म ये फिलहाल के लिए अभी इंपॉर्टेंट नहीं है, ये एक प्लगइन के जरिए जो है वो यहाँ पे ऑप्शन आ गया है, ये डिफॉल्ट ऑप्शन नहीं है। तो ऐसा करते हैं, सबसे पहले हम लोग आ जाते हैं प्लगइन्स में, और प्लगइन्स में आने के बाद ना यहाँ पे जो भी प्लगइन है उन सभी को हम डिलीट कर देते हैं। तो यहाँ पे मैं इन सभी को सिलेक्ट करूँगा और एक ऑप्शन छोड़ करके ये जो लाइट स्पीड है ये हमारा Hostinger का प्लगइन है, एक्चुअली ये भी है लेकिन इसको भी हम डिलीट कर देंगे। इसको सिर्फ अनमार्क कर दीजिए और उसके बाद यहाँ पे डीएक्टिवेट का ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए एंड अप्लाई कर दीजिए। और उसके बाद हम लोग आएंगे इनएक्टिव में और ऑल सेलेक्ट करेंगे, यहाँ से सारे को सेलेक्ट करेंगे और फिर बल्क एक्शन में आएंगे, डिलीट एंड अप्लाई, और सारे प्लगइन को हम डिलीट कर देंगे। अब यहाँ पे देख लीजिए हमारा जो डैशबोर्ड है वो और ज़्यादा क्लीन हो चुका है। तो कमेंट हमने देखा, अब यहाँ पे है हमारे पास अपीयरेंस। अपीयरेंस के अंदर सबसे पहला ऑप्शन आपको मिल जाता है थीम्स का। तो यहाँ से हम अपनी वेबसाइट के लिए थीम्स जो है वो ऐड कर सकते हैं। थीम ही डिसाइड करता है कि हमारा वेबसाइट कैसा दिखेगा। थीम जो है ना डिज़ाइन और फीचर का एक पैकेज होता है और यही डिसाइड करता है कि हमारी वेबसाइट ओवरऑल कैसी दिखेंगी, कहाँ पे कौन सी चीज़ें होंगी, कलर और दूसरी सारी चीज़ें थीम से ही जो है वो हम कहीं ना कहीं डिसाइड करते हैं। तो ये हो गया थीम। इसके अंदर एडिटर का ऑप्शन है, तो थीम की फाइल को एडिट करना चाहते हैं तो आप एडिट कर सकते हैं। वैसे सिक्योरिटी ऑप्शन में हम ये देखेंगे कि कैसे इसको हम डिसेबल करेंगे, क्योंकि ये ऑप्शन यहाँ पे सेफ नहीं है। नेक्स्ट यहाँ पे है प्लगइन्स का। तो जो WordPress है ना ये थीम एंड प्लगइन के बेस पे चलता है। थीम से हम डिसाइड करते हैं कि हमारा वेबसाइट कैसा दिखेगा नॉर्मल वे में अगर समझे तो, और प्लगइन से हम ये डिसाइड करते हैं कि हमारे वेबसाइट में कौन-कौन से फीचर्स होंगे।
जैसे मुझे पेमेंट एक्सेप्ट करना है तो ये क्या है, ये एक फीचर है, तो हम इसके लिए एक प्लगइन इंस्टॉल करेंगे। तो जो भी पेमेंट गेटवे है, जैसे कि रेजर पे है या इंस्टामोजो है या पीएयू है या पेपैल है, तो उसका हम प्लगइन इंस्टॉल करेंगे, तो उससे हमारे वेबसाइट में पेमेंट का एक फीचर ऐड हो जाएगा। वैसे ही हमें फॉर एग्जांपल कहीं पे आ, कुछ शो करना है, है ना, कोई नया फीचर ऐड करना है ट्रैकिंग का या फिर कुछ स्टाइलिंग का, तो उसके लिए हम लोग जो है वो प्लगइन्स का यूज़ करेंगे। यहाँ से आप आकर के न्यू प्लगइन जो है वो ऐड कर सकते हैं। यहाँ से हम यूज़र्स को मैनेज कर सकते हैं। एज ए एडमिन भी यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा एक अकाउंट है और जो भी यूज़र यहाँ पे साइन अप करेंगे वो सारे यहाँ पे होंगे। टूल्स में हमारे पास जो है वो काफ़ी सारे ऑप्शन एक्चुअली मिल जाते हैं, इंपोर्ट, एक्सपोर्ट, है ना। यहाँ पे बहुत ज़्यादा कुछ अभी फ़िलहाल के लिए इंपॉर्टेंट ऑप्शन नहीं है जो कि मैं आपको समझाऊँ। सेटिंग्स में आपको जो है वेबसाइट से रिलेटेड सेटिंग्स मिल जाती हैं। तो सेटिंग्स में सबसे पहला जनरल में जो है हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन है साइट का नाम क्या होगा, तो हमारा ये नाम है। अगर आप कुछ टैगलाइन डालना चाहते हैं तो आप यहाँ पे टैगलाइन डाल सकते हैं, जैसे amazing place to shop, okay. और उसके बाद जो है आप यहाँ से नीचे से सेव कर सकते हैं, सेव चेंजेस। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास वेबसाइट का यूआरएल है, तो जो भी हमारा डोमेन है वो यहाँ पे शो कर रहा है। यहाँ पे अभी जो यूआरएल में स्टार्टिंग में एच टी टी पी शो कर रहा है, सिर्फ यहाँ पे हमें एच टी टी पी एस कर देना है। बट बहुत ध्यान यहाँ पे आपको ये रखना है कि आपको पहले ये चेक कर लेना है कि आपका जो Hostinger का जो सी पैनल है उसमें एस एस एल एक्टिवेट हो चुका है इस डोमेन के लिए, जो कि हमारा एक्टिवेट हो चुका था। चलिए फिर से देख लेते हैं, Hostinger, ओके, डायरेक्ट आ जाते हैं अंदर और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे ये हमारा डैशबोर्ड, और इसमें आप देख पा रहे होंगे कि ये हमारा S S L certificate active. तो अगर ये एक्टिव है तभी आपको यहाँ पे ऐड करना है H T T P S S लगा देना है, और अगर ये एक्टिव नहीं है तो आपको ये नहीं लगाना है, वरना आपके वेबसाइट में जो है एक सिक्योरिटी एरर जो है वो आना शुरू हो जाएगा। तो ये आपको यहाँ पे एस लगा देना है। नेक्स्ट यहाँ पे मेंबरशिप ऑप्शन जो है उसको आपको ऑन कर देना है, एनी वन कैन रजिस्टर, वरना आपके वेबसाइट के ऊपर जो है कोई साइन अप नहीं कर पाएगा। अब उसका रोल डिसाइड कर देना है कि एज ए सब्सक्राइबर या फिर एज ए कंट्रीब्यूटर, तो यहाँ पे डिफॉल्ट सब्सक्राइबर आप रहने दें और उसके बाद सेव चेंजेस जो है वो कर दें आप। तो जैसे आप एस अपडेट करेंगे फिर से आपको जो है वो लॉगिन करना होगा। तो चलिए मैं यहाँ पे लॉगिन कर लेता हूँ। ओके, मैंने लॉगिन कर लिया। नेक्स्ट यहाँ पे आपके पास राइटिंग से रिलेटेड ऑप्शन है, है ना। यहाँ पे डिफॉल्ट पोस्ट कैटेगरी जो है वो आप चूज़ कर सकते हैं। तो अभी यहाँ पे कुछ भी नहीं है, रीडिंग से रिलेटेड है। फिर यहाँ पे परमा लिंक एक बहुत ही इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, तो परमा लिंक में आ जाइए और परमा लिंक में आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए कि आपका जो आर्टिकल है उसका जो लिंक है वो किस तरीके से फॉर्म होगा। तो यहाँ पे बेस्ट ये रहेगा कि आप ये वाला ऑप्शन चूज़ करें, पोस्ट नेम, है ना, ये आपके वेबसाइट का नाम होगा और जो भी आपका पोस्ट का यूआरएल होगा वो होगा, वरना यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें इंफॉर्मेशन और शो करेंगी। तो ये स्ट्रक्चर आप चूज़ कर लीजिए और उसके बाद सेव कर दीजिए। तो ये सबसे बेसिक टूर था हमारा WordPress के डैशबोर्ड का। जैसे जैसे हम लोग जो है वो प्लगइन्स वगैरह ऐड करते जाएंगे फीचर के लिए, वैसे वैसे यहाँ पे और भी ऑप्शन जो है वो ऐड होते चले जाएंगे। और उस ऑप्शन को अगर मैनेज करना है तो सिंपल उसके ऊपर क्लिक कीजिए और उससे रिलेटेड यहाँ पे जो है हमारे पास ऑप्शंस आ जाएंगे। यहाँ पे चलिए हम लोग जो है और थोड़ा सा बेसिक देख लेते हैं कि किस तरीके से हम लोग पोस्ट ऐड करेंगे और किस तरीके से हम लोग पेज जो है वो बनाएंगे। ये एक्चुअली बहुत बेसिक है, इसको हम लोग कवर कर लेते हैं। उसके बाद जो है फिर फाइनली हम लोग जो है अपने शॉपिंग साइट की तरफ जो है वो आगे बढ़ेंगे। तो यहाँ पे हमारे पास ये है पोस्ट का ऑप्शन और इसमें ये हमारे पास डिफ़ॉल्ट पोस्ट है। चलिए एक तरफ जो है वो हम अपनी वेबसाइट को भी ओपन कर लेते हैं। फ्रंट साइड, यहाँ पे विजिट साइट के ऊपर राइट क्लिक करते हैं, open link in new tab, और ये हमारी वेबसाइट है। अभी ये बिल्कुल ऐसा दिख रहा है और यहाँ पे अभी हमारा जो है एक पोस्ट दिख रहा है, हेलो वर्ल्ड। तो सिंपल एक पोस्ट है। अब चलिए एक और पोस्ट हम यहाँ पे ऐड करते हैं। तो ऐड न्यू के ऊपर आप क्लिक कीजिए, welcome to the block editor. अब ये जो है डिफ़ॉल्ट ब्लॉक एडिटर आपको देखने को मिलता है, वरना पहले जो है वो क्लासिक यूज़ होता था। तो सबसे पहले यहाँ पे जो भी आपका ब्लॉग है उसका जो है वो आपको यहाँ पे टाइटल लिखना है। यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास क्या क्या ऑप्शन है। यहाँ पे ऐड का ऑप्शन है, यहाँ से आप जो है चीज़ें ऐड कर सकते हैं, मतलब अपने आर्टिकल के अंदर आपको इमेज डालना है या बटन डालना है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन है। तो यहाँ से आप चीज़ें सेलेक्ट करके ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास जो है ये ऑप्शन है टूल एंड सिलेक्शन का, इसको सिंपल एडिट रहने दीजिए। नेक्स्ट अंडू रीडू का ऑप्शन है और उसके बाद जो है यहाँ पे हम इसका व्यू जो है वो चेंज कर सकते हैं। यहाँ पे राइट साइड में हमारे पास सेव ड्राफ्ट का ऑप्शन है, हम प्रीव्यू करके देख सकते हैं कि हमारा आर्टिकल कैसा दिख रहा है और फाइनली अगर उसे हमें पब्लिश करना है तो हम यहाँ से इसको पब्लिश कर सकते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पे राइट साइड में हमारे पास ये पोस्ट का सेक्शन है और यहाँ पे ब्लॉग का सेक्शन है। पोस्ट के सेक्शन में अगर आप देखें तो यहाँ पे ये करंट स्टेटस शो कर रहा है, इसका लिंक वगैरह शो कर रहा है और उसके बाद ऑथर की इंफॉर्मेशन है, कैटेगरी की इंफॉर्मेशन यहाँ पे शो कर रहा है, टैग, फीचर इमेज, जो आर्टिकल में इमेज होगा, फ्रंट इमेज बिल्कुल जो आर्टिकल जो थंबनेल उसका शो कर रहा होता है वो चीज़। उसके बाद जो है यहाँ पे हमारे पास एक्सर्प्ट है, यहाँ पे आप शॉर्ट डिस्क्रिप्शन डाल सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास डिस्कशन है, कमेंट्स अलाउ है या नहीं है, और यहाँ पे लाइट स्पीड से रिलेटेड, मतलब ये जो पेज है जो हमने लाइट स्पीड Hostinger में ऑन किया था वो चीज़ है ये। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट ये ऑन है, अगर आप चाहें तो इसे डिसेबल कर सकते हैं। बेसिकली इससे क्या होगा कि आपका जो वेबसाइट है या आपका जो ये पेज है ये फास्ट हो जाएगा। तो अब यहाँ पे चलिए एक नॉर्मल सा आर्टिकल लिखते हैं। फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले यहाँ पे हमें जो है टाइटल डालना है, तो for example how to create e-commerce website, spelling गलत, ओके, ये हमारा टाइटल हो गया। अब यहाँ से जो है वो हम लिखना शुरू करेंगे। अब इसमें यहाँ पे भी आपके पास ऐड ब्लॉक का ऑप्शन है और यहाँ पर भी है, तो यहाँ पे ऐड ब्लॉक के ऊपर क्लिक कीजिए। अब यहाँ पे आपको क्या ऐड करना है, पैराग्राफ। नॉर्मल अगर आप लिखते जाएंगे आगे बढ़ेंगे तो आपके पास पैराग्राफ आएगा। यहाँ पे अगर आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ से आप इमेज ऐड कर सकते हैं, हेडिंग है, गैलरी है, या फिर लिस्ट है, या फिर कोट है, या फिर आप ऑल ब्राउज कर सकते हैं। और फिर से हम लोग यहीं पे आ गए। तो यहाँ पे देख लीजिए हमें कोड कुछ इंसर्ट करना हो या फिर और भी बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं, इमेज, फिर बटन ऐड करने हो, कॉलम्स ऐड करने हो, और उसके बाद जो है अर्काइव, एंड ये अलग अलग चीज़ें हैं, साइट की लोगो, जो वेबसाइट का आपका लोगो है वो ऐड करना हो तो काफ़ी सारे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। यूट्यूब वीडियो अगर आपको एम्बेड करना हो तो वो चीज़ आप एम्बेड कर सकते हैं। जैसे कि फॉर एग्जांपल चलो ये मैंने क्लिक कर दिया, अब यहाँ पे देख लीजिए एम्बेड करने के लिए आ गया। मैं आ जाता हूँ यूट्यूब के ऊपर, यूट्यूब और यूट्यूब यहाँ पे मैं सर्च कर लेता हूँ billi4you, और यहाँ से ये जो हमारी वीडियो है इसकी लिंक मैं कॉपी कर लेता हूँ, कॉपी लिंक एड्रेस, और उसके बाद यहाँ पे मैं इसको एम्बेड कर देता हूँ और ये वीडियो यहाँ पे आ गया। वैसे ही आगे हम और बढ़ सकते हैं यहाँ पे, है ना, और चीज़ें ऐड कर सकते हैं, पैराग्राफ ऐड करना हो कुछ भी ऐसा। तो फॉर एग्जांपल इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन से मैं चीज़ें ले लेता हूँ, कुछ भी पूरा फुल हम ले लेते हैं फॉर एग्जांपल ये यहाँ तक, और ये चीज़ मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ। ओके सॉरी, ये डिफरेंट फॉर्मेट में आ गया, कंट्रोल जी, थोड़ा थोड़ा करके ही लेना पड़ेगा। चलो फॉर एग्जांपल इतना। ओके, तो इस तरीके से आप जो है चीज़ें यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। अब आपको सब हेडिंग डालना है, हेडिंग डालना है, for example heading step one, step one में क्या करना है। अब ये हेडिंग जो है इसको किस तरीके से हम फॉर्मेट करेंगे, तो यहाँ पे अलाइनमेंट है हमारे पास, टेक्स्ट सेंटर में अलाइन होगा, बोल्ड होगा, इटैलिक होगा। उसके ऊपर अगर हमें कोई लिंक डालना है तो वो हम डाल सकते हैं। और भी दूसरे ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, काफ़ी सारे और भी ऑप्शन जो है वो आपको मिल जाते हैं। यहाँ पे आप हाईलाइट कर सकते हैं इसको, है ना, कलर वगैरह चेंज करना हो आप कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये ऑप्शन आपको जो है वो मिल जाता है। तो इस तरीके से आप बेसिकली आर्टिकल्स जो है ऐड कर सकते हैं और सेम वे में आपको प्रोडक्ट भी कहीं ना कहीं जो है वो ऐड करना होगा। अब यहाँ पे आ जाइए राइट साइड में, तो यहाँ पे हमारे पास जो है विजिबिलिटी है, अभी पब्लिक शो कर रहा है, है ना, मतलब जैसे हम इसको पब्लिश करेंगे पब्लिक हो जाएगा। यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ना यूआरएल का, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसको आप क्या कीजिए, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। ओके, ये ऑप्शन फिलहाल अभी नहीं आ रहा है, मैं यहाँ से सेव ड्राफ्ट करता हूँ। ओके, अब ये आ गया। तो यहाँ पे इस यूआरएल को हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं और ये चीज़ आपको हमेशा जो है वो कस्टमाइज़ कर लेना है, कुछ रैंडम यहाँ पे नहीं आना चाहिए। यहाँ पे आपको ऐसा टर्म यूज़ करना है अपने आर्टिकल के यूआरएल के लिए जो नॉर्मली लोग सर्च में डालते हैं, तो वो चीज़ आप यहाँ पे डाल दीजिए। उसके बाद जो है यहाँ पे ऑथर की डिटेल है, फिर यहाँ पे कैटेगरी, ये जो आर्टिकल है ये किस कैटेगरी के अंदर आता है। तो फॉर एग्जाम्पल मैं यहाँ पे एक कैटेगरी ऐड करता हूँ, न्यू कैटेगरी WooCommerce या फिर WordPress. WordPress एक कैटेगरी है। अब यहाँ पे अगर आपको पेरेंट कैटेगरी चूज़ करना है तो वो आप चूज़ कर सकते हैं, ऐड न्यू, और ये कैटेगरी ऐड हो गया। हम यहाँ पे अनकैटेगराइज जो है उसको हम यहाँ पे अनमार्क कर देंगे और सिर्फ WordPress हमारा सिलेक्टेड रहेगा। टैग यहाँ पे हम डाल सकते हैं, for example WordPress, enter press कीजिए और उसके बाद WooCommerce, उसके बाद जो है हम डाल सकते हैं शॉपिंग साइट, तो ये जो आर्टिकल है इससे रिलेटेड जो भी हमारा रिलेटेड टर्म होगा वो चीज़ हम यहाँ पे डाल देंगे। नेक्स्ट यहाँ पे हमें फीचर्ड इमेज डालने हैं कि ये जो आर्टिकल है इसका थंबनेल जो है वो क्या शो करेगा। तो यहाँ पे फीचर्ड इमेज में आ जाइए, सेलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से ब्राउज करके आप जो है वो अपलोड कर दीजिए। तो मैं क्या करता हूँ, मैं ना यहाँ पे ये हमारी वेबसाइट है, सॉरी ये हमारी वीडियो है, मैं क्या करता हूँ यूट्यूब थंबनेल डाउनलोड सर्च करता हूँ और सेम थंबनेल मैं यहाँ से डाउनलोड कर लेता हूँ। मैंने यूआरएल पेस्ट कर दिया, सेव इमेज एज, अब यहाँ पे जो है मैं इसका नाम डाल देता हूँ, तो हमारा है create WooCommerce website. आपको एसईओ फ्रेंडली नेम जो है वो यूज़ करना है इमेज के लिए। तो मेरे पास यहाँ पे माई फर्स्ट शॉप नाम से एक फोल्डर है, मैं उसमें इसको डाल देता हूँ और उसके बाद इसको मैं हटा देता हूँ यहाँ से और यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ इस इमेज को, ये हमारा इमेज है। और उसके बाद जो है यहाँ पे भी आपको डिस्क्रिप्शन डाल देना है इसका, जो भी ऑल टेक्स्ट है। फॉर एग्जांपल किसी वजह से अगर ये इमेज शो नहीं करता है तो क्या शो करेगा वो चीज़ यहाँ पे डाल देना है और सेट फीचर्ड इमेज। अब ये फीचर्ड इमेज हमारा ऐड हो गया। यहाँ पे अगर आप शॉर्ट डिस्क्रिप्शन डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं कि ये आर्टिकल जो है ये किस बारे में है। ये एक्चुअली आर्टिकल पेज के ऊपर है ना शॉर्ट डिस्क्रिप्शन शो करता है। जैसे कि ये हमारे पास हेलो वर्ल्ड एक आर्टिकल है, उसके अंदर ये चीज़ शो कर रहा है, ये फुल आर्टिकल नहीं शो कर रहा है, ये उसका छोटा सा पार्ट जो है वो शो कर रहा होता है। तो वो चीज़ आप यहाँ पे जो है इस ऑप्शन के अंदर डाल सकते हैं। येस, इसके ऊपर जो है वो कमेंट अलाउ होगा और दूसरे सारे ऑप्शन होंगे। एंड फाइनली आपको अगर प्रीव्यू करके देखना है तो आप देख सकते हैं कि कैसा हमारा ये जो आर्टिकल है वो दिखेगा। यहाँ पे प्रीव्यू इन न्यू टैब, और ये देख लीजिए हमारा आर्टिकल कुछ ऐसा दिखेगा। तो अभी यहाँ पे हमने कोई अच्छा सा थीम नहीं यूज़ किया है, इसलिए हमारा जो आर्टिकल है वो बहुत अच्छा नहीं दिख रहा है, बहुत प्रोफेशनल नहीं दिख रहा है, लेकिन ये चीज़ हम लोग जो है वो आगे करेंगे। तो आप रिव्यू कर लीजिए। फाइनली अगर आपको सब कुछ सही लगता है तो सिंपल आप जो है पब्लिश कर दीजिए, पब्लिश, और ये आर्टिकल अब आपकी वेबसाइट के ऊपर जो है वो पब्लिश हो गया। और ये देख लीजिए यहाँ पे ये चीज़ शो कर रहा है हेलो वर्ल्ड, और ये मतलब ये कुछ इस तरीके से है, है ना, इसमें कोई भी इमेज नहीं है। फॉर एग्जाम्पल ये है, इसको हम सेलेक्ट कर लेते हैं। अब इस पोस्ट को अगर आपको एडिट करना है तो सिंपल, तो अगर आप उस पोस्ट के ऊपर ही रहते हैं तो यहाँ पे आपके पास ये ऑप्शन है एडिट पोस्ट का, और इससे आप डायरेक्टली जा सकते हैं। तो मैं यहाँ पे सेम फीचर्ड इमेज डाल देता हूँ, ओके, और विजिट पोस्ट, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारा दो पोस्ट जो है वो आ चुका है। यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है कि जो हमारा थंबनेल का जो इमेज था वो बड़ा है, इसलिए चीज़ें जो है वो कट रही हैं। तो ये सारी चीज़ें भी हम लोग जो है वो आगे देखेंगे। अब यहाँ पे नेक्स्ट पोस्ट में हमारे पास था कैटेगरी, तो जो भी कैटेगरी हमने ऐड किया है WordPress वो आपके कैटेगरी के सेक्शन में आ गया होगा। ये देख लीजिए WordPress आ गया, या फिर आप यहाँ पे एक न्यू कैटेगरी जो है वो ऐड कर सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल WooCommerce. ओके, मैं स्पेलिंग हमेशा इसकी गलत लिखता हूँ, और उसके बाद सिंपल ऐड न्यू कैटेगरी, तो ये न्यू कैटेगरी यहाँ पे आ गया। अब ये आपके आर्टिकल के अंदर जो है वो शो करेगा। साथ ही आपने जो टैग ऐड किया है वो भी यहाँ पे आ गया है, और आप यहाँ से न्यू टैग जो है वो ऐड कर सकते हैं। मीडिया में आते हैं तो जो भी आपने अपलोड किया है वो यहाँ पे शो कर रहा है, यहाँ से आप इसको मैनेज कर सकते हैं।
अब पेजेस में आते हैं। पेज में भी सेम वे में जो है वो आप ऐड कर सकते हैं। ऐड न्यू के ऊपर क्लिक कीजिए और बिल्कुल सेम वे में यहाँ पे आपके पास एडिटिंग के ऑप्शंस हैं, वही सारे ऑप्शन आपको मिल जाता है। एंड एग्जैक्ट सेम वे में जैसे हमने पोस्ट किया है वैसे ही हम यहाँ पे पेज ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे इस तरीके से आप पेज ऐड कर सकते हैं। तो गाइज ये था हमारे WordPress का बेसिक ऑप्शन। गाइज नेक्स्ट जो है वो हमें अपनी वेबसाइट के लोगो और आइकॉन चाहिए। अभी अगर आप यहाँ पे देखें तो सिंपल हमारे वेबसाइट का नाम जो है वो शो कर रहा है, यहाँ पे कोई भी लोगो या फिर यहाँ पे जो है वो आइकॉन नहीं शो कर रहा है। तो हमें जो है अपनी वेबसाइट के लिए एक अच्छा सा लोगो डिज़ाइन करना है। अब अगर आपको फोटोशॉप आता है तो फोटोशॉप का आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप जो है सिंपल लोगो डॉट कॉम के ऊपर जा सकते हैं। यहाँ पे आपको जो है अपना बिजनेस का नाम जो है वो आपको डालना है। तो for example my first shop और मेक ए लोगो। अब यहाँ पे आपको जो है स्लोगन डालना है, मैं फ़िलहाल इसको स्किप कर रहा हूँ। उसके बाद जो है इंडस्ट्री डालनी है, तो electronic shop for example, electronic store. Next यहाँ पे आपको जो है कलर थीम चूज़ कर लेना है, तो जो भी आपका कलर थीम हो माइंड में वो आप चूज़ कर लीजिए। For example purple, continue. Next यहाँ पे आपको जो है स्टाइल चूज़ कर लेना है, तो for example modern and continue. अगर आप कुछ स्पेसिफिक आइकॉन चाहते हैं तो आप जो है आइकॉन सेलेक्ट कर सकते हैं यहाँ पे, है ना। तो किस चीज़ का आइकॉन चाहिए, यहाँ पे जो भी कीवर्ड वगैरह है वो आप जो है वो यहाँ पे डाल दीजिए। तो for example shop, electronics, gadgets and continue. अब यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास लोगो जो है वो जनरेट होकर के आ चुका है। काफ़ी सारे लोगो जो है वो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। तो जो भी आपको अच्छा लग रहा है वो जो है वो यहाँ से आप सेलेक्ट कर लीजिए और उसको जो है वो आप डाउनलोड कर लीजिए। तो फॉर एग्जांपल ये मैं बहुत सिंपल वे में जाना चाहूँगा, तो ये है, मैं इसको सिंपल यहाँ से कस्टमाइज़ भी कर सकता हूँ। तो ये है हमारे पास लोगो। अब यहाँ पे हमारे पास अलग-अलग ऑप्शन है, यहाँ पे ब्रांड का नाम है और उसके बाद अलग-अलग कस्टमाइजेशन के ऑप्शन है जो कि हम ट्राई कर सकते हैं। साथ ही आप जो है नीचे भी देख सकते हैं कि ये जो लोगो आप डिज़ाइन कर रहे हैं ये कैसा दिखेगा। फाइनली जो भी आपका डिज़ाइन है वो डिज़ाइन करने के बाद जो है आप यहाँ पे गेट योर लोगो के ऊपर क्लिक कीजिए। यहाँ पे आपको सबसे पहले जो है वो लॉगिन कर लेना है जीमेल से, या फिर आप अगर अकाउंट क्रिएट करना चाहते हैं तो क्रिएट कर लीजिए। एंड फाइनली ये है डैशबोर्ड और यहाँ पे ये है हमारा लोगो। तो यहाँ पे लोगो देख सकते हैं। मैं यहाँ पे लोगो फाइल के ऊपर क्लिक करता हूँ, योर लोगो फाइल, और यहाँ से आपको जो है वो डाउनलोड कर लेना है। नीचे आ जाइए और यहाँ पे हमारे पास है हाई रेजोल्यूशन और ये ऑप्शन है हमारे पास कलर का। तो मैं यहाँ से ये ऑप्शन डाउनलोड कर लूँगा। यहाँ पे आप वाइट और ब्लैक वर्जन भी डाउनलोड कर सकते हैं डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन। तो यहाँ से मैंने डाउनलोड कर लिया। अब ये हमारी फाइल है, यहाँ से मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, ओपन विथ फोटोज़, और ये हमारा लोगो जो है वो आ गया। तो यहाँ से आप जो है वो लोगो डिज़ाइन कर सकते हैं, लेकिन मैं यूज़ करूँगा यहाँ पे फोटोशॉप क्विक वे में डिज़ाइन करने के लिए। तो आ जाइए, आ जाते हैं फोटोशॉप में।
और यहाँ से न्यू प्रोजेक्ट में क्रिएट कर लेता हूँ one nine two zero and one zero eight zero pixel और यहाँ से कलर मोड मैं चूज़ कर लेता हूँ आर जी बी, ठीक है, एट बिट क्रिएट। और उसके बाद यहाँ से मैं ले लूँगा टेक्स्ट टूल, सिंपल मैं टाइपिंग स्टार्ट करूँगा माई फर्स्ट शॉप। और ये जो फॉन्ट है काफ़ी छोटा है फॉन्ट साइज़, तो मैं यहाँ पे कंट्रोल टी करूँगा और इसको मैं यहाँ से स्केल कर लूँगा। तो ये हो गया हमारा माई फर्स्ट शॉप। बहुत ही क्लीन वे में मैं जो है वो लोगो डिज़ाइन करूँगा। अब यहाँ पे मैं इसका जो है वो मैं कलर चेंज करूँगा, तो मैं ऑल सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे कलर में आ जाते हैं और यहाँ पे मैं टाइप करूँगा F F B A zero zero, ये कलर होगा हमारा। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं यहाँ पे ये करूँगा वो ये है कि फर्स्ट स्पेलिंग गलत है भाई, फर्स्ट शॉप, ओके, इसको मैं ब्लैक या फिर वाइट यूज़ करूँगा डिपेंडिंग ऑन सिचुएशन, जैसा भी हमारा बैकग्राउंड होगा उस हिसाब से जो है वो हम इसको यूज़ करेंगे। तो ये हमारा लोगो जो है वो डिज़ाइन होकर के आ गया। इसका मैं एक और कॉपी बना लेता हूँ, कंट्रोल जे, और इसका नाम मैं डाल देता हूँ फॉर एग्जांपल वाइट, और ये हो जाएगा हमारा ब्लैक। और वाइट में आकर के मैं इसका जो कलर है वो मैं वाइट कर देता हूँ। ओके, अब ये हमारा जो लोगो है वो बेसिकली यहाँ पे रेडी है, आप देख सकते हैं। ये हमारा वेरिएशन होगा ब्लैक या फिर वाइट। अभी इसका जो फाइनल रेजोल्यूशन है वो भी हम डिसाइड करेंगे। चलो मैं इसको जो है वो ऊपर उठा करके डाल देता हूँ फॉर एग्जांपल यहाँ पे, और ब्लैक वर्जन सही लग रहा है वो मैं ओपन कर लेता हूँ। अब यहाँ पे मैं आइकॉन डिज़ाइन करूँगा, तो सिंपल मैं एक सर्कल ले लेता हूँ, सर्कल, और इसका कलर मैं यहाँ से चेंज करके डाल दूंगा ये, या फिर सिंपल इसके ऊपर आप टैप कर सकते हैं, क्लिक कर सकते हैं और यहाँ से कलर आप सैम्पल कर सकते हैं। तो ये सैम्पल कलर मैंने यूज़ कर लिया, तो ये कलर मैंने यूज़ कर लिया। अब यहाँ पे मैं इसका जो स्ट्रोक है वो मैं ऑफ कर दूंगा और ये हमारा सर्कल है, और यहाँ पे मैं एक सिंगल लेटर एम जो है वो मैं टाइप कर दूंगा और इसका जो फॉन्ट है वो मैं इंक्रीज़ कर दूंगा कुछ इस तरीके से, और उसके बाद इसको मैं यहाँ पे डाल दूंगा और इसमें मैं इसका कलर यूज़ करूँगा वाइट। वैसे डिपेंड करता है सिचुएशन के ऊपर, इसका भी हम दो वेरिएशन जो है वो हम बना सकते हैं। तो यहाँ से मैं इसको कर देता हूँ वाइट। ओके, तो ये हमारा आइकॉन हो गया, सॉरी ये हमारा आइकॉन हो गया और ये हमारा लोगो हो गया। अब आपको क्या करना है, इसे जो है वो सेव करके रख लेना है फ्यूचर में यूज़ करने के लिए। तो save as on your computer, और जो भी आपकी फाइल है जहाँ पर भी वहाँ पे आप सेव कर दीजिए। तो मैंने इसे ऑलरेडी क्रिएट किया हुआ है पहले भी। अब हमें क्या करना है, इस लोगो को अपने वेबसाइट के लिए जो है वो रेडी करना है। ये काफ़ी बड़ा है, तो हम क्या करेंगे, एक न्यू फाइल हम क्रिएट करेंगे और उसका रेजोल्यूशन मैं डालूंगा यहाँ पे three hundred by seventy five pixel और यहाँ से आर जी बी। ओके, और ये हमारा ये हो गया। मैं यहाँ से इन दोनों को मैं कॉपी करूँगा, ब्लैक एंड वाइट को, कंट्रोल सी, और या फिर सिंपल हम ड्रैग कर सकते हैं इस तरीके से। ओके, और कंट्रोल टी करके इसे हमें रिसाइज कर लेना होगा।
ठीक है, थोड़ा सा कंट्रोल प्लस करके मैं थोड़ा सा इसको बड़ा कर लेता हूँ। तो ये हमारा लोगो जो है वो रेडी हो गया। यहाँ पे दोनों वेरिएशन है, थोड़ा सा इसको हम नीचे कर लेते हैं। ठीक है, अब हमें क्या करना है, इसको ना हमें एक्सपोर्ट कर लेना है। तो मैं पहले ब्लैक वर्जन कर लूँगा। तो सिंपल मैंने ट्रांसपेरेंसी यहाँ से ऑन कर दी, मतलब बैकग्राउंड जो था उसको मैंने ऑफ कर दिया और यहाँ से सिर्फ ये ब्लैक वर्जन ऑन है। एक्सपोर्ट और सेव फॉर वेब, और उसके बाद यहाँ पे हमें चूज़ करना है P N G twenty four and save, और आपको जो है अपने लोकेशन के ऊपर इसे सेव कर लेना है। तो यहाँ पे ये है हमारे पास लोगो और मैंने इसे ऑलरेडी जो है वो सेव किया हुआ है। तो ये दोनों आपको जो है वो सेव कर लेना है। उसके बाद जो है यहाँ पे एक और प्रोजेक्ट आपको क्रिएट करना है 512 आइकॉन के लिए, 512 512 और आर जी बी क्रिएट, और उसके बाद जो आपका ये लोगो है इसको आपको कॉपी करना है यहाँ से और यहाँ पे ला करके डाल देना है। सॉरी, ओके, यहाँ पे हमारा ये ब्लैक वर्जन भी आ गया, कोई बात नहीं है, यहाँ से हम इसको डिलीट कर देते हैं और सिर्फ ये रहेगा हमारे पास यहाँ पे कंट्रोल टी, और इसको आपको यहाँ पे डाल देना है इस तरीके से। और उसके बाद जो है यहाँ से बैकग्राउंड हटा करके सेम इसको भी जो है आपको एक्सपोर्ट कर लेना है, सेव फॉर वेब पीएनजी और सेव, और जो भी आपका लोकेशन है वहाँ पे आपको इसे सेव कर लेना है। मैंने ये सारी चीज़ें ऑलरेडी जो है वो की हुई है, तो मैं फ़िलहाल इसको हटा देता हूँ और मैं आपको अपना लोगो जो है वो मैं दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे ये हमारे पास लोगो और ये आइकॉन है और यहाँ पे ये दो वेरिएशन है हमारे पास, जिसे हम आगे के स्टेप में जो है अपनी वेबसाइट के अंदर ऐड करेंगे। गाइस अब चलिए थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं और अपनी वेबसाइट के लिए जो है वो एक अच्छा सा थीम जो है वो इंस्टॉल करते हैं, क्योंकि अगर हमारी वेबसाइट ऐसी होगी ना तो कोई भी परचेज नहीं करने वाला है कुछ भी। तो एक अच्छा सा थीम जो है वो इंस्टॉल करते हैं। थीम के लिए आप जो है विजिट कर सकते हैं थीम हंक के ऊपर, डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। अब यहाँ पे अगर आप देखें ना तो हमारे पास बहुत सारे ऑप्शन हैं। एक्चुअली ecommerce website के लिए यहाँ पे काफ़ी सारे फ्री थीम्स जो है वो अवेलेबल है। तो यहाँ पे प्रो थीम का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है और आप यहाँ पे डेमो वगैरह भी देख सकते हैं। हमें चाहिए फ्री थीम, तो फ्री थीम्स के ऊपर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे बहुत सारे थीम हैं जो कि आप ट्राई कर सकते हैं, जैसे कि ये हमारे पास शॉप मानिया, या फिर जो है ये है ओपन शॉप, और बहुत सारे आपको मिल जाते हैं। तो सिंपल फॉर एग्जांपल हमें चाहिए ये वाला थीम, तो यहाँ पे ये लाइव डेमो का ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और आप इसका लाइव डेमो जो है वो देख सकते हैं। इसमें अलग-अलग वेरिएशन है और एक्चुअली इसमें प्रो ऑप्शन भी अवेलेबल है, लेकिन यहाँ पे हमारे पास फ्री जो है वो फ़िलहाल के लिए एनफ है। तो फ्री में ये तीन डिज़ाइन जो है वो अवेलेबल है। मैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक शॉप ऑप्शन जो है वो मैं लाइव व्यू करके आपको दिखा देता हूँ, जो कि हमारी वेबसाइट होने वाली है जैसी। तो हमारी वेबसाइट बनने के बाद कुछ ऐसी दिखेगी जो कि आपने पहले भी देखा है। तो ये एग्जैक्ट सेम थीम जो है वो हम लोग यूज़ करने वाले हैं। तो सिंपल आपको क्या करना है, यहाँ पे डाउनलोड के ऊपर जो है वो क्लिक करना है और यहाँ से आपको जो है वो डाउनलोड कर लेना है। या फिर आप जो है इसे सेम चीज़ को आप जो है वो इसकी लाइब्रेरी से भी जो है वो इंस्टॉल कर सकते हैं। यहाँ पे आप WordPress के अंदर आ जाइए, WordPress के अंदर यहाँ पे थीम्स, अब थीम्स में ये हमारे पास ऑलरेडी इंस्टॉल थीम है। यहाँ पे हम ऐड न्यू में आएंगे, ऐड न्यू, और यहाँ पे एक्चुअली आप सर्च कर सकते हैं और देख सकते हैं। यहाँ पे अलग अलग फिल्टर ऑप्शन है, वो आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको सर्च करना है तो यहाँ पे सिंपल आइए, जो भी आपका टर्म है वो आप टाइप कीजिए और उससे रिलेटेड जो भी थीम होगा वो आपका यहाँ पे आ जाएगा। तो ये है हमारे पास टॉप स्टोर, है ना, तो ये हम लोग जो है वो यूज़ करने वाले हैं। तो यहाँ से भी आप इंस्टॉल कर सकते हैं, या फिर अगर आप अपलोड करना चाहते हैं कहीं और से, अगर आपने थीम डाउनलोड किया है तो यहाँ से आप अपलोड में जाइए, चूज़ फाइल, और जो भी आपकी फाइल है उसे आप ब्राउज कीजिए, है ना, डाउनलोड फॉर एग्जांपल, और ये हमारे पास टॉप स्टोर है, ओपन कीजिए और इंस्टॉल के ऊपर जो है वो क्लिक कीजिए। मैं फिलहाल क्या करूँगा, यहीं से मैं इसको इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो आप डायरेक्ट लाइब्रेरी से भी इंस्टॉल कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल आप कुछ परचेज करते हैं कहीं और से, जैसे कि इन्वेटो मार्केट वगैरह है, तो वहाँ पे आपको जिप फाइल मिलेंगी जिसे आपको अपलोड करना है। अब यहाँ पे ये थीम जो है हमारा इंस्टॉल हो गया है, हमें क्या करना है, इसे एक्टिवेट कर लेना है, एक्टिवेट। और फाइनली ये थीम हमारा जो है वो एक्टिवेट हो चुका है और यहाँ पे काफ़ी सारी जो है वो नोटिफिकेशन वगैरह जो है वो आ रहे हैं। तो अभी फ़िलहाल हमें इन सारी चीज़ों को जो है वो इग्नोर करना है। चलिए हम अपनी वेबसाइट को देख लेते हैं। यहाँ पे इसको क्लोज कर देते हैं, विजिट साइट, और यहाँ पे अगर आप देख पा रहे होंगे तो हमारी वेबसाइट का जो लुक है वो कुछ हद तक चेंज हो चुका है। यहाँ पे काफ़ी सारी चीज़ें आ चुकी हैं। अब यहाँ पे कुछ रिकमेंडेड चीज़ें हैं जो कि इस थीम के अकॉर्डिंग आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा, तो वो आप जो है उसे इंस्टॉल कर सकते हैं। मैं फ़िलहाल इन सारी चीज़ों को यहाँ से हटा दूंगा और कुछ भी यहाँ पे अभी फ़िलहाल मैं इंस्टॉल नहीं करूँगा, क्योंकि इंस्टॉल करते ही प्लगइन्स वगैरह को यहाँ पे इतने सारे ऑप्शंस आ जाएंगे ना कि आप भटक जाओगे कि लाइक यार क्या क्या चीज़ें हैं। तो अभी फ़िलहाल हम इसको बहुत सिंपल एंड ईजी रहने देंगे। अभी यहाँ पे सबसे पहली चीज़ क्या करते हैं कि हम ना यहाँ पे अपना लोगो जो है वो हम लगा देते हैं और जो हमारा आइकॉन था वो हम अपडेट कर देते हैं। तो यहाँ पे होम पेज के ऊपर अगर आप हैं अपने वेबसाइट के तो यहाँ पे कस्टमाइजेशन का ऑप्शन आपको मिल जाएगा, या फिर अगर आप डैशबोर्ड में हैं तो अपीयरेंस के अंदर ये हमारे पास कस्टमाइजेशन का ऑप्शन है, तो इसके ऊपर जस्ट क्लिक कीजिए और उसके अंदर आने के बाद यहाँ पे हमारे पास WordPress डिफ़ॉल्ट का ऑप्शन है, इसके ऊपर आप क्लिक कर लीजिए। साइट आइडेंटिटी है और यहाँ पे हमारे पास लोगो है और उसके बाद नीचे हमारे पास आइकॉन होगा। तो बस ये दो जगह जो है वो आप अपडेट कर दीजिए। सिलेक्ट लोगो, इसके ऊपर क्लिक करते हैं, यहाँ पे अपलोड में आ जाते हैं और सिलेक्ट फाइल के ऊपर क्लिक करते हैं और उसके बाद यहाँ से हम ब्राउज कर लेते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे पास लोगो। अब हमारी जो वेबसाइट है उसका जो है कलर जो है वो एक्चुअली डार्क है, तो हम यहाँ पे लाइट वाला जो, जो हमारा वाइट वाला वर्जन था वो हम सेलेक्ट करेंगे, ओपन, और यहाँ पे हम डाल देते हैं एट्रीब्यूट्स माई फर्स्ट शॉप लोगो और उसके बाद सिलेक्ट और स्किप क्रॉपिंग जो है वो हम यहाँ पे कर देंगे और ये हमारा यहाँ पे अपडेट हो गया। अब यहाँ पे ये जो टाइटल है और ये जो टैगलाइन है वो भी शो कर रहा है, तो हम इसको यहाँ से डिसेबल कर देंगे। डिस्प्ले साइट टाइटल ऑफ कर दिया मैंने और ये टैगलाइन ये भी मैंने ऑफ कर दिया, ये भी मुझे नहीं चाहिए। नेक्स्ट यहाँ पे हमें जो है वो आइकॉन जो है वो ऐड करना है, साइट आइकॉन, इसके ऊपर क्लिक कीजिए, अपलोड फाइल, सिलेक्ट फाइल्स और ये जो आइकॉन हमने डिज़ाइन किया था वो हम यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे। सेम इसमें भी आप एट्रीब्यूट्स डाल दीजिए, सिलेक्ट और बूम, हमारा यहाँ पे ये साइट का जो लोगो है वो अपडेट हो गया। देख लीजिए यहाँ पे पहले ये ऐसा था, अब ये ऐसा है। और उसके बाद आपको सिंपल क्या करना है, पब्लिश कर देना है। तो हमारी जो वेबसाइट है वो बेसिकली एक तरीके से रेडी है। अब हम आगे जो है वो क्या करेंगे, यहाँ पे हमारा जो मेन प्लगइन है WooCommerce वो हम इंस्टॉल करेंगे और उसको जो है वो हम सेटअप करेंगे। ओके, तो आ जाइए यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग डैशबोर्ड में और अब हम लोग आते हैं यहाँ पे प्लगइन्स में। प्लगइन्स में अभी अगर आप ये देखें तो हमारे पास यहाँ पे सिंपल एक सिंगल प्लगइन है जो कि Hostinger की तरफ से हमने इंस्टॉल किया था। यहाँ पे प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए यहाँ पे ऐड न्यू में आ जाइए और अब यहाँ पे हमें जो है वो सर्च करना है हमारा सबसे important plugin WooCommerce. Woo simple आप वू सर्च करेंगे तो WooCommerce आ जाएगा। तो यहाँ पे ये है हमारे पास WooCommerce और आप इंस्टॉलेशन देख सकते हैं कि five million plus active installation है और ये आपको यहाँ से डाउनलोड कर लेना है, इंस्टॉल नाउ। ये हमारा सबसे मेन प्लगइन है, इसी से हमारे वेबसाइट के अंदर शॉपिंग का फीचर जो है वो ऐड होगा, जिसमें हम प्रोडक्ट ऐड कर पाएंगे या लोग यहाँ पे शॉपिंग कर पाएंगे। तो सिंपल इसको हम लोग एक्टिवेट कर लेते हैं और एक्टिवेट करते ही आई थिंक सेटअप विजार्ड जो है वो आ जाएगा, मतलब सेटअप करने के लिए जो बेसिक चीज़ें हैं वो आ जाएंगी। ओके, तो ये हमारा आ गया। यहाँ पे हमें क्या करना है, सबसे पहले जो है वो, अ, कंट्री सेलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ इंडिया, इंडिया में स्पेशली इंडिया दिल्ली, और यहाँ पे मैं एड्रेस डाल दूंगा तो N forty four and Jamia Nagar. Okay, और उसके बाद यहाँ पे हम डाल देते हैं one one zero zero two five जो हमारा पिन कोड है, सिटी जामिया नगर। ओके, और email address and continue, no thanks. अब ये जो वेबसाइट आप किस चीज़ के लिए बना रहे हैं, तो यहाँ पे अपनी जो कैटेगरी है वो आप चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे चूज़ करूँगा इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर। आप अगर क्लोथिंग वगैरह के लिए कर रहे हैं तो फैशन चूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपको लर्निंग वगैरह के लिए करना है तो एजुकेशनल एंड लर्निंग चूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कंप्यूटर जो है वो सिलेक्ट करूँगा, कंटिन्यू। और अब यहाँ पे आपको जो है वो सिलेक्ट करना है कि आपका जो प्रोडक्ट है वो कैसा है, फिजिकल प्रोडक्ट है या फिर डाउनलोड्स हैं, या फिर और भी दूसरा ऑप्शन है। तो इन सारे ऑप्शन को अभी फिलहाल के लिए इग्नोर करना है, फिजिकल या फिर डाउनलोड। तो आप यहाँ पे फिजिकल सेलेक्ट कर लीजिए अगर फिजिकल प्रोडक्ट है तो। अगर कुछ डिजिटली आप डिलीवर करते हैं तो आप यहाँ पे डाउनलोड सेलेक्ट कर सकते हैं। वैसे ये ऑप्शन हम बाद में भी कस्टमाइज़ कर सकते हैं, यहाँ पे बस पूछा जा रहा है हमसे।
कंटिन्यू। और यहाँ पे हमारे पास है हाउ मेनी प्रोडक्ट्स, एक से दस फॉर एग्जांपल। और कहीं और पे भी आप सेल कर रहे हैं, नहीं। और I am setting up a store for a client, नहीं। कंटिन्यू। अब यहाँ पे इस ऑप्शन को आप मार्क कर दें, वरना बहुत सारे प्लगइन जो है ऑटोमेटिकली इंस्टॉल हो जाएंगे। तो मैं इसको यहाँ से मार्क कर देता हूँ, अनमार्क कर देता हूँ, सॉरी अनमार्क कर देना है आपको इसको, एंड देन कंटिन्यू। और बूम, हमारा जो WordPress है वो सेटअप हो चुका है। यहाँ पे आप होम पेज के ऊपर आ सकते हैं, यहाँ पे सिंपल इसको रीलोड कर लेते हैं। अब यहाँ पे आप देख लीजिए WooCommerce के अंदर, ओके ये पेज ब्लैंक आ रहा है किसी वजह से, खैर यहाँ पे कुछ खास इन्फॉर्मेशन नहीं होती, यहाँ पे ये आ जाएगा, टेंशन मत लो आप। तो यहाँ पे ये हमारे पास सबसे पहले ऑर्डर्स का ऑप्शन, तो जो भी आपका ऑर्डर होगा वो यहाँ पे जो है वो शो करेगा। साथ ही और दूसरे ऑप्शंस यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। अगर आपको प्रोडक्ट्स ऐड करना है तो यहाँ पे ये हमारे पास प्रोडक्ट्स का ऑप्शन, इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और यहाँ से आप प्रोडक्ट क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे जो भी आपका प्रोडक्ट होगा वो सारा आपका यहाँ पर जो है वो शो करेगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास एनालिटिक्स है, तो यहाँ पे डिटेल इन्फॉर्मेशन आपको मिल जाएंगी आपके वेबसाइट की कि कितना प्रोडक्ट सेल हुआ, कौन सा हुआ, और वो सारी चीज़ें यहाँ पे आपको इन्फॉर्मेशन मिल जाएंगी। अब चलिए हम देख लेते हैं थोड़ी सी अपनी वेबसाइट को। और यहाँ पे एक और चीज़ आप नोटिस करें तो यहाँ पे पहले विजिट साइट था सिर्फ, अब यहाँ पे विजिट स्टोर का भी ऑप्शन जो है वो ऐड हो गया, तो हम यहाँ से स्टोर के ऊपर भी विजिट कर सकते हैं। तो ये हमारा माई शॉप पेज है, है ना, ये देख लीजिए, ये आगे शॉप ऐड हो गया। तो ये शॉप पेज है, अभी फिलहाल यहाँ पे कुछ भी नहीं है। अगर हमें होम पेज के ऊपर आना है अपनी वेबसाइट के, तो यहाँ पे हम माई फर्स्ट शॉप जो भी हमारा लोगो है उसके ऊपर क्लिक करेंगे तो हम अपने होम पेज के ऊपर जो है वो आ जाएंगे। अब यहाँ पे एक चीज़ अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे जो है मेन्यू ऐड हो गया है, जिसमें कार्ट है, चेकआउट है, माई अकाउंट है और यहाँ पे शॉप पेज है, और साथ ही यहाँ पे अकाउंट का जो है वो ऑप्शन ऐड हो गया है। तो जब भी आप WooCommerce सेटअप करते हैं ना, तो ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है कि आपका जो पेज है वो वर्क कर रहा है। कौन सा पेज? नॉर्मली हमारे पास जो है यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट पांच पेज होते हैं। सबसे पहला होता है शॉप पेज, जो भी प्रोडक्ट होगा वो शॉप पेज के ऊपर शो करेगा। दूसरा होता है हमारा प्रोडक्ट पेज, तो जो भी प्रोडक्ट होगा, जब प्रोडक्ट के ऊपर हम क्लिक करेंगे तो प्रोडक्ट पेज, तो अभी हमारे पास कोई प्रोडक्ट तो है नहीं, इसलिए हम वो आपको नहीं शो कर सकते। दूसरा होता है हमारा, तीसरा जो है वो हमारा होता है कार्ट पेज, तो जो भी चीज़ हम कार्ट में ऐड करेंगे वो कार्ट पेज के ऊपर शो करेगा। और हमारा पेमेंट वगैरह के लिए होता है चेकआउट पेज, हम चेकआउट करने के लिए। एंड सबसे लास्ट जो पेज होता है वो होता है हमारा माई अकाउंट पेज, जहाँ पे हमारी अकाउंट की सारी इन्फॉर्मेशन होती है, डैशबोर्ड, ऑर्डर की डिटेल होती है, यहाँ पे डाउनलोड, एड्रेस एंड दूसरे ऑप्शन जो है वो यहाँ पे आपको मिल जाते हैं। अगर ये पेज सेटअप नहीं है तो आपको क्या करना है, देख लीजिए मैं क्या करता हूँ, मैं ना इन सारे पेज को ओपन करता हूँ अलग अलग, इसमें शॉप पेज और यहाँ से ओके ठीक है, ये हमारे पास कार्ट पेज है, ये हमारे पास ओके ये भी कार्ट ही पेज है actually, my account page, checkout page, checkout, checkout भी ऑटोमेटिकली कार्ट पे आ जा रहा है।
अब यहाँ पे अगर आप देखें तो एक कोड जो है ना इसके अंदर होगा। अगर यहाँ से मैं एडिट पेज में जाता हूँ तो इसमें एक सिंपल एक कोड ऐड किया गया है, WooCommerce और कार्ट। ये एक कोड ऐड किया गया है, ये इंडिकेट करता है कि ये जो पेज है ना ये WooCommerce के कार्ट के लिए यूज़ होगा। वैसे अगर इसके एडिट में मैं आता हूँ तो यहाँ पे आप देखेंगे WooCommerce माई अकाउंट। वैसे ही अगर मैं शॉप के अंदर आता हूँ, यहाँ पे शॉप को मैं एक्चुअली कस्टमाइज नहीं कर सकता, लेकिन उसको हम आगे से अंदर से जो है वो चूज़ कर सकते हैं। वैसे ही हमारा चेकआउट पेज के लिए यहाँ पे WooCommerce एंड चेकआउट होगा, है ना। तो ये कोड उसके अंदर होनी चाहिए। अगर नहीं है, फॉर एग्जाम्पल अगर किसी वजह से ये पेज नहीं क्रिएट हो पाया, आप यहाँ पे डैशबोर्ड पेजेस में भी आगे देख सकते हैं कि ये सारे पेज ऑटोमेटिकली जो है वो क्रिएट हो गए हैं और यहाँ पे ये इंडिकेट भी कर रहा है कि ये कार्ट पेज है, ये चेकआउट पेज है, ये माई अकाउंट पेज है और ये शॉप पेज है। अगर किसी वजह से ये पेजेस क्रिएट नहीं हुई हैं तो आपको यहाँ पे आके क्रिएट कर लेना है और उसके अंदर आपको जो है शॉप पेज को आपको छोड़ देना है। शॉप पेज अभी हम सेलेक्ट करना देखेंगे। यहाँ पे कार्ट पेज के अंदर आपको ये डाल देना है, कोड डाल देना है। चेकआउट में आपको ये कोड डाल देना है, है ना। देख लीजिए आप यहाँ पे ये कोड है हमारे पास। उसके बाद जो है यहाँ पे माई अकाउंट में आपको ये कोड डाल देना। अगर किसी वजह से ये शो नहीं कर रहा है तो वैसे बाय डिफॉल्ट ये ऑटोमेटिकली शो कर जाता है। अब आ जाइए देख लेते हैं कि हम किस तरीके से जो है इन पेजेस को सिलेक्ट करेंगे, इन पेजेस को डिफाइन करेंगे। ये पेज आपको क्रिएट कर लेना है अगर नहीं क्रिएट किया हुआ है तो। उसके बाद हम लोग यहाँ पे WooCommerce की सेटिंग्स में आ जाएंगे। अब सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे देख लीजिए, सबसे पहले जनरल सेटिंग्स में यहाँ पे हमारे पास एड्रेस वगैरह की इन्फॉर्मेशन है। यहाँ पे अगर हम लोग बात करें पेजेस की तो उसके लिए आपको जो है वो एडवांस ऑप्शन में आना होगा। एडवांस ऑप्शन में आने के बाद यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास कार्ट पेज है, तो यहाँ से आपको पेज सेलेक्ट कर लेना है। कार्ट जो भी पेज आपने क्रिएट किया वो यहाँ से सिलेक्ट कर लेना है और उसको डिफाइन कर देना है। टर्म एंड कंडीशन पेज अभी हम क्रिएट करेंगे और दूसरी सारी चीज़ें। तो यहाँ पे ये पेज आपको जो है वो डिफाइन कर देना है। अब आ जाइए जनरल सेटिंग्स में आते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास ये एड्रेस है, एड्रेस आपको डाल देना है। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है सेलिंग लोकेशन का, तो यहाँ पे आपको चूज करना है किस कंट्री के लिए आप सेल करना चाहते हैं, सेल टू ऑल कंट्रीज या फिर sell to all countries except. अगर आप किसी कुछ कंट्रीज़ को छोड़ के सारी दुनिया में सेल करना चाहते हैं तो ये ऑप्शन सेलेक्ट कीजिए, या फिर सिर्फ आप इंडिया में सेल करना चाहते हैं या फिर किसी स्पेसिफिक कंट्री में, तो यहाँ से आप ये सेलेक्ट कर लीजिए और उसके बाद उस कंट्री का नाम जो है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद कहाँ कहाँ आप शिप कर सकते हैं, तो शिप टू ऑल कंट्रीज़ और या फिर आप जो है स्पेसिफिक कंट्रीज़ ओनली, यहाँ पर भी मैं इंडिया डाल देता हूँ फिलहाल के लिए। तो आप अपने अकॉर्डिंग जो है वो चूज़ कर सकते हैं, आप यहाँ पे मल्टीपल जो है वो ऐड कर सकते हैं ना। उसके बाद जो है डिफ़ॉल्ट कस्टमर लोकेशन, यहाँ पे आप सिंपल ये ऑप्शन जो है वो यूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है टैक्स वगैरह की इन्फॉर्मेशन है जो कि आगे हम लोग देखेंगे। तो ये हमारा बेसिक सेटिंग था जो कि आपको जो है वो करना है और आपकी वेबसाइट बेसिकली प्रोडक्ट वगैरह ऐड करने के लिए जो है वो रेडी है। तो अब हम नेक्स्ट देखेंगे कि किस तरीके से हम लोग जो है वो यहाँ पे प्रोडक्ट ऐड करेंगे। तो गाइस प्रोडक्ट्स ऐड करने के लिए हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं प्रोडक्ट्स के अंदर और यहाँ पे आपके जो है वो सारे प्रोडक्ट्स होंगे। यहाँ पे हमारे पास ऐड न्यू का ऑप्शन है या फिर यहाँ पे सिंपल क्रिएट प्रोडक्ट का जो है वो ऑप्शन है। यहाँ पे एक नोटिफिकेशन आ रहा है कि जो कूपन का ऑप्शन था वो अब जो है वो मूव हो गया मार्केटिंग के अंदर, तो ये मार्केटिंग के अंदर अब जो है वो आ गया है। तो यहाँ पे रिमूव लेक्सी कूपन मेन्यू, इसके ऊपर क्लिक करते हैं। ओके, ये अब भी शो कर ही रहा है। तो प्रोडक्ट्स में आ जाते हैं और उसके बाद यहाँ पे ऐड न्यू, और ऐड न्यू में आने के बाद यहाँ पे हमारे पास ये है प्रोडक्ट से रिलेटेड ऑप्शन। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे जो है ना टॉप में हो सकता है कि बहुत सारे ऑप्शन आपको शो कर रहा हूँ, डिपेंड करता है कि आपने कौन सा थीम यूज़ किया है या फिर कौन सा प्लगइन इंस्टॉल किया है। तो जो भी नोटिफिकेशन वगैरह होता है ना वेबसाइट से रिलेटेड किसी थीम का या फिर किसी प्लगइन का, वो टॉप में ही आपका शो कर रहा होता है। किसी भी पेज पे आप जाएँ अंदर में, मतलब एडमिन सेक्शन में किसी भी पेज पे आप जाएँ तो ऊपर में ये शो करेगा। तो यहाँ पे ये ऑप्शन हमारे पास आ रहा है। ओके, यहाँ से आप इसको ऑफ कर सकते हैं और ये ऑप्शन है जो कि अभी फिलहाल हट नहीं रहा है, हट जाएगा कूपन जब हम क्रिएट करेंगे तो। अब यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास क्या ऑप्शन है। सबसे पहले हमारे पास ऑप्शन है ऐड न्यू प्रोडक्ट का। तो यहाँ पे हमें जो है वो प्रोडक्ट का नाम डालना है। तो आ जाइए, यहाँ पे एक फोल्डर है हमारे पास प्रोडक्ट वन का और इसमें ये है product description. Actually same file आप भी चाहें तो यूज़ कर सकते हैं प्रैक्टिस के लिए। डिस्क्रिप्शन में डाउनलोड लिंक जो है वो दी गई है सारी की सारी फाइल का। यहाँ पे जो भी लोगो है और जो भी प्रोडक्ट वगैरह की इन्फॉर्मेशन है। तो यहाँ पे ये हमारे पास प्रोडक्ट वन और इसमें ये हमारे पास प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन एक टेक्स्ट फाइल और इसमें टाइटल है, प्राइस है, ओके प्राइस 2999 और शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है और उसके बाद जो है हमारे पास ये लॉन्ग डिस्क्रिप्शन है। तो यहाँ से हम टाइटल कॉपी कर लेते हैं, कंट्रोल सी, प्रोडक्ट का नाम है नॉइस प्लस टू मैक्स और Bluetooth calling smart watch. Okay, तो यहाँ पे प्रोडक्ट नेम में हम यहाँ पे डाल देंगे प्रोडक्ट का नाम और जैसे हम बाहर क्लिक करेंगे यहाँ पे एक यूआरएल भी जो है वो क्रिएट हो जाएगा, परमा लिंक। यहाँ पे परमा लिंक से रिलेटेड एक ऑप्शन आप ज़रूर चेक कर लें, सेटिंग्स में आ जाएं WooCommerce इंस्टॉल करने के बाद, पहले नहीं, WooCommerce इंस्टॉल करने के बाद, और वो है प्रोडक्ट का स्ट्रक्चर। तो यहाँ पे सेटिंग्स और ये हमारे पास परमा लिंक। परमा लिंक में हम लोगों ने पोस्ट का स्ट्रक्चर जो है वो चेंज किया था, अब हमें प्रोडक्ट का भी जो स्ट्रक्चर है ना वो हमें चेंज कर लेना है। तो यहाँ पे शॉप यूज़ कर सकते हैं, है ना, शॉप एंड प्रोडक्ट का नाम। तो यहाँ पे ये जो बेस है ये सही रहेगा, या फिर आप कस्टम कुछ डालना चाहते हैं तो वो भी आप यहाँ पे डाल सकते हैं। तो शॉप बेस करके इसको आप सिंपल सेव कर दीजिए और बस अब आप यहाँ पे आ जाइए। और यहाँ पे अभी प्रोडक्ट शो कर रहा था तो हम इसको रीलोड कर लेंगे, बगैर सेव किए भी कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। अभी हमने यहाँ पे ज़्यादा कुछ नहीं किया, फिर से मैंने पेस्ट कर दिया। अब यहाँ पे बेस जो है वो हमारा शॉप आ गया। अब यहाँ पे इसको आपको जो है कस्टमाइज ज़रूर कर लेना है। यहाँ पे बेसिकली आपको जो है एसईओ ऑप्टिमाइज यूआरएल जो है वो डालना है। जो भी प्रोडक्ट है आपका उसके बारे में आपको सोचना है कि लोग उसको किस तरीके से सर्च करेंगे, तो वो चीज़ आपको सिंपल क्या करना है, डालना है। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये मैं कॉपी कर लेता हूँ और ये मैं इसके अंदर डाल दूंगा और इस तरीके से हमारा लिंक जो है वो कस्टमाइज हो गया, साथ ही शॉर्ट भी यहाँ पे हो गया। तो सबसे पहले आपको टाइटल डाल देना है। नेक्स्ट यहाँ पे ये है हमारा प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन और उसके बाद यहाँ पे है हमारे पास प्रोडक्ट से रिलेटेड ऑप्शन, प्राइस, शिपिंग, दूसरी चीज़ें, और नीचे ये है हमारे पास शॉर्ट डिस्क्रिप्शन और राइट साइड में हमारे पास पब्लिशिंग टूल है, फीचर्ड इमेज है, product image, product gallery, product category, product tag और यहाँ पे और दूसरे ऑप्शन आपको मिल जाते हैं। तो यहाँ पे ये जो प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन है इसका अगर एडिटिंग इंटरफेस देखें तो ये थोड़ा सा डिफरेंट है जैसा हम लोगों ने पोस्ट में देखा था। तो ये हमारा क्लासिक एडिटर है, है ना, और यहाँ पे नॉर्मल आप जिस तरीके से वर्ड वगैरह में टाइपिंग करते हैं या फिर अरेंज करते हैं वैसे यहाँ पे आप कर सकते हैं। यहाँ पे इसको आप एक्सपैंड करेंगे तो और भी टूल्स यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। अगर आपके पास एच टी एम एल के कुछ ऑप्शंस हैं, मतलब एच टी एम एल में कुछ लिखा हुआ है तो आप सिंपल टेक्स्ट में आकर के उसे जो है वो आप पेस्ट कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे विजुअली जो है वो आप डिज़ाइन कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा प्रोडक्ट का टाइटल और यहाँ पे अब हमें जो है वो डिस्क्रिप्शन डालना है। तो जो लॉन्ग डिस्क्रिप्शन है वो मैं यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ, कंट्रोल सी, और उसके बाद उसको मैं यहाँ पे पेस्ट कर देता हूँ और ये हमारा हो गया लॉन्ग डिस्क्रिप्शन। बीच में फॉर एग्जांपल आपको फोटोज़ वगैरह ऐड करने हैं तो मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, सिंपल यहाँ पे एंटर प्रेस करते हैं और यहाँ पे आकर के मैं यहाँ से ऐड मीडिया में जाऊँगा और उसके बाद जो है कुछ मीडिया फाइल में ऐड कर लूँगा। यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये है, इसको मैंने सेलेक्ट कर लिया और यहाँ पे एस ई ओ के लिए आप इसका ऑल टेक्स्ट जो है वो ज़रूर डाल दें, इंसर्ट इनटू प्रोडक्ट, और ये हमारा यहाँ पे आ गया। अब यहाँ पे आप चाहें तो इसको सेंटर में डाल सकते हैं, इस तरीके से आप सेंटर में अलाइन कर सकते हैं और इस तरीके से आप जो है और भी इमेजेस वगैरह यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो इसमें आपको बहुत सारे इमेजेस जो है वो मिल जाएंगे जो कि आप इंसर्ट कर सकते हैं। सेंटर करना है आप यहाँ से सेंटर कर सकते हैं, या फिर यहाँ पे भी एक्चुअली आपको ऑप्शन मिल जाता है, ये ऑप्शन जो है अलाइन सेंटर। और इसके एडिट में अगर आप आते हैं इमेज के केस में तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि ये जो इमेज है ये क्या होगा, लाइक इसके ऊपर अगर कोई क्लिक करेगा तो क्या होगा। तो यहाँ पे मीडिया फाइल है, मतलब ये इमेज सेपरेटली एक सेपरेट लिंक के साथ ओपन होगा, या फिर इससे हम पेज को अटैच कर सकते हैं, या फिर हम कस्टम लिंक डाल सकते हैं कि ओके फलानी वेबसाइट के ऊपर ओपन होगा या फिर हमारी वेबसाइट के किसी दूसरे पेज के ऊपर ओपन होगा। ये जो ऑप्शन है ना ये आपको हर जगह मिल जाएगा, कहीं पे भी आप इमेज ऐड करेंगे तो उसमें ये ऑप्शन होगा। तो हम फिलहाल इसको नन कर देंगे कि नहीं, इस इमेज पे कुछ भी क्लिक करने पे नहीं होगा। सेम इसमें भी हमारा। तो ये देख लीजिए हमने यहाँ पे लॉन्ग डिस्क्रिप्शन जो है वो डाल दिया और उसको हमने सजा दिया है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है आपके पास, ये देख लीजिए पैराग्राफ है, तो अगर आपको कुछ हेडिंग ऐड करना है, जैसे कि फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कुछ भी ऐसा डाल देता हूँ, नॉइस, ये मैंने ऐसे सेलेक्ट कर लिया और उसके बाद इसको मैं हेडिंग टू में कन्वर्ट कर देता हूँ। हेडिंग टू हम इसलिए यूज़ करें क्योंकि हमारा जो मेन प्रोडक्ट का नाम होगा, जो टाइटल है वो हमारा हेडिंग वन होता है हमेशा। और उसके बाद इसको मैं चाहूँ तो यहाँ पे सेंटर में डाल सकता हूँ, बोल्ड करना है आपको सिलेक्ट करके बोल्ड करना है, आपको इटैलिक करना है, या फिर आप यहाँ पे लिस्ट बना सकते हैं और इसके ऊपर कुछ लिंक डालना है तो आप यहाँ से लिंक इंसर्ट कर सकते हैं ना। सिंपल पेस्ट करना है, एंटर प्रेस करना है और वो लिंक ऐड हो जाएगा। या फिर और भी दूसरे ऑप्शन है हमारे पास, यहाँ पे टेक्स्ट का कलर अगर आपको चेंज करना है तो आप कलर चेंज कर सकते हैं, है ना। तो काफ़ी सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। नॉइस, इस तरीके से आपको अपने डिस्क्रिप्शन को जो है वो अच्छे से तैयार कर लेना है। अब आ जाइए, अब यहाँ पे हमारे पास सबसे नीचे है प्रोडक्ट शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। तो यहाँ पे हमारे पास शॉर्ट डिस्क्रिप्शन भी है, इसको हम लोग ले लेते हैं यहाँ से, कंट्रोल सी कंट्रोल वी, और यहाँ पे इसको थोड़ा सा हम ऑर्गेनाइज कर लेंगे। यहाँ पे हम इसको जो है पॉइंट वाइज डाल सकते हैं। ये जो हमारे पास ऑप्शन है बुलेट लिस्ट, ये हम डाल देंगे इस तरीके से कुछ।
बैक स्पेस में प्रेस कर रहा हूँ और ये हमारे पास कलर है, हम चाहें तो इसको यहाँ से बोल्ड कर सकते हैं, है ना, हाईलाइट करने के लिए सिलेक्ट करके सिंपल बोल्ड कर दिया। तो ये शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है, ये आपका जहाँ पे प्राइस वगैरह होगा ना सेम उसी जगह पे जो है ये शो करेगा। अभी आप प्रोडक्ट पेज जब देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा। तो ये हो गया हमारा यहाँ पे शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। अब ये जो एरिया है ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट है, ये हो सकता है तो हाइड भी हो जाए, है ना, यहाँ से आप इसको शो एंड हाइड कर सकते हैं, या फिर अगर आपको इसको नीचे या ऊपर शिफ्ट करना हो तो आप जो है ऊपर नीचे भी शिफ्ट कर सकते हैं, है ना, यहाँ से इससे। तो मैं इसको शो कर देता हूँ। अब इसमें सबसे पहला जो हमारे पास ऑप्शन है प्रोडक्ट डेटा में कि ये किस तरह का प्रोडक्ट है, तो ये सिंपल प्रोडक्ट है, मतलब एक नॉर्मल प्रोडक्ट होगा जिसकी एक प्राइसिंग होगी, दैट्स इट. और उसके बाद यहाँ पे आप सेलेक्ट कर सकते हैं कि ये वर्चुअल प्रोडक्ट है या फिर डाउनलोडेबल प्रोडक्ट है। तो अगर आप डिजिटली कुछ सेल करना चाहते हैं, जैसे कुछ डाउनलोडेबल प्रोडक्ट या फिर आप कुछ अपनी सर्विसेज सेल करना चाहते हैं, तो यहाँ पे वर्चुअल जो है वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं। अगर आप नॉर्मल प्रोडक्ट जो है वो सेल करना चाहते हैं फिजिकल, तो आप इस ऑप्शन को छोड़ दीजिए वैसे ही। तो यहाँ पे ये होगा हमारा सिंपल प्रोडक्ट। आगे जो दूसरे ऑप्शन है उनको भी हम लोग देखेंगे। तो ये हमारा सिंपल प्रोडक्ट। अब इसमें सबसे पहला ऑप्शन है हमारे पास जनरल। इसमें हमें यहाँ पे प्राइस जो है वो डालना है। तो ये regular price, for example regular price मैं डाल देता हूँ इसका five thousand nine hundred ninety nine, okay. और उसके बाद सेल प्राइस मैं डाल देता हूँ two thousand nine hundred ninety nine. आप चाहें तो सिंपल सिंगल रेगुलर प्राइस ही यूज़ कर सकते हैं अगर आपको सेल शो नहीं करना है तो। नॉर्मली आप शॉपिंग साइट वगैरह में देखते होंगे कि एक रेगुलर प्राइस दिया होता है और दूसरा सेल प्राइस जो अवेलेबल प्राइस है अभी के लिए वो जो है वो दिया होता है। अब इसमें भी आप जो है इसको शेड्यूल कर सकते हैं। ओके, कुछ नोटिफिकेशन है, इसको भी शेड्यूल कर सकते हैं कि ये जो प्राइस है ये कब से कब तक रहेगा। तो आप यहाँ पे टाइमिंग डाल सकते हैं, अगर कुछ ऑफर वगैरह रन कर रहे हैं किसी फेस्टिव सीजन में तो आप उस प्राइस को यहाँ पे ऐड करके और उसको शेड्यूल कर सकते हैं। तो अब ये हो गया हमारा प्राइसिंग। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है इन्वेंट्री का। अगर आप स्टॉक वगैरह मैनेज करते हैं तो वो चीज़ आप यहाँ पे डाल सकते हैं कि इसका एसक्यू कोड क्या है। फॉर एग्जांपल ये हो जाएगा हमारा my first two three, for example ये हमारा यूनिक कोड है। उसके बाद जो है मैं यहाँ पे डाल दूंगा कि ओके कितना, अगर आपको मैनेज करना है तो कि कितना स्टॉक अवेलेबल है, तो फॉर एग्जांपल टेन स्टॉक अवेलेबल है। उसके बाद अगर ये स्टॉक ख़त्म होता है तो क्या होगा, डू नॉट अलाउ या अलाउ बट नोटिफाई कस्टमर, या फिर सिंपल अलाउ ऑर्डर आप एक्सेप्ट करेंगे। और उससे रिलेटेड जो है दूसरे ऑप्शन है लो स्टॉक, है ना, वो चीज़ आप जो है वो अलर्ट सेट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है, आप चाहें तो लिमिट लगा सकते हैं कि एक बंदा एक ही जो है वो ऑर्डर प्लेस कर सकता है। तो यहाँ से आप स्टॉक मैनेज जो है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास शिपिंग की डिटेल है जो कि आगे हम लोग देखेंगे। और उसके बाद यहाँ पे अपसेल एंड क्रॉस सेल है जो कि आगे हम लोग देखेंगे। एट्रीब्यूट्स हम लोग आगे देखेंगे, वेरिएबल प्रोडक्ट्स वगैरह जब हम ऐड करेंगे तो। एंड देन यहाँ पे हमारे पास एडवांस ऑप्शन है, तो यहाँ पे कुछ एक्स्ट्रा नोट वगैरह आप डालना चाहते हैं तो आप जो है वो डाल सकते हैं। तो ये सिंपल हमारे पास यहाँ पे जो अभी के लिए इंफॉर्मेशन है वो ये है कि हमें बस प्राइस डालनी है और इन्वेंट्री अगर आपको मैनेज करना है तो आप जो है वो चीज़ यहाँ पे डाल सकते हैं। अब आ जाइए, हम लोग आ जाते हैं राइट साइड में। राइट साइड में यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास पब्लिशिंग टूल है, तो अब इसका करंट स्टेटस क्या है और अगर आपको इसको पब्लिश करना है तो पब्लिश कर सकते हैं। अगर आपको पब्लिश नहीं करना है, प्रोडक्ट पेज पे शो नहीं करना है, तो सिंपल आप सेव ड्राफ्ट जो है वो कर दीजिए और ये आपका प्रोडक्ट सेव हो जाएगा, बट पब्लिश नहीं होगा। एज ए ड्राफ्ट जो है वो ये सेव हो जाएगा। अभी करंट स्टेटस जो है वो ड्राफ्ट है।
पब्लिश करना हो तो यहाँ से पब्लिश कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास है प्रोडक्ट का इमेज, जो मेन इमेज होगा, सबसे पहला इमेज होगा वो आपको यहाँ पे डाल देना है। तो सेट प्रोडक्ट इमेज के ऊपर आप सिंपल क्लिक कीजिए और जो भी प्रोडक्ट का इमेज है वो आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो यहाँ से ये है हमारे पास इमेज वन, मैं इसको सेलेक्ट कर लेता हूँ और यहाँ पे मैंने ये डाल दिया। तो ये हमारा सबसे पहला इमेज होगा जो कि शो करेगा। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास प्रोडक्ट गैलरी का भी ऑप्शन है, तो आप मल्टीपल इमेज यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे ऐड प्रोडक्ट गैलरी इमेज के ऊपर हम क्लिक करते हैं और जो दूसरे इमेजेस हैं उनको मैं यहाँ से सिलेक्ट कर लेता हूँ और उसको मैं अपलोड कर देता हूँ। ओके, और सबको यहाँ से हम इस तरीके से यहाँ पे सिलेक्ट कर लेंगे, ये ये कंट्रोल प्रेस करके, है ना, ये चार हम सेलेक्ट कर लेंगे और इसको ऐड गैलरी, और ये हमारा गैलरी में जो है वो ऐड हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास है प्रोडक्ट कैटेगरी। तो अभी ये अनकैटेगराइज्ड है, मतलब कोई भी कैटेगरी यहाँ पे ऐड नहीं किया गया है। जैसे आप कैटेगरी ऐड करेंगे वो चीज़ यहाँ पे शो करने लगेगा। तो मैं यहाँ पे डाल देता हूँ फॉर एग्जाम्पल पहले वॉच एक कैटेगरी में डाल देता हूँ, वॉच, है ना, ऐड कैटेगरी वॉच हो गया। और एक और न्यू कैटेगरी मैं ऐड करता हूँ, उसका मैं नाम डालूंगा स्मार्ट वॉच और इसको मैं डाल दूंगा वॉच के अंदर, है ना। तो ये हमारा सब कैटेगरी हो जाएगा स्मार्ट वॉच, ऐड न्यू। तो अब यहाँ पे अगर आप देखें तो वॉच के अंदर ये हमारा हो गया स्मार्ट वॉच। हम और भी कैटेगरी जो है वो ऐड कर सकते हैं, फॉर एग्जाम्पल एनालॉग वॉच, है ना, सॉरी इसको हम क्या करेंगे, यहाँ से हम इसको डिलीट नहीं कर पाएंगे, हमें कैटेगरी में जाना होगा। तो यहाँ से भी आप जो है वो कैटेगरी वगैरह ऐड कर सकते हैं। तो यहाँ पे ये हमारे पास है एनालॉग, एडिट में आते हैं इसके और इसमें यहाँ पे पेरेंट कैटेगरी वॉच हम सेलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे कैटेगरी में भी आप चाहें तो सारी कैटेगरी को एक बार एंटर कर सकते हैं और वो चीज़ आपका यहाँ पे प्रोडक्ट के सेक्शन में जो है वो शो करने लगेगा। जैसे कि मैं यहाँ पे डाल देता हूँ फ़ोन, ओके, एक न्यू कैटेगरी मैंने ऐड कर दिया फ़ोन का और यहाँ पे वो चीज़ आ जाएगा। मैं सेव कर देता हूँ, सेव, और उसके बाद इसको हम यहाँ से रीलोड कर लेते हैं और अब आप देख पा रहे होंगे कि यहाँ पे फ़ोन कैटेगरी भी जो है वो एक आ गया है। तो यहाँ पे हमने वॉच, वॉच के अंदर स्मार्ट वॉच जो है वो हमने सेलेक्ट कर लिया है कैटेगरी। वैसे ही आपको अगर यहाँ पे टैग डालना है आप टैग डाल सकते हैं। टैग मल्टीपल हो सकता है, है ना। उस वॉच से रिलेटेड क्या क्या टर्म हो सकता है वो आप डाल दीजिए। तो for example watch, smart watch, और ये जो टैग है ना ये सर्च में भी आपका काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। जैसे फॉर एग्जांपल कोई ऐसा प्रोडक्ट है जिसमें आपने टाइटल में कुछ नहीं डाला हुआ, डिस्क्रिप्शन में कुछ नहीं है, लेकिन टैग में वो टर्म आपने डाला हुआ और वो कोई सर्च करता है तो ये प्रोडक्ट आपका आ जाएगा। Smart watch for example noise, है ना, और इस तरीके से आप जो है वो टैग ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे पोस्ट एट्रीब्यूट है, फिलहाल इसको आपको डिफॉल्ट रहने देना है, हो सकता है तो आगे हम डिस्कस करेंगे। तो हमारा जो नॉर्मल प्रोडक्ट है वो एक तरीके से रेडी है, रेडी टू पब्लिश है। अब यहाँ पे सेव ड्राफ्ट कर लीजिए और पहले आप प्रीव्यू करके जो है वो देख लीजिए। तो ये हमारे पास प्रीव्यू है, प्रीव्यू के ऊपर क्लिक कीजिए और बूम, आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारा ये प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पे आ चुका है। तो यहाँ पे ये है प्रोडक्ट का नाम, ये है प्राइसिंग और ये है रेगुलर प्राइस और ये है ऑफर प्राइस और यहाँ पे ये शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है, ऐड टू कार्ट का बटन है, कितना क्वांटिटी चाहिए वो है, और उसके बाद यहाँ पे प्रोडक्ट का मेन इमेज है, यहाँ से जूम किया जा सकता है और यहाँ से प्रोडक्ट इमेज है वो चेंज किया जा सकता है। ये जो स्टाइल है ना, ये डिपेंड करता है थीम के ऊपर। अगर आप कोई दूसरा थीम यूज़ करेंगे तो यहाँ पे जो प्रोडक्ट का स्टाइल है, इस पेज का जो स्टाइल है वो अलग होगा। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास ये है डिस्क्रिप्शन और डिस्क्रिप्शन में ये कुछ इस तरीके से हमारे प्रोडक्ट का जो डिस्क्रिप्शन है वो आ रहा है। एस के यू यहाँ पे आ रहा है, कैटेगरी कौन सी है वो चीज़ है, और यहाँ पे टैग भी जो है वो हमारा शो कर। अभी अपसेल क्रॉस सेल के लिए हमने कोई प्रोडक्ट ऐड नहीं किया है, इसलिए यहाँ पे वो शो नहीं कर रहा है। फाइनली आपको लगता है कि सब कुछ ठीक है, आप सिंपल पब्लिश कर दीजिए और बूम, आपका जो प्रोडक्ट है वो लाइव हो चुका है। तो यहाँ पे होम पेज के ऊपर आ जाते हैं और अभी होम पेज के ऊपर एक्चुअली जो हमारा ब्लॉग है वो शो कर रहा है, लेकिन कोई बात नहीं, इसको भी हम लोग आगे कस्टमाइज़ कर लेंगे। हम यहाँ पे शॉप के ऊपर जाते हैं और शॉप के ऊपर ये है हमारा प्रोडक्ट। हम यहाँ पे एक चीज़ क्या करते हैं कि हम अपनी शॉप को ही ना अभी होम पेज बना लेते हैं। अभी हम आगे अपने होम पेज को कस्टमाइज़ करना देखेंगे, लेकिन अभी फ़िलहाल के लिए हम अपनी शॉप को ही जो है वो अपना होम पेज बना लेते हैं। और इसके लिए क्या करना पड़ेगा आपको, इसके लिए आपको आना पड़ेगा डैशबोर्ड, सेटिंग्स, और सेटिंग्स में आने के बाद जो है आपको यहाँ पे रीडिंग में आना है और रीडिंग में आने के बाद यहाँ पे अभी क्या शो कर रहा है, your home page display, your latest post. तो अभी क्या कर रहा है यहाँ पे हमारा जो लेटेस्ट पोस्ट है, एक्चुअली बहुत सारा टैब जो है वो ओपन है, मैं इसको हटा देता हूँ। ओके, तो अभी हमारे होम पेज के ऊपर हमारा लेटेस्ट पोस्ट जो है वो शो कर रहा है। तो हमें क्या करना है, हमें स्टैटिक कर देना है। हमने जो पेज डिज़ाइन किया है वो हमारा होम पेज के ऊपर शो करेगा, वो चीज़ हमें सेटअप करना है। तो हमारा होम पेज ये हो गया, हम यहाँ से स्टैटिक सेलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे आएंगे और यहाँ से हम सेलेक्ट कर लेंगे शॉप को। ओके, तो अब हमारे होम पेज के ऊपर शॉप पेज जो है वो शो करेगा और पोस्ट पेज के लिए हम लोग यहाँ पे ब्लॉग पेज सेलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पे ब्लॉग पेज नहीं है तो एक फटाक से एक पेज क्रिएट कर लेते हैं जहाँ पे आर्टिकल वगैरह हमारा पोस्ट होगा और सिंपल ब्लॉग और पब्लिश कर देंगे हम। ब्लॉग हमने टाइटल डाल दिया और पब्लिश है ना, और व्यू पेज कर लेते हैं ब्लॉग। ओके ठीक है, और यहाँ पे आते हैं हम लोग और यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले तो सेव चेंजेस कर देते हैं और पोस्ट पेज में हम क्या करते हैं, यहाँ पे ब्लॉग सेलेक्ट कर लेते हैं। तो अब ब्लॉग पेज के ऊपर जो है वो हमारा आर्टिकल वगैरह जो है वो शो करेगा। तो मैं इसको हटा देता हूँ यहाँ से और ये हमारी सेटिंग्स जो है वो यहाँ पे हो गई, सेव चेंजेस। और उसके बाद जो है अब आप देख लीजिए यहाँ पे हमारा होम पेज के ऊपर ही जो है वो हमारा शॉप पेज जो है वो शो कर रहा है और ये हमारा प्रोडक्ट है, सिंगल प्रोडक्ट हमने ऐड किया है। इसके ऊपर यहाँ पे क्विक व्यू भी है, सिंपल अगर कोई बीच में ऐसे क्लिक करता है तो यहाँ पे क्विक व्यू देख सकता है वो और यहीं से ऐड टू कार्ट कर सकता है, या फिर अगर वो प्रोडक्ट नाम के ऊपर क्लिक करता है तो इस पेज के ऊपर आ जाएगा और यहाँ पे उसको ऐड कार्ट का भी जो है वो ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ से वो कार्ट में ऐड कर सकता है या फिर प्रोडक्ट पेज से वो कार्ट में ऐड कर सकता है। ऐड टू कार्ट, यहाँ पे देख लीजिए कार्ट में ऐड हो गया, व्यू कार्ट और ये कार्ट पेज है। एक्चुअली इस चीज़ को भी हम लोग जो है वो कस्टमाइज़ करेंगे। तो ये कार्ट पेज है, आप देख सकते हैं प्रोडक्ट का नाम, क्वांटिटी, प्राइस और दूसरी इन्फॉर्मेशन, यहाँ पे शिपिंग की इन्फॉर्मेशन है।
जिसको हम लोग आगे जो है वो सेटअप करेंगे और उसके बाद प्रोसीड टू चेकआउट। और ये हमारा चेकआउट पेज है, first name, last name, company और दूसरे ऑप्शन है, यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी है एंड then यहाँ पे प्लेस ऑर्डर। तो हमें सबसे पहले यह सारी इन्फॉर्मेशन फिल करनी पड़ेगी और हमें आगे जो है वो पेमेंट गेटवे भी जो है वो सेटअप करना पड़ेगा। तो हमने अपना फर्स्ट प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर दिया। अब अगर आपको प्रोडक्ट को you know edit करना है तो आप एडिट प्रोडक्ट में यहाँ से जा सकते हैं और साथ ही यहाँ पे आप परमा लिंक भी जो है वो देख सकते हैं। तो होम है, उसके बाद जो है ये प्रोडक्ट है और प्रोडक्ट के ऊपर अगर आप क्लिक करते हैं तो यहाँ पे जो है वो आप शॉप के ऊपर अर्काइव में जो है वो आ जाएंगे। तो आपको क्या करना है, आपको सबसे पहले जो है पाँच दस प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर लेना है ताकि आपको अच्छे से विजुअल जो है वो दिख पाए। चलिए मैं आ जाता हूँ यहाँ पे फिर से प्रोडक्ट्स के अंदर। यहाँ पे ये है हमारा प्रोडक्ट्स और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास ओके एक ड्राफ्ट है, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ एक्चुअली। और यहाँ पे ये है हमारे पास प्रोडक्ट। मैं क्या करता हूँ, मैं ना इसी का एक डुप्लीकेट बनाता हूँ। ओके, मुझे और एक्स्ट्रा प्रोडक्ट चाहिए और यहाँ से मैं इमेज इसका चेंज कर देता हूँ, थोड़ा सा डिफरेंट इमेज मैं यूज़ कर लेता हूँ। फॉर एग्जांपल ये वाला, और मैं इसको यहाँ से, चलो ठीक है कॉपी रहने देते हैं, कोई बात नहीं है, पब्लिश। और अब देखें तो हमारे पास दो प्रोडक्ट होगा, शॉप, और ये हमारे पास दो प्रोडक्ट है। प्राइसिंग वगैरह जो है वो हम यहाँ पे चेंज कर सकते हैं। अब आ जाइए देख लेते हैं हम लोग यहाँ पे जो अलग तरह के प्रोडक्ट्स हैं हमारे पास उसको। तो प्रोडक्ट्स में आ जाइए और यहाँ पे अगर आप ऐड न्यू प्रोडक्ट्स में आते हैं तो यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास क्या है, प्रोडक्ट डेटा में सिंपल प्रोडक्ट है जो कि अभी हम लोगों ने देखा। डाउनलोडेबल प्रोडक्ट कुछ यहाँ पे ख़ास जो है वो चेंज नहीं होगा, यहाँ पे बस एक फाइल का ऑप्शन आ जाएगा डाउनलोडेबल फाइल का, जो कि यहाँ पे आपको जो है वो ऐड करना पड़ेगा। तो अगर आप कुछ ऐसी चीज़ सेल कर रहे हैं जैसे फॉर एग्जांपल जो डाउनलोडेबल हो, एडिट में आ जाते हैं यहाँ पे इस प्रोडक्ट के, और फॉर एग्जांपल इसको हम लोग चेंज कर देते हैं डाउनलोडेबल में। अब यहाँ पे क्या होगा कि यहाँ पे डाउनलोडेबल फाइल आ गया, तो अब यहाँ पे आपको फाइल का नाम डालना है, फॉर एग्जाम्पल पीडीएफ किसी चीज़ का, और उसका यूआरएल। तो अगर आपने इसको गूगल ड्राइव वगैरह पे अपलोड किया है तो वहाँ की लिंक जो है आपको यहाँ पे डाल देनी है, और कितनी बार डाउनलोड कर सकता है, अनलिमिटेड या फिर आप लिमिट लगाना चाहते हैं, और ये कितने दिन में एक्सपायर हो जाएगा वो चीज़ आपको जो है वो डाल देनी है। तो फॉर एग्जांपल आप ये चाहते हैं कि सिर्फ पाँच बार जो है इसको डाउनलोड कर पाए और ये एक्सपायर हो जाए कितने दिनों में, तो आप यहाँ पे नंबर डाल सकते हैं थ्री सिक्सटी फाइव, या फिर आप चाहते हैं कि नहीं एक्सपायर नहीं हो तो नेवर। और उसके बाद जो है वो आपको इसे अपडेट कर देना। ये बिल्कुल वैसे ही शो करेगा, इसमें कुछ भी डिफरेंट जो है वो शो नहीं करेगा। ऑर्डर सब कुछ जो है वैसे ही प्लेस होगा, बस माई अकाउंट में जो ऑर्डर प्लेस होने के बाद डाउनलोड के अंदर एक डाउनलोड का ऑप्शन जो है वो ऐड हो जाएगा माई अकाउंट्स के अंदर। यूज़र, ये जो अकाउंट का सेक्शन है ना, ये यूज़र का अकाउंट सेक्शन है, उसके डाउनलोड में यहाँ पे एक डाउनलोडेबल प्रोडक्ट जो है वो शो करने लगेगा, डाउनलोड का ऑप्शन जो है वो शो करने लगेगा। तो इस तरीके से आप डाउनलोडेबल प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर सकते हैं। अगर हम वर्चुअल प्रोडक्ट की बात करें तो इसमें कुछ भी यहाँ पे चेंज नहीं होगा, बस यहाँ पे अगर आप देखें तो शिपिंग ऑप्शन जो है वो चेंज हो जाएगा। अब यहाँ पे ऑर्डर आपके पास आ गया, अब आप उससे कांटेक्ट कीजिए, कैसे आपको डिलीवर करना है वो आपको पता है। उस ऑर्डर को हमें शिप नहीं करना पड़ेगा, मतलब फिजिकली भेजना नहीं पड़ेगा, तो ये ऑप्शन है। तो इसमें आपको कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है, सारी चीज़ें हमारी बिल्कुल सेम होंगी। नेक्स्ट आते हैं यहाँ पे ग्रुप प्रोडक्ट की। तो ग्रुप प्रोडक्ट में क्या है कि आप मल्टीपल प्रोडक्ट को एक साथ कंबाइन करके एक पैकेज बना करके जो है वो सेल कर सकते हैं। इसमें यहाँ पे कुछ भी नहीं करना है, यहाँ पे आ जाना है लिंक प्रोडक्ट में और यहाँ पे आपको जो है वो सर्च करना है फॉर एग्जाम्पल नॉइस, और वो प्रोडक्ट आपको ऐड कर देना है इस तरीके से। ओके, इस तरीके से आपको जो है वो मल्टीपल प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर देना है। अभी हमारे पास एक ही प्रोडक्ट है, इसलिए एक ही प्रोडक्ट का जो है वो ऑप्शन शो कर रहा है। आप मल्टीपल प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं अगर आपके पास मल्टीपल प्रोडक्ट्स हो तो। बाकी सारे ऑप्शन, सारी चीज़ें जो है वो हमारी बिल्कुल वैसी ही जो है वो वर्क करेगी। यहाँ पे अगर आप देखें कोर्स पेज के ऊपर तो यहाँ पे आप देख लीजिए हमारे पास क्या है, ये ऑप्शन है एक, है ना। तो यहाँ पे अगर अलग प्रोडक्ट होगा, जैसे फॉर एग्जाम्पल एक और प्रोडक्ट मैं डाल देता हूँ डमी प्रोडक्ट, ओके, और इसकी प्राइसिंग मैं डाल देता हूँ हंड्रेड फॉर एग्जाम्पल, और कुछ भी मैं अपडेट नहीं करता हूँ, इसको मैं पब्लिश कर देता हूँ। और उसके बाद मैं आ जाता हूँ यहाँ पे और ये है हमारे पास, ओके, सो ये था हमारा वेरिएबल प्रोडक्ट्स, है ना। और इसके एडिट में आ जाते हैं और एडिट में आने के बाद जो है ना यहाँ पे हम एक और प्रोडक्ट ऐड कर देते हैं डमी, ओके। तो अब ये दो प्रोडक्ट है, तो अब जो है ना प्रोडक्ट पेज के ऊपर दो जो है, दो प्रोडक्ट जो है वो शो करेगा। तो यहाँ पे देख लीजिए, तो आपको कौन सा चाहिए, है ना, मल्टीपल पैकेज बना करके आपको अगर सेल करना है तो वो चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं। सबकी प्राइसिंग शो कर रही है और ये दोनों ऑटोमेटिकली कार्ट में जो है वो ऐड हो जाएगा। तो अगर आपका कुछ ऐसा है तो उसी हिसाब से आप इसका डिस्क्रिप्शन और ये सारी चीज़ें जो है वो लिख सकते हैं। जैसे कि आप जो है वो यहाँ पे क्या कर सकते हैं, अगर गैजेट्स की बात करें तो यहाँ पे एक ऑप्शन आप डाल सकते हैं कि ओके ये मेन प्रोडक्ट है, अगर उसके साथ आपको जो है बेल्ट ऐड करना है तो बेल्ट ऐड कर लीजिए, या फिर टेम्पर्ड ग्लास ऐड करना है तो टेम्पर्ड ग्लास। तो इस तरीके से आप मल्टीपल ऑप्शन जो है वो ऐड कर सकते हैं। अगर आप कपड़े की बात करें तो कपड़े में आप सेट कर सकते हैं कि लाइक आप जो है सिंगल आप जो है कुर्ता बाई कर सकते हैं, या फिर कुर्ता और पजामा दोनों, या फिर साथ में बनियान का भी ऑप्शन है, तो आप मल्टीपल ऑप्शन ऐड कर सकते हैं। ऐड टू कार्ट कीजिए और ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो है दो प्रोडक्ट हमारे कार्ट में जो है वो ऐड हो गया, और ये एक पहले हमने ऐड किया हुआ था इसलिए यहाँ पे इसका क्वांटिटी दो हो गया। तो इस तरीके से आप जो है वो यहाँ पे वेरिएबल प्रोडक्ट जो है, सॉरी प्रोडक्ट ग्रुप जो है वो बेसिकली यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। अब बात करते हैं यहाँ पे एक्सटर्नल एंड अफिलिएट प्रोडक्ट की। तो अगर आप कुछ अफिलिएट मार्केटिंग वगैरह यूज़ करते हैं तो आप क्या कर सकते हैं, अपने प्रोडक्ट को यहाँ पे लिस्ट कर सकते हैं और उसका अफिलिएट लिंक यहाँ पे हम डाल देंगे। तो जब उस पर बंदा क्लिक करेगा तो वो उस वेबसाइट के ऊपर चला जाएगा और चूंकि वो हमारी लिंक से जाएगा तो उसकी अर्निंग जो है वो आपको मिलेगी। तो फॉर एग्जांपल मैं आ जाता हूँ अमेजोन के ऊपर और यहाँ पे मैं सर्च करता हूँ नॉइस, ये है फॉर एग्जांपल यहाँ पे वॉचेस वगैरह है, तो कौन सा हमारा वॉच था, ओके चलो कोई भी वॉच फॉर एग्जांपल ये मैं ले लेता हूँ यहाँ से, है ना, और ये है हमारे पास। अब फॉर एग्जांपल मैं क्या करना चाहता हूँ, मैं ना इसकी अफिलिएट मार्केटिंग करना चाहता हूँ, तो मैं क्या करूँगा, मैं अपने अफिलिएट अकाउंट से इसकी लिंक कॉपी कर लूँगा यहाँ से, और उसके बाद अब मैं आ जाऊँगा यहाँ पे एक्सटर्नल अफिलिएट प्रोडक्ट में, सारी इन्फॉर्मेशन मैं वहाँ से कॉपी करके डाल दूंगा जो भी हमें डालना है, लाइक प्रोडक्ट का नाम है, उसके बाद जो है यहाँ पे आपको शॉर्ट डिस्क्रिप्शन मिल जाता है, ये लॉन्ग डिस्क्रिप्शन है, और नीचे आपको जो है काफ़ी डिटेल इमेज वगैरह मिल जाती है। तो वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे डाल देनी है और उसके बाद जो है ना आपको उस प्रोडक्ट का लिंक जो है वो डाल देना है। आपको कुछ भी सेल करना है, कुछ भी product as a affiliate use करना है, उसकी लिंक डाल देनी है, और मेक श्योर कि ये जो लिंक है ना ये आपकी अपनी लिंक हो, इसमें आपका ट्रैकिंग आईडी जो है वो ऐड हो, वरना आपको कोई फ़ायदा नहीं होगा। अब यहाँ पे आप क्या डालना चाहते हैं, टेक्स्ट, बटन टेक्स्ट वो आप डाल दीजिए, तो आप डिफ़ॉल्ट रहने दे सकते हैं, या फिर आप जो भी आप डालना चाहते हैं वो आप डाल दीजिए। प्राइसिंग यहाँ पे आप डाल दीजिए फॉर एग्जांपल 2999। जैसे बहुत सारे लोग क्या करते हैं कि अगर अफिलिएट का यूज़ करते हैं तो यहाँ पे कम प्राइसिंग यूज़ करेंगे और जब वो बंदा क्लिक करके जाएगा ना तो ज़्यादा प्राइसिंग होगा, तो उससे क्या होता है कि उसका एक अफिलिएट जो है वो काउंट हो जाता है। अब यहाँ पे आ जाते हैं व्यू प्रोडक्ट में, और अब यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास क्वांटिटी वगैरह ऐड करने का ऑप्शन नहीं है, सारी इन्फॉर्मेशन सेम वे में है, लेकिन जैसे यहाँ पे वो बाई प्रोडक्ट के ऊपर क्लिक करेगा वो चला जाएगा अमेजॉन के ऊपर। ओके, वो आ गया अमेजॉन के ऊपर। तो इस तरीके से आप जो है वो यहाँ पे अफिलिएट प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर सकते हैं। इसमें भी आपको अलग-अलग ऑप्शन मिल जाता है, अपसेल क्रॉस सेल करना हो तो वो चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं। अपसेल क्या होता है बेसिकली, अगर आप यहाँ पे देखें जैसे इस प्रोडक्ट के नीचे, तो ये क्या है, ये नीचे और दूसरे प्रोडक्ट को रिकमेंड किया जाता है जो कि उसी रेंज के होते हैं, तो यहाँ पे या फिर उसी आसपास के होते हैं, थोड़ा सा ऊपर, तो वो चीज़ आप भी यहाँ पे कर सकते हैं। अपसेल प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पे ऐड कर देता हूँ फॉर एग्जांपल नॉइस। ओके, ये, ये प्रोडक्ट मैंने ऐड कर दिया। आप मल्टीपल प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर सकते हैं, 3 4 5 8 10। अब यहाँ पे अगर आप देखें, मैं यहाँ पे बैक आ जाता हूँ, रीलोड करता हूँ इसको। अब यहाँ पे नीचे अगर आप देखेंगे तो एक प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पे शो करने लगा। तो ये जो है ये हमारा अपसेल का ऑप्शन है। तो यहाँ पे हम मल्टीपल प्रोडक्ट जो है वो अपसेल के अंदर ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप जो है वो अफिलिएट प्रोडक्ट जो है वो यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। नेक्स्ट अब हम लोग यहाँ पे देखेंगे वेरिएबल प्रोडक्ट को, जो कि काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको मल्टीपल वेरिएशन जो है वो शो करना है तो वो किस तरीके से जो है वो यहाँ पे आप शो कर सकते हैं। वेरिएबल प्रोडक्ट ऐड करने के लिए मैं यहाँ पे ऐड न्यू में आ जाता हूँ और एक न्यू फ्रेश प्रोडक्ट जो है वो मैं ऐड करते हैं। मैं यहाँ से क्लीन कर लेता हूँ और मैं आ जाता हूँ यहाँ पे अपने फोल्डर के अंदर, और इसमें हमारे पास ये है प्रोडक्ट 2, और इसको अगर मैं आपको शो करूँ तो यहाँ पे हमारे पास अलग अलग वेरिएशन है, है ना, ये 3 वेरिएशन है और हमारे पास 3 एक्चुअली साइज़ भी है। तो यहाँ पे अगर आप प्रोडक्ट डिस्क्रिप्शन में देखें तो प्रोडक्ट का टाइटल ये है, प्राइस जो है वो ये है, प्राइस एक्चुअली वैरी होगा जो कि आगे हम लोग कर लेंगे। और यहाँ पे साइज़ में हमारे पास 3 साइज़ है और कलर में हमारे पास 3 कलर है। ये शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है और ये लॉन्ग डिस्क्रिप्शन है। तो चलिए फटाफट पहले जो है वो हम डिस्क्रिप्शन ऐड कर देते हैं। तो यहाँ पे ये हो गया हमारे पास टाइटल, और यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसका जो ये है वो हम बस डाल देंगे Apple watch ultra all best. Okay, तो एप्पल वॉच अल्ट्रा, यहाँ पे हम लॉन्ग डिस्क्रिप्शन डाल देते हैं। ओके, यहाँ से इस तरीके से सेम डेटा आप यूज़ कर सकते हैं लर्न करने के लिए। ये हमने लॉन्ग डिस्क्रिप्शन डाल दिया और यहाँ पे हम शॉर्ट डिस्क्रिप्शन डाल देते हैं, कंट्रोल सी, शॉर्ट डिस्क्रिप्शन। और शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में एक्चुअली ये साइज़ मैं हटा देता हूँ और यहाँ पे बस ये 2 पॉइंट और इसको मैं बैक स्पेस एंटर, बैक स्पेस एंटर, और ये तीन हमारा जो है मेन शॉर्ट डिस्क्रिप्शन में आ जाएगा। हम कुछ और भी ऐड कर सकते हैं, बस मैं यहाँ पे आपको डेमो के लिए शो कर रहा हूँ। और इसके बाद मैं यहाँ पे आ जाता हूँ, यहाँ पे हम प्रोडक्ट इमेज ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ से मैं सारे इमेज को पहले मैं अपलोड कर लेता हूँ। तो प्रोडक्ट टू में हमारे पास यहाँ पे सारी इमेज है, कंट्रोल ए टेक्स्ट फाइल छोड़ करके मैं सारे को अपलोड कर लेता हूँ। और ये इमेज मैं फर्स्ट इमेज जो है वो मैं यूज़ कर लेता हूँ फर्स्ट प्रोडक्ट के लिए, लाइक होम पेज के लिए। और गैलरी में हम दूसरे सारे प्रोडक्ट जो है, दूसरे सारे जो हैं वो हम सिलेक्ट कर सकते हैं। तो ऑल सेलेक्ट करके और उसके बाद मैं यहाँ पे इन सभी को ऐड कर देता हूँ। तो ये हमारा हो गया normal process. Watch, smart watch. हम यहाँ पे अब स्मार्ट वॉच के अंदर भी एक सब कैटेगरी डाल सकते हैं जो कि है एप्पल, या फिर हम एक कैटेगरी डाल सकते हैं ब्रांड, ब्रांड के अंदर एप्पल, है ना। और उसी तरीके से हम टैग वगैरह भी जो है वो ऐड कर देंगे। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है वो ऑलरेडी पता है, बाकी सारी चीज़ें हमारी सेम होंगी। अब आ जाते हैं यहाँ पे सबसे इंपॉर्टेंट हमारा जो मेन सेक्शन है वो ये है प्रोडक्ट डेटा। इसमें हम चूज़ करेंगे वेरिएबल प्रोडक्ट्स। अब देख लीजिए हमारे पास सबसे पहले तो इन्वेंट्री आ गया जो कि आप मैनेज कर सकते हैं सेम वे में जैसे हमने पहले देखा है। यहाँ पे शिपिंग जो कि आगे हम लोग देखेंगे, link product, upsell, cross sell. Upsell आपने देख लिया, क्रॉस सेल बेसिकली आपका जो है वो, अ, चेकआउट पेज के ऊपर होता है, है ना, कार्ट पेज के ऊपर, वो चीज़ हम आगे देखेंगे। आ जाते हैं यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है हमारे पास एट्रीब्यूट्स एंड वेरिएशन। तो यहाँ पे आप एट्रीब्यूट्स जो है वो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पर भी आपको एट्रीब्यूट्स ऐड करने का ऑप्शन मिल जाता है प्रोडक्ट के अंदर, और यहाँ पे जो भी आप ऐड करेंगे ना वो एट्रीब्यूट्स के अंदर जो है वो आ जाएगा। अभी फिलहाल यहाँ पे कुछ भी नहीं है, कोई भी एट्रीब्यूट्स ऐड नहीं किया गया क्योंकि हमारी फ्रेश साइट है। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं डालूंगा कलर, है ना, नेम यहाँ पे मैं डालूंगा कलर, और यहाँ पे मैं तीन कलर जो है वो ऐड करूँगा, ऑरेंज, और इसको हम सेपरेट करेंगे इससे, है ना, और उसके बाद वाइट एंड उसके बाद येलो। ये आपको इंटर के जस्ट ऊपर मिल जाएगा ये वाला आइकॉन, है ना, तो इसको हम शिफ्ट प्रेस करके ऐड करेंगे। अब ये तीन हो गया, सिंपल सेव एट्रीब्यूट्स, ये दो ऑप्शन है, इसको आप मार्क रख सकते हैं, सेव एट्रीब्यूट्स। अब ये एट्रीब्यूट्स जो है हमारे पास यहाँ पे ऐड हो गए, कलर और ये वो। यहाँ पे अगर आप इसको रिलोड करेंगे तो यहाँ पर भी शो करने लगेगा। अब आ जाते हैं हम लोग सेव एट्रीब्यूट्स, ओके। अब आ जाते हैं हम लोग वेरिएशन में और जनरेट वेरिएशन के ऊपर हम क्लिक करते हैं, ओके। तीन वेरिएशन जो है हमारे पास यहाँ पे क्रिएट हो गया। तो यहाँ पे देख सकते हैं ऑरेंज, वाइट और उसके बाद येलो, यहाँ पे तीन वेरिएशन जो है वो क्रिएट हो गया। यहाँ पे आप डिफ़ॉल्ट वैल्यू चूज़ कर सकते हैं कि कौन सा जो कलर है वो डिफ़ॉल्ट शो करेगा, तो ऑरेंज, सेव चेंजेस कर दें। अब इसमें आप सेपरेटली आ जाइए, ऑरेंज हमारा यहाँ पे ये है ऑरेंज ऑप्शन। अब इसमें इमेज आप ऐड कर सकते हैं ऑरेंज के लिए। चलो हम इमेज सेलेक्ट कर लेते हैं, फॉर एग्जांपल ये वाला है ना, या ये इमेज, और उसके बाद जो है इसका अगर कुछ एस के यू अगर आपको डालना है तो आप डाल सकते हैं। ये किस तरह का प्रोडक्ट है वो आप यहाँ पे कर सकते हैं। अगर आपको स्टॉक मैनेज करना है तो आप स्टॉक मैनेज कर सकते हैं। प्राइस इसका क्या होगा तो forty nine thousand nine hundred for example.
और इसमें भी अगर आपको कुछ प्राइसिंग डालनी है, फॉर एग्जांपल चलो मैं इसको थर्टी नाइन थाउजेंड नाइन हंड्रेड में बेच रहा हूँ, है ना, ऑरेंज वाले को स्पेशली। फिर यहाँ पे हमारे पास जो है दूसरे ऑप्शन है, जैसे कि आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं शिपिंग में, तो शिपिंग के सारे ऑप्शन हैं जो कि आगे हम लोग देखेंगे। और अगर आपको कुछ डिस्क्रिप्शन डालना है आप यहाँ पे डाल सकते हैं। वाइट की बात करें तो वाइट में हम इमेज ऐड कर देते हैं सेम वेरिएशन, और इसका जो प्राइस होगा वो हमारा ओके ये होगा प्राइस, और ये होगा फॉर एग्जांपल बस रेगुलर प्राइस होगा, इसमें रेगुलर प्राइस होगा, और येलो, और इसमें हम ये वाला इमेज डाल देंगे। चूँकि अलग अलग प्रोडक्ट है तो उसके हिसाब से हम यहाँ पे अलग अलग वेरिएशन जो है वो हम चूज़ कर रहे हैं, और इसमें ये हम डाल देंगे और सेव चेंजेस। तो ये हमने जो है वो सेव कर दिया है अलग अलग प्रोडक्ट को। अब चलिए इसको हम लोग क्या करते हैं, पब्लिश कर देते हैं और देख लेते हैं यहाँ पे कि कैसे हमारा ये प्रोडक्ट आ रहा है। ओके, तो यहाँ पे काफ़ी लंबा जो है ये आ गया है यहाँ पे इमेज का। इसको भी हम आगे डिफरेंट डिफरेंट प्लगइन से मैनेज कर सकते हैं, बट यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो ये देख लीजिए कि इसका प्राइस रेंज है मिनिमम इतना, और ये अब यहाँ पे आप जो है अपने हिसाब से कलर चूज़ कीजिए, कौन सा कलर आप यूज़ करना चाहते हैं, आप क्लियर करना चाहते हैं आप क्लियर कर सकते हैं ऑरेंज, और यहाँ से ऑरेंज वेरिएशन आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर आप वाइट या फिर आप येलो चूज़ करना चाहते हैं तो यहाँ पे उसी का सेम प्रीव्यू जो है वो यहाँ पे आपके पास आ जाएगा। तो जो आप चूज़ करना चाहते हैं, for example yellow add to cart, उसका प्राइस जो है वो आ गया, और ये चीज़ हमारे कार्ट में जो है वो यहाँ पे ऐड हो गया, है ना। तो इस तरीके से आप जो है वो यहाँ पे वेरिएबल प्रोडक्ट सेलेक्ट ऑप्शंस का भी यहाँ पे ऑप्शन आ रहा है बेसिकली, है ना। तो इस तरीके से आप वेरिएबल प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर सकते हैं। अब इसको थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड जो है वो हम बना सकते हैं, कैसे, चलिए देख लेते हैं। यहाँ पे आ जाते हैं एट्रीब्यूट्स में, और यहाँ पे कलर हमारा एक एट्रीब्यूट है ही, हम इसमें क्या करते हैं, साइज ऐड करते हैं, साइज, और इसमें हम डाल देते हैं thirty nine sorry thirty eight M M, उसके बाद सेपरेट, और forty two M M separate and forty eight, okay forty eight M M, ये तीन वेरिएशन हमने डाल दिया। सेव एट्रीब्यूट्स। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, कलर है और साइज है। अब यहाँ पे इंटरेस्टिंग चीज़ क्या है कि हमारा जो टोटल वेरिएशन क्रिएट होगा ना, वो इसके और इसके मल्टीप्लिकेशन में क्रिएट होगा, कि आपको 38 साइज चाहिए और उसमें आपको वाइट चाहिए, आपको 48 साइज चाहिए और उसमें आपको ऑरेंज चाहिए, मतलब हमारे पास इस तरीके से ऑप्शंस होंगे। तो हमने सेव कर दिया, उसके बाद वेरिएशन में आते हैं और यहाँ पे हम जनरेट वेरिएशन के ऊपर क्लिक करते हैं, है ना। Okay okay nine variation added. अब देख लीजिए टोटल हमारे पास नाइन वेरिएशन जो है वो ऐड हो चुका है। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ऑरेंज में थर्टी एट एम एम है, और ऑरेंज में फोर्टी टू एम एम है, ऑरेंज में फोर्टी एट एम एम है, और वैसे ही यहाँ पे हमारे पास फिर अलग अलग जो है वो ऑप्शन है। यहाँ पे एक्चुअली हमारे पास तीन कॉमन है जिसमें हमारे पास एन साइज है। तो चलिए अब इस प्रोडक्ट को जो है वो हम यहाँ पे देख लेते हैं कि किस तरीके से ये जो है हमारा शो करता है प्रोडक्ट पेज के ऊपर। तो यहाँ पे सबसे पहले ये डिफ़ॉल्ट ऑरेंज सिलेक्टेड है, और उसके बाद यहाँ पे हम ऑप्शन चूज़ कर सकते हैं थर्टी एट एम एम, और उसका प्राइसिंग यहाँ पे शो कर रहा है forty eight M M, forty two M M, thirty nine. Orange का प्राइसिंग हमारा थर्टी नाइन ही था। वाइट अगर हम सेलेक्ट करेंगे तो फोर्टी टू, और ये थर्टी एट और इस तरीके से हम यहाँ पे अपने हिसाब से जो है वो साइज़ चूज़ कर सकते हैं। तो for example add to cart में करता हूँ और व्यू कार्ट में अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास एक एक्स्ट्रा जो ये है वो ऑप्शन शो कर रहा है thirty eight M M white variation में, है ना, एप्पल वॉच और ये वाइट यहाँ पे ऐड हो गया और यहाँ पे साइज़। तो हम मल्टीपल वेरिएशन जो है वो ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हम चाहें तो और भी ऐड कर सकते हैं, है ना, वेरिएशन में हम और भी ऐड कर सकते हैं। जितना ज़्यादा चीज़ें हम एट्रीब्यूट्स में ऐड करेंगे उतनी ज़्यादा चीज़ें हमारे पास वेरिएशन में जो है वो शो करेंगी, उतना ज़्यादा कॉम्बिनेशन जो है वो हमारे पास वेरिएशन में जो है वो शो करेगा। तो इस तरीके से आप जो है वेरिएबल प्रोडक्ट जो है वो ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे एक और ऑप्शन जो हमारे पास था लिंक प्रोडक्ट का, उसको देख लेते हैं। तो अपसेल आपको समझ में आता ही है कि अपसेल में सिंपल जो नीचे हमारे पास जो शो, प्रोडक्ट शो कर रहा होता है, जो भी प्रोडक्ट हमारा है उसके नीचे यहाँ पे प्रोडक्ट शो कर रहा होता है, मतलब उससे उसकी प्राइसिंग के आसपास का ही प्रोडक्ट, उससे रिलेटेड प्रोडक्ट है ना। ये जो हमारा प्रोडक्ट है फॉर एग्जाम्पल ये फोर्टी नाइन का है, तो यहाँ पे हम अपसेल में क्या ऐड करेंगे, लगभग पचास हज़ार या पचपन हज़ार या उसके आसपास का प्रोडक्ट जो है वो ऐड करेंगे बंदे को थोड़ा सा ऊपर स्ट्रेच करने के लिए। नॉर्मली ऐसा ही किया जाता है अपसेल में। और अब क्रॉस सेल की बात करें तो क्रॉस सेल में जो है हमारे पास कार्ट और चेकआउट पेज होता है, उस पर हम लोग जो है वो क्रॉस सेल करते हैं। तो यहाँ पे अगर क्रॉस सेल में मैं फॉर एग्जाम्पल ऐड कर दूँ नॉइस, मैं अभी समझाता हूँ कि क्रॉस सेल में नॉर्मली किस तरह के प्रोडक्ट्स हम ऐड करते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे क्रॉस सेल में ये प्रोडक्ट शो कर रहा होता है। तो क्रॉस सेल में हम लोग नॉर्मली क्या करते हैं कि उससे रिलेटेड जो प्रोडक्ट होता है, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने अगर मोबाइल बेचा तो मोबाइल से रिलेटेड टेम्पर्ड ग्लास या फिर कवर, उस तरह की चीज़ें हम लोग जो है वो यहाँ पे रिकमेंड करते हैं, या फिर चार्जर हो गया वो चीज़ हम रिकमेंड करेंगे। तो अपसेल में आप उसी प्रोडक्ट से रिलेटेड, उसी प्रोडक्ट से रिलेटेड नहीं, उसी प्रोडक्ट का डिफरेंट ऑप्शन थोड़ा सा प्राइसिंग में हाई या फिर उसी आसपास जो है वो अपसेल में शो करते हैं कि ओके ये रिलेटेड प्रोडक्ट है जो कि आप चेकआउट कर सकते हैं। क्रॉस सेल में जहां कार्ट पे बंदा आ गया, मतलब उसको हम रिकमेंड करेंगे कि भाई ये ले रहे हो, इसके साथ ये भी ले लो, है ना, यहाँ पे कार्ट में आ जाते हैं, ये ले रहे हो ये भी ले लो, ये काफ़ी अच्छा है, है ना। तो क्रॉस सेल में हम बेसिकली उसको उसका जो कॉम्प्लीमेंट्री प्रोडक्ट होता है वो जो है वो हम सजेस्ट करते हैं। तो इस तरीके से आप जो है वो यहाँ पे प्रोडक्ट्स को जो है वो ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे आ जाता है हमारे पास शिपिंग और उसके बाद फिर हम बात करेंगे टैक्स की। तो शिपिंग के बारे में बात करते हैं। शिपिंग जोन, शिपिंग क्लास और शिपिंग फीस सेटअप करने के लिए आप जो है सबसे पहले आ जाइए WooCommerce की सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे हमारे पास जनरल ऑप्शन में सेलिंग लोकेशन है, इसका सेटअप जो है वो सबसे पहले आप कर लीजिए। अगर आप डिजिटल प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो आप जो है वो यहाँ पे सेल टू ऑल कंट्रीज जो है वो कर सकते हैं, क्योंकि डिजिटल प्रोडक्ट में किसी तरह की बाउंड्रीज जो है वो नहीं होती है। लेकिन अगर आप फिजिकल प्रोडक्ट सेल कर रहे हैं तो आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। मैंने सेटअप किया हुआ है sell to specific countries India और ship to specific countries only India, ये दो सेटअप मैंने यहाँ पे कर लिया है। और उसके बाद आ जाइए यहाँ पे शिपिंग में। यहाँ पे अगर आपका ऑलरेडी कोई शिपिंग क्लास ऐड है तो उसको अभी आप डिलीट कर दीजिए। हो सकता है कि इंडिया ऐड होगा तो उसे आप जो है वो डिलीट कर दीजिए। यहाँ पे हमारे पास है शिपिंग जोन, शिपिंग ऑप्शन और शिपिंग क्लास। सबसे पहले बात करते हैं शिपिंग जोन की, तो ऐड शिपिंग जोन के ऊपर क्लिक करते हैं। अब यहाँ पे हमारे पास है जोन का नाम। तो यहाँ पे शिपिंग जोन को हम किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल आप दिल्ली के हैं, दिल्ली में ही आपका वेयर हाउस है, दिल्ली से ही आप सेल कर रहे हैं।
तो आप ये सेटअप करना चाहते हैं कि अगर कोई दिल्ली से शॉपिंग करता है तो उसको हम फ्री शिपिंग देंगे, उसको कोई चार्ज नहीं करेंगे। लेकिन अगर वो दिल्ली के बाहर किसी स्टेट से शॉपिंग कर रहा है तो हम उसको सौ रुपये पचास रुपये चार्ज करेंगे, डिपेंड ऑन योर बिजनेस, ठीक है। तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, एक जोन जो है वो हम क्रिएट करेंगे दिल्ली जोन, और उसके बाद हम दूसरे स्टेट के लिए एक जोन जो है वो क्रिएट करेंगे और दोनों में हम सेटअप करेंगे, एक में फ्री शिपिंग और एक में हम कॉस्ट ऐड करेंगे। तो यहाँ पे जोन नेम मैं डाल देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल दिल्ली जोन। अब नेक्स्ट यहाँ पे हमें जो है जोन का रीजन जो है वो सिलेक्ट करना है यहाँ पे, या फिर आप जो है वो जिप कोड के हिसाब से भी ये कर सकते हैं। तो आपको ये जिप कोड की लिस्ट जो है वो आपके डिलीवरी पार्टनर से मिल सकता है। जैसे कि अगर आपने डिलीवरी के साथ साइन अप किया है या फिर अमेजॉन शिपिंग के साथ जो है वो साइन अप किया है, तो वो आपको कोड दे देंगे कि कहाँ का क्या क्या चार्जेस है। तो उसके हिसाब से आप जो है वो यहाँ पे जोन क्रिएट कर सकते हैं और पिन कोड जो है वो यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। इसका भी एग्जाम्पल हम लोग आगे देखेंगे, लेकिन पहले अभी देख लेते हैं यहाँ पे दिल्ली जोन के लिए। तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा दिल्ली, ओके, और यहाँ पे दिल्ली इंडिया, ओके, ये हमारे पास दिल्ली। तो यहाँ पे सिंगल एक स्टेट जो है वो मैंने सेलेक्ट कर लिया, जोन का नाम डाल दिया मैंने दिल्ली जोन और दिल्ली स्टेट मैंने सेलेक्ट कर लिया। और उसके बाद यहाँ पे ये ऑप्शन है ऐड शिपिंग मेथड, तो मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर लूँगा फ्री शिपिंग। मैं दिल्ली से हूँ इसलिए मैं यहाँ पे फ्री शिपिंग सेलेक्ट कर लूँगा। यहाँ पे हमारे पास तीन ऑप्शन है, अगर आपको कोई चार्ज लगाना है तो फ्लैट रेट सेलेक्ट कर लीजिए, और अगर आपको फ्री शिपिंग देना है तो फ्री शिपिंग सेलेक्ट कर लीजिए, या फिर लोकल पिकअप का भी जो है वो यहाँ पे आप ऑप्शन डाल सकते हैं कि लोकली आप आकर के पिक कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे फ्री शिपिंग ऐड कर दूंगा, ऐड शिपिंग मेथड, और ये फ्री शिपिंग जो है वो ऐड हो गया। आप चाहें तो इसको एडिट भी कर सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे कंडीशन भी जो है वो आप लगा सकते हैं। देख लीजिए सिंपल ये हमारा ऐड हो गया। और यहाँ पे एडिट में अगर आप आते हैं तो यहाँ पे आप, आप इसका जो नाम है वो भी आप चेंज कर सकते हैं, और साथ ही यहाँ पे आप कंडीशन लगा सकते हैं कि किस सिनेरियो में जो है वो ये फ्री शिपिंग होगा। एक तो दिल्ली में होगा तो फ्री शिपिंग होगा, लेकिन उसके अलावा भी कुछ कंडीशन है क्या कि मिनिमम इतने का ऑर्डर होनी चाहिए या फिर कुछ स्पेशल Coupon Code अप्लाई करेगा तो फ्री शिपिंग होगा, वो चीज़ आप सेटअप कर सकते हैं। अगर आप ये चाहते हैं कि मिनिमम इतने का ऑर्डर होनी चाहिए तो वो चीज़ आप यहाँ पे डाल दीजिए कि ओके मिनिमम जो ऑर्डर है वो पाँच हज़ार का हो तो फ्री शिपिंग होगा। मतलब दो कंडीशन होगी, एक तो वो दिल्ली से हो, दूसरा मिनिमम इतने का ऑर्डर हो तो अप्लाई होगा। उसके बाद यहाँ पे है कि कूपन के बाद जो है ये कंडीशन अप्लाई करना है या फिर कूपन से पहले। फॉर एग्जांपल आपने पाँच हज़ार का रेंज रखा, लेकिन कूपन अप्लाई करने के बाद किसी का पैंतालीस सौ आ गया या फिर फोर्टी नाइन थाउजेंड आ गया, फोर्टी नाइन हंड्रेड आ गया, तो क्या वो अप्लाई होगा? तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं। तो apply minimum order rule before coupon, best ये होगा कि आप जो है ये ऑप्शन आप अप्लाई कर दें या फिर आप अपने हिसाब से अप्लाई कर सकते हैं। तो मैं फिलहाल इसको हटा देता हूँ यहाँ से, नॉट अवेलेबल और सेव चेंजेस। तो हमारा एक जोन क्रिएट हो गया, दिल्ली जोन, और उसमें हम फ्री शिपिंग दे रहे हैं, कोई भी चार्ज नहीं पे करना पड़ेगा अगर कोई बंदा दिल्ली से है तो। अब फिर से हम लोग आ जाते हैं शिपिंग जोन में और एक और जोन हम क्रिएट करते हैं। ये हमारा जोन हो गया दिल्ली जोन। अब हम एक और जोन क्रिएट करते हैं, फॉर एग्जाम्पल वो होगा हमारा अदर स्टेट।
अब अगर दिल्ली के अलावा कोई अगर यहाँ पे स्टेट से आता है, किसी दूसरे स्टेट से, तो उसको जो है वो फॉर एग्जांपल पचास रुपये शिपिंग चार्ज जो है वो देने होंगे। अब यहाँ पे जोन रीजन में आपको क्या करना है, दिल्ली के अलावा दूसरे सारे स्टेट को जो है वो आपको सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे एक एक करके आपको सिलेक्ट करना है। डायरेक्ट आप इंडिया भी सिलेक्ट कर सकते हैं, लेकिन कॉन्फ्लिक्ट जो है वो क्रिएट होगा वो ये कि इंडिया के अंदर ही दिल्ली भी आता है, तो हमारा जो दूसरा जोन है वो दिल्ली है। तो यहाँ पे आप एक एक करके सारे दूसरे स्टेट को जो है वो आप ऐड कर लीजिए। तो यहाँ पे मैं सिलेक्ट कर लेता हूँ। ओके, तो काफ़ी मेहनत के बाद जो है मैंने दिल्ली के अलावा सारे स्टेट को यहाँ पे सेलेक्ट कर लिया है। आप चाहें तो पिन कोड के हिसाब से भी जा सकते हैं। अब नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग जो है वो आएंगे ऐड शिपिंग मेथड में और यहाँ पे हम लोग सेलेक्ट करेंगे फ्लैट रेट और उसके बाद ऐड शिपिंग मेथड और ये ऐड हो गया। इसके एडिट में आ जाते हैं और यहाँ पे हमारे पास अमाउंट डालने का जो है वो ऑप्शन है। आप चाहें तो इसको रीनेम भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं डाल देता हूँ फॉर एग्जाम्पल पचास रुपये। ओके, तो पचास रुपये जो है वो चार्ज होंगे अदर स्टेट के लिए। लाइक दिल्ली में हमारा फ्री होगा, लेकिन यहाँ पे हमारा पचास रुपये चार्जेबल होगा और ये टैक्सेबल होगा या फिर टैक्स के अंदर ये नहीं आएगा। तो ये टैक्सेबल होगा, मतलब ये अमाउंट ऐड होकर के टैक्स कैलकुलेट होगा। उसके बाद जो है आप सेव चेंजेस कर दीजिए और आ जाइए यहाँ पे शिपिंग जोन में। अब यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास दो शिपिंग जोन है, एक है दिल्ली जोन जिसमें हमारा फ्री शिपिंग है और एक है हमारा अदर स्टेट जिसमें हमारे टोटल 26 लाइक एंड 26 जो है वो स्टेट है यहाँ पे जिसमें हमारा फ्लैट रेट जो है वो अप्लाई हो रहा है। अब चलिए इस चीज़ को हम लोग जो है वो प्रैक्टिकली देख लेते हैं शॉपिंग पेज के ऊपर। तो यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये हमारा प्रोडक्ट है नॉइस प्लस और इसका जो प्राइस है वो है two thousand nine hundred ninety nine. Add to cart के ऊपर क्लिक करते हैं, व्यू कार्ट में आ जाते हैं और यहाँ पे अभी इसका जो क्वांटिटी है वो एक है, सॉरी दो है, मैं एक कर देता हूँ, अपडेट कार्ट एक। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास है शिपिंग और इसमें हमारा फ्लैट रेट अप्लाई हो रहा है। क्यों? क्योंकि ये जो शिप हो रहा है ये आंध्र प्रदेश में शिप हो रहा है। हम यहाँ से चेंज भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप दिल्ली के अलावा कोई भी दूसरा स्टेट चूज करेंगे तो यहाँ पे जो कॉस्ट आएगा वो आएगा फिफ्टी रुपीज़, है ना। फॉर एग्जाम्पल मैं आसाम सेलेक्ट करता हूँ, अपडेट में कर देता हूँ फिफ्टी रुपीज़। लेकिन अगर मैं यहाँ पे दिल्ली सेलेक्ट करूँगा तो हमारा जो ये प्रोडक्ट है ना इसमें शिपिंग ये फ्री हो जाएगा। अपडेट, और ये देख लीजिए फ्री शिपिंग। तो इस तरीके से यहाँ पे आप जो है वो शिपिंग जो है वो ऐड कर सकते हैं और डिफरेंट डिफरेंट और भी ऑप्शन ऐड कर सकते हैं कि लाइक फास्ट डिलीवरी और लाइक दिल्ली में ही हम क्या ऑप्शन ऐड कर सकते हैं कि एक ऑप्शन हो फ्री शिपिंग का, लेकिन उसमें आपका जो टाइम लगेगा वो लगेगा पाँच दिन, लेकिन हम एक फास्ट शिपिंग ऑप्शन डाल सकते हैं जिसमें आपको पचास रुपये एक्स्ट्रा देने होंगे और आपका जल्दी डिलीवर हो जाएगा, लाइक दो दिन में डिलीवर हो जाएगा। तो इस तरीके से भी हम ऑप्शन डाल सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखें ना तो एक प्रॉब्लम है। अगर हम फ्लैट रेट में आ जाते हैं फॉर एग्जाम्पल चंडीगढ़ में, तो यहाँ पे एक प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम पता है क्या है? अभी नहीं है वो प्रॉब्लम, अभी तो सिंगल एक क्वांटिटी है इसलिए प्रॉब्लम नहीं है, फ्लैट रेट फिफ्टी रुपीज़। लेकिन अगर यहाँ से मैं क्वांटिटी अपडेट करता हूँ, अपडेट कार्ट, तो अब भी यहाँ पे फिफ्टी रुपीज़ ही है, मतलब आप एक क्वांटिटी ऑर्डर करो या सौ क्वांटिटी ऑर्डर करो, यहाँ पे आपका जो चार्ज है वो पचास रुपये ही है, जो कि सही नहीं है। तो यहाँ पे इसको हम कैसे फिक्स कर सकते हैं, तो यहाँ पे हमें जो है एक प्लेस होल्डर यूज़ करना पड़ेगा। अदर स्टेट में आ जाते हैं, है ना, क्योंकि इसी में हमारा चार्ज था, और इसमें हम डाल देते हैं फ्लैट रेट के अंदर ये हमारा फिफ्टी है। इसको हम क्या करेंगे, मल्टीप्लाई करेंगे क्वांटिटी से। यहाँ पे एक फार्मूला हम डाल देंगे और ये हमारे पास क्यू टी वाई, और इसको हम क्लोज कर देंगे ब्रैकेट को, और ये फार्मूला है। तो अब ये क्या होगा, ये पचास रुपये पर क्वांटिटी के हिसाब से जो है वो चार्ज लगेगा। सेव चेंजेस, और अब यहाँ पे आ जाते हैं। तो अभी आप देख लीजिए कि पाँच क्वांटिटी के लिए पचास रुपये ही चार्ज हो रहा है, लेकिन अब ये पाँच पचास से मल्टीप्लाई हो जाएगा और दो सौ पचास रुपये आपको जो है वो चार्ज देने होंगे। तो इस तरीके से आप जो है वो क्वांटिटी का ये ऐड करके यहाँ पे ये कर सकते हैं, जो कि बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, वरना पता चला कि आप कोई सौ क्वांटिटी ऑर्डर कर दिया और उसको आपको डिलीवर करना है और पचास रुपये ही आपको जो है वो पे कर रहा है वो। तो इस तरीके से आप जो है वो ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, जैसे फ्री शिपिंग जोन में ही हम आ जाते हैं और इसको थोड़ा सा और क्रिएटिव वे में देखते हैं। दिल्ली जोन में ही हम एक और शिपिंग क्लास ऐड कर सकते हैं, शिपिंग मेथड जो है वो बेसिकली ऐड कर सकते हैं। ये हमारे पास फ्री शिपिंग, तो इसको हम एडिट करके क्या कर देते हैं, रेगुलर, रेगुलर शिपिंग, इसको मैंने नाम डाल दिया रेगुलर शिपिंग, ओके, और सेव चेंजेस मैंने कर दिया। अब यहाँ पे एक और शिपिंग मेथड मैं ऐड करता हूँ जिसमें हम फ्लैट रेट यूज़ करेंगे, ऐड शिपिंग मेथड, और इसको मैं डाल देता हूँ क्या, इसका नाम मैं डाल देता हूँ fast shipping, okay, fast shipping, और इसके लिए आपको पे करने पड़ेंगे फॉर एग्जांपल सौ रुपये, ठीक है, सेव चेंजेस। अब दिल्ली के अंदर ही हमारे पास दो ऑप्शन होंगे। यहाँ पे अगर आप आते हैं, मैं इसको रीलोड कर लेता हूँ और यहाँ से मैं दिल्ली सेलेक्ट कर लेता हूँ। ये हम लोग दिल्ली जोन के लिए क्रिएट कर रहे थे, दिल्ली मैं सेलेक्ट करता हूँ, अपडेट। अब ये देख लीजिए हमारे पास दो ऑप्शन है, एक है रेगुलर शिपिंग और ये है एक फास्ट शिपिंग। तो हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं कि ओके मुझे ये चीज़ फास्ट चाहिए, तो यहाँ से फास्ट शिपिंग ऑप्शन जो है वो बंदा सिलेक्ट कर सकता है। तो ये है बहुत ही सिंपल सा हमारा शिपिंग मेथड। आप यहाँ पे जो है वो पिन कोड के हिसाब से भी जो है वो क्रिएट कर सकते हैं, जो भी पिन कोड आप यहाँ पे डालेंगे सिंपल, ये जो दिल्ली है इसकी जगह पिन कोड आप यूज़ कर सकते हैं और सेम वे में जो है वो यहाँ पे आप शिपिंग मेथड का जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये था हमारा बेसिकली शिपिंग जोन। आप इसे बहुत डिफरेंट डिफरेंट तरीके से जो है वो यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास कुछ शिपिंग ऑप्शन है, कैलकुलेशन किस तरीके से होगा, enable the shipping calculator on cart page, yes cart page के ऊपर ये करना है या फिर चेकआउट के ऊपर करना है, मतलब कार्ट के ऊपर भी और चेकआउट के ऊपर भी, तो ये ऑप्शन आप ये कर सकते हैं। या फिर अगर आप हाइड करना चाहते हैं कार्ट पेज के ऊपर, है ना, तो आप यहाँ से हाइड कर सकते हैं ना, शिपिंग कैलकुलेट शिपिंग, तो यहाँ से आपको सिलेक्ट करना पड़ेगा और उसके बाद जो है वो ये होगा।
तो यहाँ से आप चाहें तो हाइड कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे शिपिंग डेस्टिनेशन है, मतलब यहाँ पे नॉर्मली हमारे पास दो ऑप्शन होते हैं एड्रेस में कहीं पे भी, बिलिंग एड्रेस और शिपिंग एड्रेस, है ना। यहाँ पे देख लीजिए ये शिपिंग एड्रेस है, तो बिलिंग एड्रेस शिपिंग एड्रेस, तो किसके हिसाब से जो है ये कैलकुलेट होगा। तो फॉर एग्जांपल किसी ने बिलिंग एड्रेस डाल दिया दिल्ली का और शिपिंग एड्रेस डाल दिया उसने कहीं और का, तो वो किसके हिसाब से होगा, वो चीज़ आपको जो है वो यहाँ पे देखना है। तो ऑब्वियसली बात है कि शिपिंग एड्रेस के हिसाब से मुझे लगता है कि ज़्यादा बेहतर होगा और ये करना। तो यहाँ पे ये ऑप्शन है। अब यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग शिपिंग क्लास के अंदर। शिपिंग क्लास में आप जो है अलग-अलग क्लास क्रिएट कर सकते हैं और उसके हिसाब से जो है वो आप प्राइसिंग सेट कर सकते हैं। और एक्चुअली आपको शिपिंग क्लास जो है वो प्रोडक्ट पेज के ऊपर जो है वो सिलेक्ट करना होगा कि ये जो प्रोडक्ट है ये किस शिपिंग क्लास के अंदर जो है वो आता है। तो जो हमारा पहला जो शिपिंग जोन के हिसाब से जो कैलकुलेशन था वो तो रहेगा ही, उसके अंदर हमारा शिपिंग क्लास भी जो है वो ऐड हो जाएगा। तो फॉर एग्जाम्पल आप शिपिंग क्लास क्रिएट कर सकते हैं वेट के हिसाब से कि अगर वो लो वेट में आएगा तो इतना चार्ज होगा और अगर हाई वेट में आएगा तो इतना चार्ज होगा। इस तरीके से आप जो है वो कैलकुलेट कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे दो शिपिंग क्लास में क्रिएट करता हूँ। For example low weight, okay, low weight, save, और एक और मैं शिपिंग क्लास यहाँ पे कर देता हूँ high weight, sorry high weight. तो दो हमारे शिपिंग क्लास हो गया यहाँ पे। यहाँ पे आप चाहें तो डिस्क्रिप्शन वगैरह भी ऐड कर सकते हैं, स्लग वगैरह ऐड कर सकते हैं। अब यहाँ पे हमें क्या करना पड़ेगा, हमें जाना पड़ेगा शिपिंग जोन में और इस क्लास की सेटिंग जो है वो हमें करनी पड़ेगी। उसके बाद जो है हमें अपने प्रोडक्ट में जाना पड़ेगा। तो शिपिंग जोन के अंदर आ जाते हैं और यहाँ पे आ जाते हैं फॉर एग्जांपल दिल्ली जोन में। दिल्ली जोन में आने के बाद यहाँ पे हमारे पास रेगुलर शिपिंग है और फास्ट शिपिंग है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे रेगुलर शिपिंग को जो है वो मैं डिलीट कर देता हूँ। फ्री शिपिंग था हमारा, उसको मैं डिलीट कर देता हूँ। हमारा एक ही शिपिंग होगा और इसको मैं रीनेम कर देता हूँ for example normal shipping charge. Okay, shipping charge इसका नाम मैंने डाल दिया, सिंपल शिपिंग फीस या चार्ज जो भी है। अब यहाँ पे हमें बेस जो चार्ज है वो ऐड करना है। तो हमारा शिपिंग चार्ज तो जा रहा है, सौ रुपये जा रहा है। ओके, सौ रुपये यहाँ पे हम क्वांटिटी के हिसाब से जो है वो ऐड कर सकते हैं। तो सौ हमारा जो है वो बेस चार्ज होगा। सेव चेंजेस मैं कर देता हूँ और उसके बाद अब यहाँ पे आ जाते हैं हम लोग प्रोडक्ट के अंदर। ओके, प्रोडक्ट के अंदर, सॉरी कार्ट पेज के ऊपर। कार्ट पेज के ऊपर आने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं शिपिंग चार्ज सौ रुपये जो है वो इसका लग रहा है, है ना। दिल्ली हमारा लोकेशन है, दिल्ली में हम सौ रुपये जो है वो चार्ज कर रहे हैं। अब यहाँ पे हम क्या करते हैं, हम ना इस प्रोडक्ट की सेटिंग में आते हैं और इस प्रोडक्ट की सेटिंग में आने के बाद यहाँ पे हम सबसे पहले तो एक्चुअली चलो पहले इसी को कर लेते हैं, शिपिंग में आ जाते हैं और यहाँ पे शिपिंग क्लास में हम इसका जो आ, ये है ना वो हम weight, low weight, high weight कर देते हैं। फॉर एग्जांपल वैसे तो ये लो वेट का प्रोडक्ट है लेकिन हम हाई वेट कर देते हैं और उसके बाद जो है वो हम अपडेट कर देते हैं इसको।
अब आ जाते हैं यहाँ पे, तो ये है हमारे पास शिपिंग चार्ज, इसके एडिट में आते हैं। और अब यहाँ पे अगर आप देखें तो शिपिंग क्लास का कॉस्ट यहाँ पे जो है वो आ गया है एक ऑप्शन। तो अब यहाँ पे हमारे पास दो क्लास है, high weight and low weight. अब ये हमारा बेस फेयर है, है ना, बेस फेयर जो कि चार्ज करना है हमें। अब यहाँ पे हम सेटअप कर सकते हैं कि अब उसमें कितना और ऐड होगा पर क्लास के हिसाब से। तो फॉर एग्जांपल हम ज़ीरो यहाँ पे ऐड कर देंगे, है ना, ज़ीरो ऐड होगा, मतलब हम सॉरी यहाँ पे लो वेट के लिए ज़ीरो होगा और हंड्रेड हम एक्स्ट्रा ऐड करेंगे हेवी वेट के लिए, है ना। तो यहाँ पे हाई वेट वाले को सौ रुपये एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, मतलब सौ तो पहले है ही, उसमें सौ और ऐड हो जाएगा। और लो वेट वाले को यहाँ पे ज़ीरो एक्स्ट्रा देने पड़ेंगे, मतलब सौ तो मिनिमम हमारा है ही, लेकिन उसमें और एक्स्ट्रा ऐड नहीं होगा। उसके बाद सेव चेंजेस कर देते हैं और फिर हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे कार्ट पेज के ऊपर और यहाँ पे देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए हमारा ये टू हंड्रेड जो है वो ऐड हो गया, मतलब सौ हमारा बेस फेयर था और चूंकि ये हेवी की कैटेगरी में आता है, हमने प्रोडक्ट सेटिंग में यहाँ पे हेवी चूज़ कर लिया था। देख लीजिए यहाँ पे शिपिंग में हेवी वेट, हाई वेट, तो इसलिए 100 प्लस 100 200 जो है वो हमारा हो गया। अगर मैं यहाँ पे लो वेट सेलेक्ट कर लेता हूँ और मैं इसको अपडेट कर देता हूँ और यहाँ पे ये देख सकते हैं आप कि ये अब हमारा जो है वो 100 हो गया। तो इस तरीके से आप चार्ज कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक और प्रॉब्लम है, वो सेम प्रॉब्लम की यहाँ पे हमारी क्वांटिटी फाइव है लेकिन यहाँ पे ये सौ ही है। तो यहाँ पे हम जो है वो क्या कर सकते हैं, यहाँ पे क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं। ओके, सो ये पेज यहाँ पे ये हमारे पास ये है, इसमें हम क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, सिंपल मल्टीप्लाई, और यहाँ पे हम ब्रैकेट के अंदर जो है वो क्वांटिटी लिख देंगे Q T Y K Q, save changes. अब यहाँ पे जो हमारा शिपिंग कैलकुलेट होगा वो मल्टीप्लिकेशन में होगा। ओके, यहाँ पे हमें चेंज करना पड़ेगा इसका क्लास, तो यहाँ से शिपिंग क्लास हम हाई वेट में कर देते हैं क्योंकि हम उसमें कोई चार्ज नहीं कर रहे हैं, और सेम चीज़ उसमें भी एक्चुअली हमें सेटअप करना पड़ेगा। ओके, अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो हमारा प्राइस है वो सिक्स हंड्रेड आ गया, वन हंड्रेड बेस और फाइव हंड्रेड, पाँच का मल्टीप्लिकेशन। तो इस तरीके से आप जो है वो क्वांटिटी सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पर भी आप जो है क्वांटिटी से मल्टीप्लाई कर सकते हैं, सॉरी यहाँ पे भी आप जो है वो क्वांटिटी से इसको मल्टीप्लाई कर सकते हैं। तो इस तरीके से आपको जो है वो शिपिंग क्लास का यूज़ करना है, जैसे भी आप यूज़ करना चाहें वो आप अपने बिजनेस के हिसाब से जो है वो यूज़ कर सकते हैं। तो ये था हमारा शिपिंग क्लास। अब नेक्स्ट हम लोग जो है वो यहाँ पे देखेंगे क्या टैक्स, और टैक्स इनेबल करने के लिए ये जो ऑप्शन है इसको आप मार्क कर दीजिए, तो आपके पास एक एक्स्ट्रा टैब जो है वो टॉप में आ जाएगा टैक्स का। सेव चेंजेस, और अब ये है हमारे पास टैक्स का ऑप्शन। टैक्स ऑप्शन में सबसे पहला हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन ये है कि आप जो प्राइस एंटर करेंगे प्रोडक्ट का उसमें टैक्स इंक्लूड होगा या फिर आप अलग से जो है वो टैक्स चार्ज करेंगे। तो मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है पहला जो ऑप्शन है वो सिलेक्ट करें, yes I will enter price inclusive tax, inclusive of tax, मतलब जो भी हम प्राइस डालेंगे उसमें पहले से ही हम टैक्स कैलकुलेट करके ऐड कर देंगे। हम बाद में चेकआउट पेज के ऊपर अलग से टैक्स जो है वो चार्ज नहीं करेंगे, क्योंकि अगर अलग से हमें चार्ज दिखता है कि ओके यार इतना मुझे टैक्स पे करना है तो वो शॉपिंग एक्सपीरियंस बहुत अच्छा नहीं होता है। तो हम ये ऑप्शन जो है वो सिलेक्ट करेंगे और उसके बाद जो है शिपिंग एड्रेस के अकॉर्डिंग हमारा जो टैक्स है वो कैलकुलेट होगा।
यहाँ पे shipping tax class based on cart item yes, और यहाँ पे आप जो है वो राउंड ऑफ करना चाहते हैं प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग या फिर पर लाइन, पर लाइन के अकॉर्डिंग, प्रोडक्ट के अकॉर्डिंग या फिर सब टोटल के अकॉर्डिंग। तो यस, सब टोटल के अकॉर्डिंग। यहाँ पे एडिशनल टैक्स क्लास है, मैं इसको यहाँ से हटा देता हूँ, ओके। और उसके बाद मैं यहाँ पे एक्चुअली सेव कर देता हूँ इसको, ओके। अब यहाँ पे हमारे पास है एडिशनल टैक्स क्लास नहीं ऐड करना है, display price in shop excluding या इंक्लूडिंग, इंक्लूडिंग टैक्स जो है वो शो करना है, display price during cart on checkout including जो है वो शो करना है। और उसके बाद यहाँ पे ये सेटिंग है, हम इनको डिफॉल्ट रहने देंगे। अब आ जाइए, हम लोग आ जाते हैं स्टैंडर्ड रेट्स के अंदर। अब यहाँ पे आपको जो है ना नॉर्मली इंडिया में अगर आप हैं तो आपको जो है वो यहाँ पे जीएसटी का सेटअप जो है वो यहाँ पे करना है। तो यहाँ पे अगर इंडियन पैटर्न के हिसाब से बात करें और आपका अगर प्रोडक्ट जो है एक ही क्लास के अंदर आता है तो यहाँ पे आपको तीन रॉ जो है वो ऐड करने पड़ेंगे। सबसे पहले हम ऐड करेंगे अपना लोकल स्टेट जो कि है मेरा दिल्ली, तो इंडिया यहाँ पे कोड हम डालेंगे और जो स्टेट कोड होता है डी एल, आप अपने स्टेट का कोड जो है वो यहाँ पे डाल सकते हैं। और उसके बाद यहाँ पे हम डालेंगे रेट। तो मेरा जो प्रोडक्ट है वो फॉर एग्जांपल अठारह परसेंट की कैटेगरी में आता है, तो मैं यहाँ पे डाल दूंगा सबसे पहले नौ परसेंट, है ना। और उसके बाद जो है यहाँ पे हम डालेंगे फॉर एग्जांपल सबसे पहले हम डाल देते हैं सी जी एस टी, ओके। और इसकी प्रायोरिटी जो है वो वन होगी, शिपिंग, और इसको हम लोग जो है वो सेव कर देते हैं। नेक्स्ट एक और रॉ जो है वो हम ऐड करेंगे और इंडिया, और यहाँ पे ये हमारे पास डी एल दिल्ली, और इसमें भी हम नौ परसेंट ऐड करेंगे, मतलब नौ परसेंट हमारा सी जी एस टी और नौ परसेंट हमारा जो है वो एस जी एस टी होता है, तो नौ percent S G S T, और फिर यहाँ पे इसको प्रायोरिटी हम टू कर देंगे। और फिर यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं इंडिया के लिए, मतलब दिल्ली के अलावा और कहीं होगा तो हमारा ये होगा अट्ठारह परसेंट और इसका नाम हम डाल देते हैं आई जी एस टी, ओके, और ये प्रायोरिटी टू, सेव चेंजेस। तो अब यहाँ पे अगर कोई दिल्ली से होगा तो वो टोटल अट्ठारह परसेंट जो है वो जीएसटी देगा, जिसमें सी जी एस टी होगा, एस जी एस टी होगा, और कोई अगर दूसरे स्टेट से है तो वो डायरेक्ट आई जी एस टी देगा। वैसे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप जो है यहाँ पे टैक्स कैलकुलेट ना करें, आप जो है वो चाहें तो मैनुअली जो है वो टैक्स कैलकुलेट करके इनवॉइस जो है वो बना सकते हैं। लेकिन यहाँ पे अगर आप कर देते हैं तो अगर आप इनवॉइसिंग फीचर वगैरह यूज़ करते हैं WooCommerce का तो आपको फ़ायदा होगा कि ये सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली जो है वो कैलकुलेट होकर के आ जाएंगी। तो अब यहाँ पे इसको हम लोग जो है वो सेव कर देते हैं। अब यहाँ पे आ जाइए, हम लोग आ जाते हैं साइट के ऊपर और देख लेते हैं कि यहाँ पे टैक्स की इन्फॉर्मेशन शो कर रहा है या नहीं। यहाँ पे तो नहीं शो करेगा, लेकिन हम कार्ट पेज के ऊपर आ जाते हैं और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि इसमें जो है टोटल इंक्लूड्स, मतलब ये जो हमारा टोटल फाइनल प्राइस आ रहा है इसमें हमारा प्राइस आ रहा है ये जो कि है हमारा सी जी एस टी। हम यहाँ पे एक्चुअली और भी डिटेल ऐड कर सकते हैं, C G S T for example nine percent, C G S T ओके, हम इस तरीके से कर सकते हैं लाइक नाइन परसेंट इस तरीके से, और ये, ये हो जाएगा हमारा नाइन परसेंट और ये हो जाएगा हमारा अट्ठारह परसेंट, ये वहाँ पे शो करेगा। सेव चेंजेस, और यहाँ पे आप देख लीजिए तो ये चीज़ यहाँ पे जो है वो शो कर रहा है कि ओके सी जी एस टी इतना लग रहा है और आई जी एस टी जो है, सॉरी एस जी एस टी जो है वो इतना लग रहा है। अगर कोई बंदा दिल्ली से बाहर का है तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे हमारा आई जी एस टी जो है वो अप्लाई हो जाएगा अठारह परसेंट, है ना। तो इस तरीके से आप जो है वो टैक्स की सेटिंग जो है वो कर सकते हैं। अगर आप दूसरी कंट्री से ही करते हैं तो वहाँ पे आपका तो टैक्स लगता नहीं है। आप चाहें तो एक और क्लास जो है वो क्रिएट कर सकते हैं जिसमें सिर्फ अठारह परसेंट डाल सकते हैं। तो अगर कोई इंडिया से बाहर का होगा तो उसको अठारह परसेंट टैक्स तो लगेगा, सर्विस चार्ज वगैरह नाम डाल करके या वैट डाल करके आप जो है वो चार्ज कर सकते हैं, बट वहाँ पे आपको टैक्स पे नहीं करना होता है इंटरनेशनल इसमें। तो ये था कि किस तरीके से हम लोग जो है वो टैक्स यहाँ पे सेटअप करेंगे। अब हमारी वेबसाइट में सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ की कमी रह गई है। अगर हम अभी फिलहाल डिज़ाइन को जो है वो इग्नोर करें तो डिज़ाइन हमारा सबसे लास्ट पार्ट होगा, है ना। अभी आपको ये नहीं सोचना है कि यार ये कैसा बकवास सा दिख रहा है। अभी हम लोग अपनी मेन चीज़ के ऊपर जो है वो फोकस कर रहे हैं। वेबसाइट के लिए सबसे मेन चीज़ क्या है, हमारा प्रोडक्ट, हमारा शॉपिंग फीचर, उसके ऊपर जो है वो हम लोग फोकस कर रहे हैं। तो डिज़ाइन को छोड़ करके सिर्फ एक चीज़ मिसिंग है, वो ये है कि हमारा पेमेंट गेटवे जो है वो अभी तक सेटअप नहीं हुआ है। तो सेटिंग्स के अंदर ही, WooCommerce की सेटिंग्स के अंदर ही यहाँ पे आपको पेमेंट्स का ऑप्शन मिल जाता है। और यहाँ पे अगर आप देखें तो यहाँ पे हमारे पास तीन डिफ़ॉल्ट ऑप्शन दिए गए हैं, direct bank transfer, cheque payment या कैश डिलीवरी, जो कि कोई भी ऑप्शन हमें यूज़ नहीं करना है। कैश ऑन डिलीवरी आप यूज़ कर सकते हैं। अभी यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारा शॉपिंग साइट परफेक्टली वर्क कर रहा है, add to cart, view cart, है ना। और यहाँ पे एक क्वांटिटी हम ऐड कर देते हैं और सारी चीज़ें कैलकुलेट होकर के आ गई। यहाँ पे अभी अगर आप देखें तो यहाँ पे एक मैसेज आ रहा है, सॉरी अभी कोई पेमेंट गेटवे यहाँ पे ऐड नहीं है। तो चलिए हम लोग जो है वो पेमेंट गेटवे ऐड कर लेते हैं। तो पेमेंट गेटवे के लिए मैं आपको रिकमेंड करूंगा रेजर पे, जो कि बेस्ट है, इंडिया की टॉप पेमेंट गेटवे कंपनी है। और यहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर्स मिल जाते हैं पेमेंट गेटवे में। मतलब यहाँ पे आपको क्यू आर कोड से लेकर के, पेमेंट लिंक से लेकर के, इंटरनेशनल पेमेंट, सारे ऑप्शन जो है वो यहाँ पे मिल जाते हैं। और इंडिया के लगभग जितनी भी बड़ी बड़ी साइट्स हैं ना, वो सारी रेजर पे जो है वो यूज़ करती है। इवन की जो Hostinger हम लोगों ने होस्टिंग के लिए यूज़ किया है वो भी रेजर पे ही यूज़ करती है। तो यहाँ पे आपको क्या करना है, साइन अप कर लेना है और सिंपल ये साइन अप आपको कर लेना है। यहाँ पे बैंकिंग वगैरह के भी ऑप्शन यहाँ पे आपको मिल जाते हैं, तो साइन अप कर लेना है आपको, अपनी बिजनेस की इन्फॉर्मेशन जो है वो फिल करनी है। लेकिन इसके ऊपर साइन अप करने से पहले एक चीज़ मैं आपको रिकमेंड करूँगा, वो ये है कि आप अपनी वेबसाइट को पूरी तरीके से रेडी कर लें, क्योंकि यहाँ पे जो वेरिफिकेशन प्रोसेस होगा उसमें वो आपकी वेबसाइट को आकर के चेक करेंगे कि ओके आपका वेबसाइट जनरली है, उस पर जो भी इंपॉर्टेंट पेज वगैरह होते हैं, जैसे कि अबाउट अस पेज है, मतलब आपके वेबसाइट के बारे में, कॉन्टैक्ट अस पेज है, प्राइवेसी पॉलिसी है, टर्म एंड कंडीशन है, ये सारे पेजेस वगैरह होनी चाहिए और वेबसाइट प्रॉपर दिखनी चाहिए। तो ये चीज़ आपको जो है वो बाद में करना है, लेकिन हम अभी पहले ही कर ले रहे हैं। तो यहाँ पे आपको जो है वो साइन अप करना है अपना नंबर वगैरह डाल करके, और बहुत ईजी वे में आपको जो है वो ए पी आई कीज़ वगैरह जो है वो मिल जाएंगे। तो आपको साइन अप यहाँ पे जो है वो कर लेना है। दूसरा हमारे पास ऑप्शन है आ, कौन सा, पे यू.
पे यू पेमेंट ऑप्शन के लिए ये भी काफ़ी पॉपुलर है, है ना, पे यू, इस पर आप साइन अप कर सकते हैं। और दूसरा है हमारे पास इंस्टामोजो, जो कि काफ़ी पॉपुलरली यूज़ होता है। सबसे ईजी अकाउंट क्रिएट करना और पेमेंट रिसीव करना इसी के ऊपर होता है, लेकिन यहाँ पे फ्रॉड वगैरह भी काफ़ी ज़्यादा होता है। मतलब इंस्टामोजो का यूज़ नॉर्मली लोग जो है वो काफ़ी फ्रॉड नहीं बोलेंगे, मतलब लाइक सॉरी ये रॉन्ग वर्ड हो जाएगा क्योंकि ये कंपनी के ऊपर ही ऑप्शन उठाना हो गया, लेकिन यहाँ पे काफ़ी ईजी वे में आप पेमेंट रिसीव करना जो है वो स्टार्ट कर सकते हैं। तो मैं खुद यूज़ करता हूँ रेजर पे, इसलिए मैं आपको रेजर पे जो है वो रिकमेंड करूँगा। तो आपको साइन अप कर लेना है, मैं यहाँ पे जो है वो लॉगिन कर लेता हूँ। ओके, तो मैं हूँ रेजर पे के अंदर और ये एक्चुअली मेरा पर्सनल अकाउंट है, मैं पहले यूज़ करता था, अब मैं बिजनेस अकाउंट यूज़ करता हूँ। तो यहाँ पे सिंपल आप आधार कार्ड वगैरह का यूज़ करके जो है वो यहाँ पे अकाउंट वेरीफाई कर सकते हैं, लेकिन मेक श्योर कि आपका जो वेबसाइट है वो पूरी तरीके से रेडी हो। हाँ, अगर आपको इंटरनेशनल पेमेंट वगैरह एक्सेप्ट करना है तो उसके लिए फिर आपको जो है वो बिजनेस अकाउंट चाहिए होगा, लाइक बिजनेस के नेम से जो है वो आपको यहाँ पे वेरीफाई करवाना पड़ेगा। पर्सनल अकाउंट पे आप सिर्फ जो है वो यहाँ पे इंडिया में ही जो है वो पेमेंट एक्सेप्ट कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको आ जाना है सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे हमारे पास है एपीआई कीज़, इसके अंदर आ जाइए और उसके बाद जो है यहाँ से आपको एपीआई की जो है वो जनरेट कर लेना है। तो यहाँ से आप जो है वो सेलेक्ट भी कर सकते हैं कि किस चीज़ के लिए आप जनरेट करना चाहते हैं। तो यहाँ पे WooCommerce है ना, WooCommerce हम सेलेक्ट कर लेते हैं और उसके बाद जो है यहाँ पे जनरेट न्यू की के ऊपर हम क्लिक करते हैं और ये पहले वेरीफाई करेगा फ़ोन नंबर से। मैं यहाँ पे ओटीपी डाल देता हूँ, कन्फर्म, डीएक्टिवेट ओल्ड की, ठीक है चलेगा, या फिर deactivate old key in 24 hour या इमीडिएटली कंफर्म एंड डीएक्टिवेट, और ये हमारा की है। तो आप इसको जो है वो नोट करके रख लीजिए क्योंकि ये बस अभी शो कर रहा है यहाँ पे, ये जो है ये बाद में शो नहीं करेगा। अब हमें क्या करना है, हमें चाहिए रेजर पे का प्लगइन। तो यहाँ से भी आप जा सकते हैं या फिर सिंपल आप जो है प्लगइन के सेक्शन में आ जाइए अपने वेबसाइट के, ऐड न्यू, और यहाँ पे हम सर्च करेंगे रेजर पे और ये वाला जो प्लगइन है ये हमें डाउनलोड करना है, Razorpay for WooCommerce, team Razorpay की तरफ से है ये, इंस्टॉल नाउ, और इंस्टॉल करने के बाद जो है इसे हमें एक्टिवेट कर लेना है, एक्टिवेट। तो ये जो है ये प्लगइन का सेक्शन है जहाँ पे आप प्लगइन सर्च कर सकते हैं और ऐड कर सकते हैं। अब ये हमारे पास रेजर पे फॉर WooCommerce, तो यहाँ से आप डायरेक्टली सेटिंग्स में जा सकते हैं, यहाँ पे सिंपल आप WooCommerce की सेटिंग्स में आ जाइए और यहाँ पे ये हमारे पास पेमेंट्स, और पेमेंट्स के अंदर ये हमारा रेजर पे जो है वो ऐड हो गया है। मैनेज में आ जाते हैं और मैनेज में आने के बाद जो है वो यहाँ पे जो भी इंफॉर्मेशन है वो आप डाल सकते हैं अपने हिसाब से। और सबसे इंपॉर्टेंट जो है वो ये हमारे पास की आईडी एंड की सीक्रेट। की आईडी में मैं यहाँ से पेस्ट कर दूंगा, कॉपी, और यहाँ पे इसको हम पेस्ट कर देंगे और उसके बाद दूसरा कोड यहाँ से कॉपी करेंगे और ये मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया। नेक्स्ट आपको जो है ऑथराइज एंड कैप्चर का जो ऑप्शन है वो आपको जो है वो सिलेक्ट कर लेना है और उसके बाद सेव चेंजेस के ऊपर क्लिक कर देना है। और उसके बाद जो है यहाँ पे पेमेंट्स में आ जाइए और मेक श्योर कि यहाँ पे ये इनेबल हो। अब यहाँ पे आ जाइए, हम लोग आ जाते हैं कार्ट चेकआउट पेज के ऊपर, कार्ट और प्रोसीड टू चेकआउट। और यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास ये रेजर पे का जो ऑप्शन है वो यहाँ पे ऐड हो गया है। अब यहाँ पे आप चाहें तो मल्टीपल पेमेंट गेटवे जो है वो ऐड कर सकते हैं, जैसे कि कैश ऑन डिलीवरी या फिर पेपाल वगैरह, पेटीएम वगैरह, मल्टीपल ऑप्शन आप ऐड कर सकते हैं और वहाँ पे हमारे पास चूज़ करने का जो है वो ऑप्शन आ जाएगा। तो जैसे मैंने cash on delivery and Razorpay enable कर दिया है तो यहाँ पे हमारे पास दो पेमेंट ऑप्शन होगा अब, और पहला हमारे पास कैश ऑन डिलीवरी और दूसरा है हमारे पास रेजर पे। तो अगर हम कैश ऑन डिलीवरी सेलेक्ट करेंगे तो ये सिंपल प्लेस ऑर्डर हो जाएगा, यहाँ पे कुछ भी हमें पे नहीं करना पड़ेगा। तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं ना इसको टेस्ट करता हूँ कि एग्जैक्टली ये हमारा वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है। तो मैं इस प्रोडक्ट को क्या करता हूँ, इसके मैं एडिट में आता हूँ और इसका जो प्राइस है ना वो मैं कर देता हूँ यहाँ पे hundred rupees for example, hundred rupees. सारे टैक्स वगैरह मैंने हटा दिए हैं, उसको मैंने रिमूव कर दिया है। टैक्स वगैरह जो हमने शिपिंग वगैरह सॉरी जो हमने किया था वो हमने हटा दिया। तो अब ये हमारा प्रोडक्ट है हंड्रेड रुपीज़ का, मैं कार्ट में आ जाता हूँ और उसके बाद ये है हमारा cart page, proceed to checkout, और यहाँ पे हम रेजर पे सिलेक्ट कर लेते हैं। सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो फिल कर लेनी है आपको और उसके बाद सिंपल प्लेस ऑर्डर, और ये हमारे पास पेमेंट का जो है वो ऑप्शन आ गया। यहाँ पे आपको क्यूआर कोड का ऑप्शन मिल जाता है और अलग-अलग जो है वो इंडिया के ऑप्शंस मिल जाते हैं। अगर आप बिजनेस अकाउंट यूज़ कर रहे हैं तो वहाँ पे आपको और ज़्यादा ऑप्शन मिल जाते हैं, इंटरनेशनल पेमेंट ऑप्शन वगैरह भी जो है वो मिल जाते हैं। तो चलिए क्लिक करते हैं show Q R code, okay payment failed. यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम आ रहा है एक्चुअली, तो मैं क्या करता हूँ, मैं ना इसको स्किप कर देता हूँ, यहाँ से मैं इसको कैंसिल कर देता हूँ। चेकआउट पे आ जाते हैं और यहाँ पे कैश ऑन डिलीवरी मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ एंड प्लेस ऑर्डर के ऊपर क्लिक करते हैं और ये हमारा ऑर्डर जो है वो प्लेस हो गया। Checkout, thank you for shopping with us, और ये हमारा प्रोडक्ट है और ये हमारा एड्रेस है, ये सारी चीज़ें हैं। तो ये हमारा यहाँ पे ऑर्डर प्लेस हो गया। यहाँ पे हम माई अकाउंट में आ सकते हैं, मतलब अगर एज ए यूज़र बात करें तो, तो यहाँ पे हमारे पास ऑर्डर्स में अगर आप देखें तो हमारे पास ये ऑर्डर है जिसे हम व्यू कर सकते हैं और एड्रेस वगैरह की इन्फॉर्मेशन जो है वो देख सकते हैं। इन सारे पेज को हम जो है वो आगे कस्टमाइज़ करेंगे। अब यहाँ पे अगर हम लोग आते हैं WooCommerce के अंदर, तो यहाँ पे ऑर्डर में अगर आप आते हैं ऑर्डर्स के अंदर, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास एक ऑर्डर जो है वो रिसीव हुआ है Tausif Khalid का, और उसका स्टेटस जो है अभी प्रोसेसिंग है। तो इसके ऊपर आप क्लिक करके आप इस ऑर्डर की इंफॉर्मेशन भी जो है वो देख सकते हैं, जो भी यहाँ पे एड्रेस वगैरह है वो आप देख सकते हैं, कौन सा प्रोडक्ट है और सारी इन्फॉर्मेशन जो है वो यहाँ पे आप देख सकते हैं। साथ ही यहाँ से आप जो है इसका ऑर्डर का प्रोसेस जो है वो आप चेंज कर सकते हैं, मतलब स्टेटस जो है वो आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। तो ये हमारा ऑर्डर आईडी था और उसके बाद ये कैश ऑन डिलीवरी हुआ इस प्रोसेस में। और फिर यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, यहाँ से हम कर सकते हैं इसको पेंडिंग पेमेंट या फिर प्रोसेसिंग। प्रोसेसिंग के बाद नॉर्मली जो है वो हमारा कंप्लीट होता है और इसके अंदर आपको बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं, जैसे ऑन होल्ड, कंप्लीट। जब हम लोग जो है वो प्रोडक्ट को डिलीवर कर देंगे तो यहाँ से कंप्लीट मार्क कर देंगे और उनके पास भी ये स्टेटस जो है वो चला जाएगा। साथ ही मेल वगैरह की सेटिंग अगर आप कर लेते हैं तो मेल जो है वो हर प्रोसेस पे जो है वो यूज़र को मिलता रहेगा। साथ ही आप जो है वो ट्रैकिंग वगैरह का प्लगइन्स जो है वो ऐड कर सकते हैं, उससे यूज़र को जो है वो ट्रैकिंग की डिटेल्स जो है वो मिलती रहेंगी उसके अकाउंट सेक्शन में। तो यहाँ से मैं कंप्लीट मार्क कर देता हूँ और ये हमारा ऑर्डर जो है वो कंप्लीट हो जाएगा, मतलब डन हो गया, फाइनली ऑर्डर सारी चीज़ें डिलीवर जो है वो हो गई। तो ये एड्रेस है हमारे पास, इस इंफॉर्मेशन के अकॉर्डिंग, इन सारी इन्फॉर्मेशन के अकॉर्डिंग हम यहाँ पे ये प्रोडक्ट जो है वो शिप करेंगे। अगर रिफंड करना हो तो रिफंड कर सकते हैं। पेमेंट गेटवे हमारा पता नहीं क्यों अभी काम नहीं कर रहा है, हो सकता है तो वेबसाइट की वजह से काम नहीं कर रहा हो, क्योंकि ये वेबसाइट डिफरेंट है और हमने जो है वो दूसरी वेबसाइट के लिए जो है इसको वेरीफाई किया था, तो हो सकता है उसकी वजह से जो है वो काम नहीं कर रहा हो। बट आपको इसी तरीके से जो है वो पेमेंट गेटवे सेटअप करना चाहिए। आप कोई भी पेमेंट गेटवे यूज़ करें, आप कैश ऑन डिलीवरी यूज़ करें या फिर रेजर पे, पे पैल, पे यू यहाँ पे जो है वो रिकमेंड भी किया जा रहा है। जैसे कि इंटरनेशनल में ये जो है हमारा ये काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है, या फिर इंडिया में पे यू जो है वो काफ़ी ज़्यादा यूज़ होता है। तो यहाँ से भी आप डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हैं। तो जो भी आपका पेमेंट गेटवे हो वो डायरेक्टली यहाँ से आप इंस्टॉल करके उसको आप सेटअप कर सकते हैं और वो आपके चेकआउट पेज के ऊपर जो है वो शो करने लगेगा। गाइस अब यहाँ पे WooCommerce में जो है ना हमारा एक और चीज़ जो है वो बच गया, वो ये है कि हम कूपन्स यहाँ पे किस तरीके से जो है वो सेटअप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मार्केटिंग के अंदर ये है हमारे पास कूपन्स का ऑप्शन, तो इसके ऊपर जस्ट आप क्लिक कीजिए और उसके बाद यहाँ पे हमें ऐड कूपन में जाना है। अब यहाँ पे सबसे पहले हमें जो है वो Coupon Code डालना है, जो भी हमारा लाइक जो भी टेक्स्ट होगा या जो भी नंबर हम डालना चाहते हैं, जो भी चीज़, कूपन का नाम बेसिकली क्या होगा। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे डाल देता हूँ ऑफ टेन, है ना, लाइक टेन परसेंट ऑफ के लिए। अगर उसका कुछ डिस्क्रिप्शन आपको डालना है तो वो चीज़ आप डाल दीजिए। अब यहाँ पे ये है हमारे पास जनरल में सबसे इंपॉर्टेंट डिस्काउंट टाइप, आप किस तरीके से डिस्काउंट जो है वो देना चाहते हैं। परसेंटेज डिस्काउंट होगा, मतलब कितना परसेंट डिस्काउंट होगा वो चीज़ आपको यहाँ पे डालना है, या फिर फिक्स्ड कार्ड डिस्काउंट है वो चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं, या फिर जो है फिक्स्ड प्रोडक्ट डिस्काउंट है प्रोडक्ट बेस पे, या फिर कार्ट बेस पे, या फिर ओवरऑल परसेंटेज बेस पे। तो नॉर्मली जो है वो हम लोग परसेंटेज बेस यूज़ करते हैं, लाइक टेन परसेंट है तो सिंपल यहाँ पे हम चूज करेंगे परसेंटेज डिस्काउंट, और ये ओवरऑल टेन परसेंट जो है जो भी कार्ट अमाउंट होगा चेकआउट पेज के ऊपर उसमें जो है वो टेन परसेंट यहाँ पे माइनस हो जाएगा। अब यहाँ पे इसको हम मार्क कर सकते हैं अलाउ फ्री शिपिंग, जैसे हम लोगों ने जो है वो शिपिंग में देखा था कि हम कूपन्स वगैरह का भी यूज़ कर सकते हैं। वहाँ पे हमारे पास ऑप्शन था कि अगर हम फ्री शिपिंग दे रहे हैं तो उसमें क्या कंडीशन होगा, मिनिमम अमाउंट, तो वहाँ पे हमारे पास जो है कूपन का भी ऑप्शन था। तो सेम वे में हम यहाँ से जो है इनेबल कर सकते हैं कि ओके अगर ये कूपन कोई अप्लाई करता है तो उसको फ्री शिपिंग जो है वो मिल जाएगा। साथ ही यहाँ पे हम इस कूपन का एक्सपायरी डेट जो है वो सेटअप कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास है यूजेज रिस्ट्रिक्शन। आप यहाँ पे मिनिमम और मैक्सिमम ऑर्डर जो है वो सेटअप कर सकते हैं कि मिनिमम इतने रुपए का परचेस करेगा तभी जो है ये कूपन अप्लाई होगा, और मैक्सिमम उसी हिसाब से जो है वो चेक कर सकते हैं। साथ ही यहाँ पे हमारे पास है इंडिविजुअल यूज़ ओनली, तो इस कूपन को अकेला सिर्फ यूज़ किया जा सकता है या फिर मल्टीपल कूपन के कॉम्बिनेशन में भी यूज़ किया जा सकता है। तो बेस्ट ये होगा कि आप इस ऑप्शन को मार्क कर दें। साथ ही अगर कोई सेल्स आइटम है और उस पर आप ये कूपन अप्लाई नहीं करना चाहते हैं तो यहाँ से इस ऑप्शन को आप मार्क कर सकते हैं। फिर यहाँ पे आप चाहें तो प्रोडक्ट बेस भी डाल सकते हैं कि सिर्फ और सिर्फ इस प्रोडक्ट के ऊपर जो है ये चीज़ अप्लाई होगा, तो यहाँ पे आप प्रोडक्ट ऐड कर सकते हैं। या फिर किसी प्रोडक्ट को अगर आपको एक्सक्लूड करना है कि नहीं इस प्रोडक्ट में ये कूपन अप्लाई नहीं होगा तो यहाँ से आप एक्सक्लूड कर सकते हैं। सेम प्रोडक्ट कैटेगरी आप जो है वो यहाँ पे कर सकते हैं, या फिर आप किसी स्पेसिफिक ईमेल के लिए जो है ये कूपन्स अप्लाई कर सकते हैं। यूजेज लिमिट यहाँ पे आप अनलिमिटेड सेट कर सकते हैं, क्योंकि जितनी बार चाहे उतनी बार जो है वो इस कूपन को यूज़ किया जा सकता है। मतलब ये ओवरऑल कूपन की बात हो रही है। अगर आप जो है वो कार्ट में कितने आइटम है उसके बेस पे कुछ यहाँ पे अगर लिमिट लगाना चाहते हैं तो वो लगा सकते हैं, और पर यूज़र यहाँ पे जो है वो लिमिट लगा सकते हैं कि एक यूज़र इस कूपन को कितनी बार जो है वो यूज़ कर सकता है। तो आप जो है वो नॉर्मली अनलिमिटेड टाइम जो है वो डाल सकते हैं नॉर्मल केस में, या फिर अगर पर यूज़र के हिसाब से आप लिमिट लगाना चाहते हैं तो आप ये लिमिट लगा दीजिए और ये लिमिट भी आप जो है वो लगा सकते हैं। तो ये है हमारा सिंपल कूपन। तो यहाँ पे मैंने डाल दिया टेन परसेंट, या फिर चलो फिफ्टी परसेंट में कर देता हूँ यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल फिफ्टी परसेंट है ना, और इसका नाम भी मैं डाल देता हूँ फिफ्टी परसेंट। तो अब क्या होगा, सिंपल सबसे पहले आप जो है इसको पब्लिश कर दीजिए और उसके बाद पब्लिश, और उसके बाद हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे इस प्रोडक्ट को हम ऐड टू कार्ट करते हैं, ऐड टू कार्ट, और चेकआउट के ऊपर आ जाते हैं। और यहाँ पर आने के बाद जो है यहाँ पे देख लीजिए ये हमारे पास सौ रुपये हैं। प्रोसीड टू चेकआउट, और चेकआउट पेज के ऊपर हमारे पास ऑप्शन है ये कूपन का, और कूपन में हम डाल देंगे ऑफ टेन। हम इस पेज को और अच्छे से आगे जो है वो कस्टमाइज करेंगे। ऑफ टेन नहीं, ऑफ फिफ्टी था हमारा कूपन, फिफ्टी। और आप देख पा रहे होंगे यहाँ पे कि प्राइस जो है वो अब फिफ्टी जो है वो आ गया है, फिफ्टी रुपीज़ जो है वो यहाँ से हट गया है, ऑफ हो गया, और ये कूपन जो है ये अप्लाई हो गया है। तो इस तरीके से आप जो है वो कूपन का सेटअप जो है वो कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं मेन्यू को कि मेन्यू जो है वो यहाँ पे किस तरीके से वर्क करता है। यहाँ पे अगर आप देखें, ओके, यहाँ पे ये साइट ओपन, यहाँ पे जो है मेन्यू शो कर रहा है। मेन्यू में सबसे पहले हमारा है blog, cart, checkout, my account, sample, shop. तो ये चीज़ हम किस तरीके से सेटअप करेंगे, तो मेन्यू का ऑप्शन आपको जो है अपीयरेंस के अंदर मिल जाता है, मेन्यू और विजिट्स का ऑप्शन मिल जाता है। विजिट्स के बारे में भी बात करेंगे तो मेन्यूज़ में अगर आप आते हैं तो यहाँ पे आपको सारे मेन्यू मिल जाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले जो है वो आपको मेन्यू क्रिएट करना है, तो यहाँ पे अभी कोई भी मेन्यू बेसिकली नहीं है, यहाँ पे ये थीम के अकॉर्डिंग जो है वो आ गया है। तो यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हम एक मेन्यू क्रिएट करेंगे, main menu, main menu, okay, और इसको हम यहाँ से क्रिएट कर देंगे, क्रिएट मेन्यू। अब इस मेन्यू में क्या-क्या आइटम होगा वो चीज़ जो है वो हम यहाँ पे डालेंगे। तो यहाँ पे ये है हमारे पास ऐड मेन्यू आइटम, इसमें हमारे पास पेज है, पोस्ट है, हम पोस्ट को ऐड कर सकते हैं, या फिर कस्टम लिंक डाल सकते हैं, या फिर हम कैटेगरी जो है वो ऐड कर सकते हैं, या फिर WooCommerce एंड पॉइंट, जैसे कि ये सारी चीज़ें। एंड पॉइंट मतलब WooCommerce से रिलेटेड जो पेज होते हैं कि ऑर्डर पेज है, डाउनलोड, एड्रेस, जो हमारा माई अकाउंट के अंदर जो पेज शो करता है वो चीज़ है यहाँ पे। तो चलिए मैं यहाँ पे जो है कुछ पेज ऐड कर देता हूँ। व्यू ऑल में आ जाते हैं और शॉप पेज, ब्लॉग पेज और माई अकाउंट पेज, ये तीन पेज मैं ऐड करता हूँ। ये तीनों को मैंने सेलेक्ट किया, मार्क किया और उसके बाद ऐड टू मेन्यू। अब यहाँ पे क्या है आप देख लीजिए, यहाँ पे हमारे पास सबसे पहला है शॉप पेज, दूसरा है ब्लॉग पेज और तीसरा है माई अकाउंट पेज। आप इसको चाहे तो एक्सपैंड भी कर सकते हैं और यहाँ से नाम इसका चेंज कर सकते हैं और यहाँ पे अगर अलग अलग प्लगइन्स इंस्टॉल होगा इसमें तो और भी अलग अलग ऑप्शंस यहाँ पे जो है वो ऐड हो जाएंगे। तो ये तीन मेन्यू जो है वो हमने यहाँ पे ऐड कर दिया है, जो कि हमारा है मेन मेन्यू। अब यहाँ पे हम इसको सेव कर देंगे। सेव कर दिया हमने। अब यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है मैनेज लोकेशन का। अभी तक हम लोग एडिट मेन्यू में थे, यहाँ पे है मैनेज लोकेशन का। अब ये जो लोकेशन है ना, ये डिपेंड करता है थीम के ऊपर कि कौन सा थीम आप यूज कर रहे हैं। तो जो भी मेन्यू आपने क्रिएट किया है वो आप उस जगह पे लगा सकते हैं। जैसे इस थीम के हिसाब से, ये जो थीम हम लोग यूज कर रहे हैं द स्टोर, इसके हिसाब से हमारे पास टोटल चार जगह है जहां पे हम मेन्यू का यूज कर सकते हैं। हेडर, अबव मेन्यू, मतलब हेडर के जस्ट ऊपर वाला जो पोर्शन होगा उसमें हम यूज कर सकते हैं, या फिर मेन मेन्यू यहाँ से हम सेलेक्ट कर सकते हैं। मेन एरिया, वो हमें देखना पड़ेगा कि कौन सा मेन एरिया है, कौन सा हमारा फुटर एरिया। फुटर मेन्यू, यहाँ पे फुटर वाला जो सेक्शन है उसमें हम यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, मैं ना सभी में जो है ना सेम मेन्यू सेलेक्ट कर लेता हूँ। आपको ये चीज़ नहीं करना है। और देख लेते हैं थीम के हिसाब से कि कहाँ पे जो है ये शो कर रहा है। मैं यहाँ पे इसको रीलोड करता हूँ और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे ये जो है ये हमारा मेन्यू अपडेट हो चुका है, है ना। तो ये हमारे पास शॉप, ब्लॉग, अकाउंट, तो ये हमारा मेन मेन्यू हो जाएगा। और अभी जो है वो यहाँ पे ये चीज़ शो नहीं कर रहा है, विजिट्स वगैरह। अभी हम इसको और अच्छे से जो है वो कस्टमाइज करेंगे। तो ये मेन मेन्यू में यहाँ पे शो करने लगा। अब यहाँ पे अगर एडिट मेन्यू में आते हैं तो यहाँ पे और भी कुछ ऑप्शन है। आप क्या कर सकते हैं, सब मेन्यू क्रिएट कर सकते हैं। जैसे कि शॉप के अंदर आप कैटेगरी डाल सकते हैं, है ना। फॉर एग्जाम्पल ओके, यहाँ पे आ, या फिर हम माई अकाउंट के अंदर जो है वो कैटेगरी डाल सकते हैं। तो ये हमारा माई अकाउंट है। माई अकाउंट में हम डाल देंगे क्या, ऑर्डर, डाउनलोड और ओके या ऑर्डर एंड डाउनलोड्स, ये दो चीज़ हमने डाल दिया। अब ये नॉर्मल तरीके से ऐड हो गया। अगर मैं यहाँ पे सेव मेन्यू करता हूँ अभी, तो ये नॉर्मल तरीके से यहाँ पे आगे की तरफ जो है वो ऐड हो जाएगा। ओके, ये आगे की तरफ। लेकिन मुझे ये दो चीज़ माई अकाउंट के अंदर चाहिए, माई अकाउंट के नीचे चाहिए। तो हम क्या करेंगे, उसके लिए सिंपल आपको क्या करना है, थोड़ा सा आगे की तरफ खिसका देना है। अब ये जो ऑर्डर है इस माई अकाउंट के अंदर आ गया और इसको भी सेम कर देंगे। हम सेम आगे की तरफ भी बढ़ सकते हैं, है ना। इसके अंदर ये हो गया, इसके अंदर ये हो गया, इसके अंदर ये हो गया। तो इस तरीके से आप जो है वो मेन्यू, सब मेन्यू जो है वो क्रिएट कर सकते हैं। तो अब हमारा क्या होगा इस तरीके से कि माई अकाउंट के अंदर दो मेन्यू हमारा जो है वो यहाँ पे होगा। सेव मैं कर देता हूँ यहाँ पे सेव, और अब आप देख पाएंगे कि यहाँ पे माई अकाउंट के अंदर अब दो सब मेन्यू है, ऑर्डर और डाउनलोड्स। तो इस तरीके से आप जो है मेन्यू क्रिएट कर सकते हैं। सिंपल मेन्यू का कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ गया। अब बात करते हैं विजेट्स की।
हमारी वेबसाइट में बहुत सारा विजिट्स एरिया होता है, जैसे कि यहाँ पर भी आप देख सकते हैं add widgets, add widgets, add. तो यहाँ पे फुटर सेक्शन में टोटल हमारे पास चार विजिट्स एरिया है। ये क्या होता है अभी हम देखेंगे। यहाँ पे हमारे पास ये विजिट्स एरिया है, ये वाला side bar, left side, right side, sorry right side और लेफ्ट साइड। तो ये हमारा विजिट्स एरिया है, यहाँ पे हम चीज़ें ऐड कर सकते हैं। कौन सी चीज़ें ऐड कर सकते हैं? हम इमेज ऐड कर सकते हैं, हम जो भी हमारे पास प्लगइन्स है या जो भी हमारे वेबसाइट में फीचर्स हमने ऐड किए हैं वो सारे हम यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। कैसे, चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे ये अपीयरेंस के अंदर हमारे पास ये है विजिट्स और ये हमारा न्यू विजिट्स का जो है वो पेज है एक तरीके से। अगर आप क्लासिक वगैरह यूज़ करेंगे तो उसमें जो है आपके पास एक सेपरेट पेज होगा। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास टोटल कितने विजिट्स हैं इस थीम के हिसाब से, ये भी डिपेंड करता है थीम के ऊपर। यहाँ पे देख लीजिए primary side bar, secondary side bar, और इस तरीके से हमारे पास लगभग मुझे लगता है कि बीस से ज़्यादा जो है वो आ, क्या बोलते हैं विजिट्स हैं। तो पहले देख लेते हैं primary side bar, secondary side bar. दो साइड बार है, एक इस साइड और एक दूसरी साइड। तो यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास क्या कंपोनेंट्स है। प्राइमरी साइड बार, यहाँ से इस पर क्लिक करके आप इसको एक्सपैंड कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास रीसेंट पोस्ट है जो कि शो कर रहा है how to create e commerce website, hello world, ये हमारा रीसेंट पोस्ट है। और उसके बाद यहाँ पे रीसेंट कमेंट है। चलिए देख लेते हैं इस साइड बार को। तो यहाँ पे ओके, ये एक्चुअली शॉप पेज है। यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं ब्लॉग पेज के ऊपर और ब्लॉग पेज के ऊपर आप यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे पास क्या है, सर्च है। सबसे पहले ये हमारा सर्च है, है ना, सर्च डाला हुआ है। ये कैटेगरी बाय डिफॉल्ट शो कर रहा है थीम के हिसाब से। यहाँ पे हमारा सबसे पहला जो है वो सर्च है और उसके बाद रीसेंट पोस्ट है, देख लीजिए ये रीसेंट पोस्ट है और उसके बाद रीसेंट कमेंट है। यहाँ पे रीसेंट कमेंट है जिसमें हमारा ये जो है ये कमेंट है, ये वाइट शो कर रहा है, यहाँ पे परफेक्टली जो है वो हमारा शो कर रहा है, किसी वजह से पता नहीं क्यों। तो यहाँ पे आप जो है वो चीज़ें ऐड कर सकते हैं। वैसे ही अगर सेकेंडरी को हम लोग देखें तो सेकेंडरी में हमारा पहला अर्काइव है और दूसरा जो है हमारे पास यहाँ पे कैटेगरी है। तो ये हमारा अर्काइव है, ये पोस्ट कैटेगरी की बात हो रही है और पोस्ट अर्काइव की जो है वो बात हो रही है। तो यहाँ पे हम चीज़ें ऐड कर सकते हैं। चलिए प्राइमरी में मैं कुछ ऐड करता हूँ, सिंपल ऐड के ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ से आप ऐड कर सकते हैं। आप चाहे तो यूट्यूब वीडियो भी लगा सकते हैं, साइड में कुछ इमेज लगाना हो आपको, पोस्टर बैनर लगाना हो फॉर एग्जाम्पल साइड में, तो आप लगा सकते हैं। यहाँ पे for example my first shop, product में हम आ जाते हैं, प्रोडक्ट वन, और यहाँ से फॉर एग्जाम्पल ये ऐड मैंने लगा दिया यहाँ पे। अब ये चीज़ हमारा साइड बार में, प्राइमरी साइड बार में जो है वो ये शो करेगा हमारा। यहाँ पे आ जाते हैं और ये देख लीजिए, मैं इसको रीलोड करता हूँ। ओके, ये हमारा जो है वो शो नहीं कर रहा है और इसकी वजह पता है क्या है, यहाँ पे रिलोड करने पे ये नहीं आ रहा है और इसकी वजह ये है कि हमारा जो यहाँ पे लाइट स्पीड वाला जो प्लगइन था ना वो काफ़ी अच्छे से वर्क कर रहा है। लाइट स्पीड जो हमने एक्टिवेट किया था शुरू में Hostinger के अंदर, वो क्या था, वो हमारे पेज का जो है वो कैच क्रिएट कर लेता है ताकि हमारी वेबसाइट फास्ट लोड हो सके। जैसे देख लीजिए मैं इसको लोड कर रहा हूँ, ये फास्ट लोड हो जा रहा है, लेकिन जब आप न्यू अपडेट करेंगे ना तो आपको इसको पर्क करना पड़ेगा, इसको क्लियर करना पड़ेगा। तो यहाँ पे ये जो हमारे पास ऑप्शन है ऑल, इसके ऊपर क्लिक करते हैं एंड आई होप कि अपडेट हो जाएगा। अब देख लीजिए ये जो इमेज है ये हमारे पास यहाँ पे शो करने लगा। तो ऐसे ही करके हम यहाँ पे कुछ भी ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए ब्राउज ऑल में अगर आप आते हैं तो जैसे हम लोग पोस्ट के अंदर चीज़ें ऐड कर सकते थे वैसे ही हम यहाँ पर भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जो भी चीज़ हमें ऐड करना हो। फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे हमें एक वीडियो ऐड करना है, हम वीडियो सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद यूट्यूब पे आ जाते हैं और, अ, कोई एक वीडियो जो है वो हम यहाँ पे डाल देते हैं यूट्यूब।
कुछ भी ऐसा रैंडम सेलेक्ट करेंगे। फॉर एग्जांपल ये हमारे पास फोर के है, कॉपी लिंक एड्रेस, और उसको हम यहाँ पे पेस्ट कर देंगे और वो वीडियो वहाँ पे हमारा एम्बेड हो जाएगा। तो ये स्पेशली आपके पास एरिया होता है, विजिट्स एरिया, जहाँ पे आप चीज़ें ऐड कर सकते हैं। सेम अगर हम शॉप की बात करें तो यहाँ पे हमारे पास क्या है, शॉप के हिसाब से ये हमारे पास WooCommerce साइड बार है। अगर हम होम पेज के ऊपर आते हैं जो कि हमारा शॉप पेज है, तो यहाँ पे हम चीज़ें ऐड कर सकते हैं। यहाँ पे हम कौन सी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, यहाँ पे हम कुछ भी जो भी हमें चाहिए वो हम ऐड कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल इमेज की ही बात करें तो हम इमेज यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, है ना। मीडिया लाइब्रेरी से सिलेक्ट कर लेते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये, ये इमेज, ओके, ये थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा। फॉर एग्जाम्पल ये सेलेक्ट कर लिया हमने। अब ये हमारे इस एरिया में जो है वो शो करेगा। तो यहाँ पे सेम हमें जो है इसको वर्क करना पड़ेगा। आप चाहें तो इस प्लगइन को टेम्पोरली जो है वो डिसेबल कर सकते हैं, जिससे you know आप जब काम ये कर लें उसके बाद जो है आप इसे इनेबल कर लीजिए। तो इस तरीके से आप जो है विजिट्स को मैनेज कर सकते हैं। तो हमारा जो ये बेसिक था या ओवरऑल हमारी वेबसाइट ऑलमोस्ट रेडी है, मतलब यहाँ पे अब हम हर एक चीज़ कर सकते हैं, कस्टमाइज कर सकते हैं। अब फाइनली हम लोग जो है वो आगे बढ़ते हैं डिज़ाइन के ऊपर कि किस तरीके से हम अपनी वेबसाइट को जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं। तो डिज़ाइन करने के लिए सबसे पहले ज़रूरी है कि आप एक परफेक्ट थीम जो है वो चूज़ करें। तो हमने कौन सा थीम चूज़ किया हुआ है, हमने चूज़ किया हुआ है द स्टोर, जो कि हंक थीम की तरफ से था। यहाँ पे हम लोग आ जाते हैं अपीयरेंस के अंदर, ये हमारे पास थीम्स, और थीम्स में आप वो सारे थीम्स आप देख सकते हैं जो आपने इंस्टॉल किया हुआ है। मैं आपको एक चीज़ और रिकमेंड करूंगा कि जो भी एक्स्ट्रा थीम हो वो आप जो है वो डिलीट कर दें, या फिर एक थीम आप रख सकते हैं डायग्नोस्ट करने के लिए अगर कुछ प्रॉब्लम आती है। समटाइम क्या होता है कि थीम्स की वजह से ही कुछ फंक्शन जो है वो आपकी वेबसाइट में वर्क नहीं कर रहे होते हैं, तो वैसे केस में आप एक थीम जो है वो रख सकते हैं जो कि बिल्कुल लेटेस्ट थीम हो वो, और उसके बाद जो है वो आप बाकी को डिलीट कर दें। तो यहाँ पे डिफ़ॉल्ट तीन ऑल डिफ़ॉल्ट तीन ऑटोमेटिकली इंस्टॉल था, डिफ़ॉल्ट तीन यहाँ पे इंस्टॉल था, तो इसमें से हम क्या करेंगे, सिर्फ 2023 जो है उसको हम रखेंगे, बाकी को हम यहाँ से डिलीट कर देंगे। तो सिंपल आप इसके ऊपर क्लिक कीजिए, यहाँ से डिलीट। आपको एक्स्ट्रा अपनी वेबसाइट में कुछ भी नहीं रखना है, है ना, फालतू की चीज़ें नहीं रखनी है। अगर उसका काम नहीं है तो उसको हटा दीजिए, डिलीट कर दीजिए। तो अब ये था हमारा थीम। अब इसे हम लोग जो है वो कस्टमाइज़ करेंगे, बिल्कुल ऐसे ही जैसा दिख रहा है ना वैसे ही हम बना लेंगे इसको। तो इसके लिए आप आ जाइए यहाँ पे टॉप स्टोर ऑप्शन है हमारे पास। अपीयरेंस के अंदर किसी किसी थीम के हिसाब से अलग से आपको जो है वो ऑप्शन मिल जाएगा, या फिर टॉप में ही गेट स्टार्टेड का ऑप्शन होता है। यहाँ पे हमारे पास इस थीम के हिसाब से यहाँ पे टॉप स्टोर ऑप्शन है, इसमें आ जाइए और यहाँ से सबसे पहले जो रिकमेंडेड प्लगइन्स है वो हम इंस्टॉल करेंगे और उसके बाद डेमो जो है वो हम इंपोर्ट करेंगे और उसके बाद उसे कस्टमाइज करेंगे। तो यहाँ पे अगर आप रिकमेंडेड प्लगइन्स के अंदर आते हैं, प्लगइन्स से हम क्या करते हैं, अपनी वेबसाइट में फीचर्स ऐड करते हैं। तो अब इस थीम के अकॉर्डिंग अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे क्या क्या प्लगइन्स को रिकमेंड किया जा रहा है। जैसे कि एक तो ये है जो कि इस थीम को ऑपरेट करने के लिए बेसिकली चाहिए। यहाँ पे हमारे पास एडवांस प्रोडक्ट सर्च है, product search, advance product search feature जो है वो ऐड हो जाएगा। कहाँ पे, हमारे टॉप में, ये जो है ना, ये आप देख सकते हैं यहाँ पे लिखा भी हुआ है।
तो इससे ये चीज़ हो जाएगा। उसके बाद जो है all in one woo cart है ना, all in one woo cart, यहाँ पे हमारे पास कार्ट का ऑप्शन बहुत ही अच्छा सा ऑप्शन आ जाएगा। अभी क्या है, हमें कार्ट पेज के ऊपर जाना पड़ता है, है ना, और उसका यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है और कहा जा रहा है कि ये प्लगइन इंस्टॉल करने के लिए। तो इस थीम के हिसाब से आपको ये सारे प्लगइन जो है वो रिकमेंड किए जा रहे हैं जो कि आपको इंस्टॉल कर लेना है। तो आपको सिंपल क्या करना है, यहाँ पे install now, install now, install now, install now. अगर आपको कोई चीज़ नहीं चाहिए, जैसे कि प्रोडक्ट कंपेयर का फीचर आप नहीं चाहते हैं, तो आप इसको मत इंस्टॉल कीजिए। यहाँ पे हमारे पास वेरिएशन स्विच है और उसके बाद जो है फॉर्म बिल्डर आप चाहें तो कर सकते हैं, लाइक इससे आप फॉर्म क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे पॉपअप बिल्डर मैं इसको छोड़ दूंगा, इसको छोड़ दूंगा और इसको भी मैं छोड़ दूंगा। WooCommerce हमारा ऑलरेडी इंस्टॉल है और ये मेगा मेन्यू बिल्डर फिलहाल इसको भी मैं छोड़ देता हूँ, या फिर इंस्टॉल कर लेते हैं। और यहाँ पे विश लिस्ट है, इसको भी मैं इंस्टॉल कर लेता हूँ। तो इससे क्या होगा विश लिस्ट से कि हमारे प्रोडक्ट पेज के ऊपर ही जो है यहाँ पे विश लिस्ट में ऐड करने का हार्ट का एक आइकॉन आ जाएगा, जिससे जो यूज़र है वो, अ, उस प्रोडक्ट को विश लिस्ट में डाल सकते हैं कि बाद में ओके बाद में हम इसको परचेस करेंगे। तो ये प्लगइन्स जो है वो आपको सारे इंस्टॉल कर लेने हैं और इंस्टॉल करने के बाद नेक्स्ट स्टेप होगा हमारा डेमो इंपोर्ट करने का। तो ये हमारा इंस्टॉल हो जाता है, उसके बाद हम आगे बढ़ते हैं। ओके, तो हमारा जो सारा प्लगइन था वो हमारा इंस्टॉल हो चुका है। अब हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे डेमो इंपोर्ट में। अब डेमो इंपोर्ट में भी यहाँ पे कुछ प्लगइन्स को रिकमेंड किया जा रहा है जो कि हमें इंस्टॉल करना है, जैसे कि ये एक प्लगइन है वन क्लिक डेमो इंपोर्टर, तो इसको हम लोग जो है वो यहाँ से इंस्टॉल कर लेंगे, इंस्टॉल नाउ। बाकी सारे प्लगइन तो हम लोगों ने ऑलरेडी जो है वो इंस्टॉल कर लिए हैं। तो ये वन क्लिक डेमो इंपोर्टर जो है वो हम इंस्टॉल कर लेते हैं और यहाँ ऑटोमेटिकली एक्टिवेट भी हो गया। अब यहाँ पे हमारे पास ये ऑप्शन आ गया, click here to import demo content. यहाँ पे इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं और डेमो कंटेंट से फ़ायदा क्या होता है कि हमारी वेबसाइट का जो डिज़ाइन है ना वो क्रिएट हो जाता है और बस हमारे पास कस्टमाइजेशन के लिए जो है, वो ऑप्शंस आ जाते हैं और उससे हम इजीली वेबसाइट को जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे देख लीजिए फ्री वर्जन में ये तीन ऑप्शन आपको मिलते हैं जो कि आप जो है वो इंपोर्ट कर सकते हैं। आप डेमो यहाँ से प्रीव्यू करके देख सकते हैं कि ये वेबसाइट जो है एग्जैक्टली बनने के बाद या ये डेटा इंपोर्ट होने के बाद कैसा दिखेगा। तो हमारी जो वेबसाइट है जब हम ये डेटा इंपोर्ट करेंगे तो हमारी वेबसाइट बिल्कुल ऐसी हो जाएगी, हम इसे ईजिली कस्टमाइज़ कर पाएंगे। वैसे यहाँ पे अगर आप देखें तो ये हमारे पास एक और है और ये हमारे पास ग्रॉसरी शॉप के लिए जो है एक डेटा है। तो यहाँ पे देख लीजिए ये ग्रॉसरी के लिए है और आप देख सकते हैं सेम थीम है बट यहाँ पे ग्रॉसरी वाला थीम जो है वो दिया गया है। कलर वगैरह आप खुद से जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। और ये हमारे पास फूड के लिए है स्पेशली, मुझे पता नहीं क्यों ब्लैक बहुत अच्छा लगता है तो हम ये भी यूज़ कर सकते हैं। वैसे मैंने जो है वो, अ, इलेक्ट्रॉनिक्स को मेन ये बनाया है तो इसलिए मैं ये वाला जो है जो हमारा था स्टोर है नॉर्मल वाला वो हम जो है वो इंपोर्ट करेंगे। तो यहाँ पे आ जाते हैं और ये हम सेलेक्ट कर लेते हैं, यहाँ पे ये हमारे पास और इम्पोर्ट डेमो, सिंपल इसके ऊपर क्लिक कीजिए। अब बस आपको जो है वो थोड़ा सा वेट करना है। यहाँ पे एक्चुअली एक और स्टेप है, ये कुछ और प्लगइन्स रिकमेंड कर रहे हैं लेकिन अभी फिलहाल हम इसे इंस्टॉल नहीं करेंगे। कंटिन्यू एंड इंपोर्ट।
अब इसमें थोड़ा सा टाइम लग सकता है, आपको बस थोड़ा इंतज़ार करना है और उसके बाद आपकी वेबसाइट एग्जैक्ट ऐसी हो जाएगी। फिर आप जो है वो उसे कस्टमाइज़ कर पाएंगे अपने हिसाब से, जो भी इमेजेस वगैरह है या जो भी डिज़ाइन वगैरह है उसे जो है वो आप चेंज कर पाएंगे। ये हम लोग थीम के डिज़ाइन की बात करें, अभी हम लोग आगे जो है एलिमेंटोर की हेल्प से भी जो है वो देखेंगे कि किस तरीके से हम खुद से जो है वो बिल्कुल स्क्रैच से अपना डिज़ाइन जो है वो बना सकते हैं, वो भी जो है वो हम लोग देखेंगे। तो यहाँ पे थोड़ा सा वेट करते हैं। ओके, एक्चुअली ये हो भी गया। तो हमारा जो इंपोर्ट है वो कंप्लीट हो चुका है और अभी हमारी वेबसाइट कुछ ऐसी दिख रही है, होम पेज है ना, my first shop dot online बिल्कुल ऐसी दिख रही है। लेकिन हम अब क्या करेंगे, यहाँ पे विजिट साइट करते हैं और बूम, हमारी वेबसाइट अब ऐसी हो चुकी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है हमारे पास सेम डोमेन है, ये हमारी पहले थी, अब ये हमारी हो चुकी है। अब यहाँ पे क्या करना है, हमें इसे कस्टमाइज़ करना है। यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें ऐड हो गई, जैसे कि माई अकाउंट, माई अकाउंट दो तीन जगह जो है वो ऐड हो गया है। तो इन सारी चीज़ों को, मेन्यू वगैरह को हमें कस्टमाइज़ करना है। मेन्यू हम लोगों ने पहले ही डिस्कस कर लिया था। यहाँ पे जो भी सारी चीज़ें हैं, ये सारी चीज़ें हमने पहले ही डिस्कस कर लिया था कि विजिट्स किस तरीके से हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं ना, ये सारी चीज़ें। तो इसके बेस पे हम जो है अब इसे कस्टमाइज़ करेंगे। अब अगर इसे हमें कस्टमाइज़ करना है तो यहाँ पे ये हमारे पास है कस्टमाइज़ का ऑप्शन, सिंपल इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए और आप देख पाएंगे कि आप सारी चीज़ों को जो है वो एक एक करके कस्टमाइज़ यहाँ पे कर सकते हैं। तो सबसे पहले WordPress डिफ़ॉल्ट में आ जाते हैं और यहाँ से जो लोगो वगैरह है वो हम चेंज कर देते हैं, क्योंकि जब हमने यहाँ पे डेटा इंपोर्ट किया है थीम का तो यहाँ पे वो सारी चीज़ें भी जो है वो ऐड हो गई है। तो यहाँ से चेंज लोगो के ऊपर क्लिक करते हैं और जो हमारा लोगो था वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं, है ना, स्किप क्रॉपिंग, और ये हमारा यहाँ पे ऐड हो गया। और उसके बाद जो है लोगो विड्थ हम यहाँ से कम बेस कर सकते हैं, लाइक थोड़ा सा छोटा करना है हम छोटा यहाँ से कर सकते हैं, है ना। और रेटिना लोगो ये सेम हमें यूज़ करना है। उसके बाद जो है ये तो हमने ऑफ कर दिया था। और उसके बाद साइट आइकॉन जो है वो हम चूज़ कर लेंगे, जो भी हमारा था वो यहाँ पे ये ऐड हो गया, है ना, site logo, and then done, publish कर देंगे हम इसको। अब आ जाएंगे, देख लेते हैं थीम बेस पे हमारे पास कस्टमाइजेशन के क्या क्या ऑप्शन है। सबसे पहले यहाँ पे अगर आप होम पेज सेटिंग्स में देखें, जो हम लोगों ने WordPress के डैशबोर्ड में सेटिंग्स में देखा था, सेम सेटिंग्स यहाँ पे आपको मिल जाती है, है ना। यहाँ पे सेटिंग्स में जो हम लोगों ने रीडिंग के अंदर देखा था कि हम यहाँ से होम पेज और ब्लॉग पेज जो है वो चेंज कर सकते हैं। मतलब यहाँ से मैं इन सारी चीज़ों को हटा देता हूँ। यहाँ से जैसे जैसे आप चीज़ें ऐड करेंगे ना, टॉप में आपकी चीज़ें बढ़ती जाएंगी, तो उसको आप सिंपल कट कर दीजिए अगर वो इन्फॉर्मेशन आपको नहीं चाहिए तो। तो यहाँ पे जो हमने सेट किया था कि हमारा स्टैटिक पेज होगा और होम पेज में कौन सा पेज होगा और ब्लॉग पेज में कौन सा पेज होगा, वो चीज़ हम यहाँ पे भी कर सकते हैं। तो सेम चीज़ यहाँ पे हमारा सिलेक्टेड है और होम पेज एक्चुअली एक न्यू पेज जो है वो क्रिएट हुआ है जब हमने इंपोर्ट किया है तो, और वो चीज़ यहाँ पे सिलेक्ट हो गया है। तो ये हो गया हमारे पास। अगर कुछ एडिशनल सी एस एस वगैरह डिज़ाइनिंग के लिए करना है तो वो चीज़ आप यहाँ पे डाल सकते हैं। एक्चुअली इसके बारे में हो सकता है तो आगे मैं वीडियो बनाऊंगा, क्योंकि ये काफ़ी इंटरेस्टिंग चीज़ है एडिशनल सी एस एस, जिससे आप जो है और बेहतर तरीके से अपनी वेबसाइट को बना सकते हैं।
अब आ जाइए, आ जाते हैं यहाँ पे हमारे पास ये layout का ऑप्शन है, है ना। ये कुछ प्रो फीचर्स हैं जो कि आप अगर इस थीम को परचेस करेंगे तो ही यूज़ कर सकते हैं। हम आ जाते हैं लेआउट्स में। लेआउट्स में सबसे पहले हमारे पास है हेडर। हेडर ये वाला जो सेक्शन होता है ना, इसको हम लोग हेडर बोलते हैं और इसे हम यहाँ से जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो अबव हेडर ये वाला जो सेक्शन है ये हेडर है और ये अबव हेडर है, है ना। इसको टॉप मेन्यू भी बोलते हैं या फिर सिंपल टॉप भी बोलते हैं। तो यहाँ पे हम इसको जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। सबसे पहले ये है कि अगर आप मोबाइल के अंदर इस चीज़ को डिसेबल करना चाहते हैं तो आप यहाँ से डिसेबल कर सकते हैं। अभी अगर आप मोबाइल में देखें तो हमारा जो ये है वेबसाइट है कुछ ऐसा दिख रहा है। अगर मैं इंस्पेक्ट में जाता हूँ यहाँ पे और ये तो ये हमारी वेबसाइट जो है कुछ ऐसी दिख रही है अभी वेबसाइट में। तो आप चाहें तो इस पोर्शन को आप जो है वो हटा सकते हैं मोबाइल में, जो कि मेरे हिसाब से बेहतर होगा। तो यहाँ पे मैं इसको पब्लिश कर देता हूँ और अगर मोबाइल व्यू में देखें तो अब वो वाला जो पोर्शन है वो हमारा नहीं दिखेगा। अब ज़्यादा बेहतर तरीके से जो है वो हमारी वेबसाइट दिख रही है। हम इसको जो है वो और छोटा कर सकते हैं लोगो वगैरह को। उसके बाद जो है यहाँ पे हमारे पास layout से रिलेटेड ऑप्शन है। तो ये जो लॉक का साइन है ये प्रो फीचर के लिए है, लेकिन ये दो ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे सिंपल मैं क्या करूँगा, इसके layout में इसको डिसेबल मैं कर दूंगा, मुझे ये चाहिए ही नहीं है ना, तो इसको मैं हटा दूंगा। ऊपर वाला पोर्शन मुझे नहीं चाहिए सोशल मीडिया और ये वो, आप चाहें तो रख सकते हैं ना, यूज़ कर सकते हैं जो भी आपको चाहिए इस तरीके से। मैं ये फ़िलहाल नहीं चाहूँगा क्योंकि मैं डायरेक्टली चाहता हूँ कि ओके मेरा जो मेन मेन्यू हो वो टॉप में जो है इस तरीके से दिखे। उसके बाद सिंपल जो भी चेंज आपको करना है पब्लिश आप जो है वो कर दीजिए। अगर आपको कस्टमाइज़ करना है तो आप कर सकते हैं कि ओके फिर जो है वो टेक्स्ट होगा यहाँ पे, टेक्स्ट के बाद या फिर आप मेन्यू ऐड कर सकते हैं। मेन्यू में हमारा कौन सा मेन्यू है, गो टू मेन्यू में अगर यहाँ पर हम क्लिक करते हैं तो हम यहाँ से आकर के मेन्यू जो है वो सिलेक्ट कर सकते हैं क्योंकि कौन सा मेन्यू और लोकेशन यहाँ से आप देख सकते हैं। तो हेडर अबव में आप मेन मेन्यू जो हमने क्रिएट किया था वो आप डाल सकते हैं, है ना। तो यहाँ पर भी सेम चीज़ आपको मिल जाता है और यही सारी चीज़ें वहाँ पर भी थी, अब अच्छे से जो है वो आप देख पाएंगे। तो अगर आपको यहाँ पे ऐड करना है कलर वगैरह हमें जो है वो थोड़ा सा यहाँ पे मॉडिफाई करना पड़ेगा। तो अगर आप करना चाहते हैं तो आप यहाँ पे कर सकते हैं। layout में आ जाते हैं फिर से और अबव हेडर में मैं इसको डिसेबल कर देता हूँ और उसके बाद मेन हेडर है हमारे पास, तो यहाँ पे मेन हेडर का स्टाइल भी मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है। यहाँ पे वैसे हमारे पास ऑप्शन नहीं है, यहाँ पे ये जो तीन ऑप्शन है ये प्रीमियम है, बट या ठीक है। हम चाहें तो यहाँ पे इसको अलाइन कर सकते हैं सेंटर में और ये कुछ इस तरीके से आ जाएगा सेंटर अलाइन, है ना। जो भी हमारा यहाँ पे मेन्यू वगैरह है, अभी मेन्यू को हमें कस्टमाइज़ करना पड़ेगा क्योंकि यहाँ पे एक ही चीज़ बार बार शो कर रही है जो कि अच्छा नहीं लग रहा है। ओके, तो यहाँ पे ये सारी चीज़ें सेंटर हो गई, या फिर हम लेफ्ट कर सकते हैं, है ना, लेफ्ट अलाइन राइट अलाइन हम कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास है राइट कॉलम। बेसिकली आपको हर चीज़ में अलग अलग ऑप्शन मिल जाएंगे। जैसे राइट कॉलम है तो अब यहाँ पे आप क्या डालना चाहते हैं, आप कोई बटन डालना चाहते हैं तो उसके लिए प्रो चाहिए। कॉल टू है, कॉल टू एक्शन, तो यहाँ पे ये नंबर दिया गया है, उसको जो है आप यहाँ से कस्टमाइज़ कर सकते हैं। कॉल टू और नंबर जो टेक्स्ट आपको डालना है वो आप डाल सकते हैं। And then sticky header, sticky header क्या होता है कि अभी जैसे अगर आप देखें तो यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, मैं ना इसको रिलोड कर लेता हूँ। अब यहाँ पे अगर मैं ऊपर जा रहा हूँ ना तो ये देखिए तब भी हमारा जो हेडर है वो शो कर रहा है। यहाँ पे हमें लोगो भी चेंज करना पड़ेगा, ब्लैक वेरिएशन लगाना पड़ेगा स्टिकी हेडर के लिए। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो ये हेडर जो है वो शो कर रहा है टॉप में। तो अगर आपको ये चाहिए तो आप कर सकते हैं, वरना मैं इसको डिसेबल कर दूंगा, है ना। मुझे ये नहीं चाहिए स्क्रॉल करने के ऊपर।
इस तरीके से आप देख लीजिए। ओके, यहाँ पे इसको हम पग ऑल कर देते हैं। ओके, पहले पब्लिश करना पड़ेगा हमें, सॉरी। तो अब जो है वो मेन्यू हमारा नहीं आएगा नीचे। तो इस तरीके से आपके पास जो है वो बहुत सारे ऑप्शन हैं जिसे आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। ब्लॉग पेज की बात करें तो ब्लॉग पेज को जो है वो आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जैसे कि हम ब्लॉग पेज के ऊपर आ जाते हैं, यहाँ पे हमारे सारे आर्टिकल्स हैं। अब उससे रिलेटेड जो है वो आपको सेटअप मिल जाएगा कि फुल कंटेंट अगर आपको शो करना है ब्लॉग पेज के ऊपर तो आप यहाँ पे फुल कंटेंट जो है वो शो कर सकते हैं। मतलब एक कंटेंट जब पूरी तरीके से ख़त्म हो जाएगा उसके बाद जो है दूसरा कंटेंट ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाएगा। तो यहाँ पे एक आर्टिकल हमारा ख़त्म हो रहा है, दूसरा आर्टिकल है और ये हमारा तीसरा आर्टिकल है, और इस तरीके से यहाँ पे कंटेंट आ गया। या फिर आप सिंपल जो है दूसरा ऑप्शन ये है कि यहाँ पे आप जो है एक्सर्प्ट शो कर सकते हैं। तो इसमें क्या होगा, यहाँ पे देख लीजिए ये शॉर्ट डिस्क्रिप्शन है और इसके ऊपर कोई क्लिक करेगा तो फुल आर्टिकल जो है वो खुल जाएगा। अब उसका लेंथ क्या होगा, रीड मोर का बटन होगा हमारे पास, ये सारी चीज़ें आपको जो है वो यहाँ पे सेटिंग्स कर लेनी है। तो ब्लॉग सेटिंग्स है। फुटर की बात करें तो यहाँ पे देख लीजिए हमारे पास अबव फुटर है, ये वाला हमारे पास अबव फुटर का ऑप्शन है, तो इसमें भी हम मेन्यू डिसाइड कर सकते हैं, या फिर हमें layout डिसाइड करना हो वो चीज़ हम layout डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ पे अभी सिंगल है, है ना, यहाँ पे डबल अगर हमें करना हो तो डबल हम कर सकते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए एक चीज़ यहाँ पे आ गया, मतलब दो विजिट्स एरिया जो है वो आ गया यहाँ पे और एक ये आ गया। या फिर अगर हमें ये चीज़ नहीं चाहिए तो हम नहीं करेंगे, लाइक इसको ऑफ कर देंगे। और फिर यहाँ पे अगर विजिट्स फुटर अगर हम लोग देखें तो यहाँ पे टोटल हमारे पास चार जो है वो ये है, एक ये है, एक ये है। और यहाँ पे एक चीज़ और अगर आप नोटिस करेंगे तो यहाँ पे ये पेन का आइकॉन है, इसका मतलब ये है कि इसके ऊपर क्लिक करके आप इसे एडिट कर सकते हैं या फिर डायरेक्टली उस विजिट्स के एडिट सेक्शन में जो है वो जा सकते हैं। आप देख लीजिए यहाँ पे हमने क्लिक किया और हम लोग आ चुके हैं यहाँ पे प्राइमरी साइड बार। ये हो गया हमारा प्राइमरी साइड बार, चूंकि हम लोग अभी ब्लॉग के सेक्शन में हैं। अगर हम यहीं पे शॉप में आ जाते हैं, फॉर एग्जांपल शॉप में आ जाते हैं, तो यहाँ पे अब देख लीजिए हमारे पास ये है, तो यहाँ से हम कहाँ पे आ सकते हैं, हमारे पास ये है WooCommerce साइड बार। तो यहाँ से आप डायरेक्टली उस विजिट्स के इसमें जो है वो जा सकते हैं। आप देख लीजिए ये हमारे पास आ गया एडिट का ऑप्शन जो हमने पेज में जिस तरीके से देखा था सेम वे में, तो आप यहाँ पे इसको कस्टमाइज़ कर सकते हैं, जिस पे भी आप क्लिक करेंगे उसको जो है वो आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो ये है layout फुटर, उसके बाद जो है साइड बार आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं, एक्टिव बोथ साइड बार। अब यहाँ पे एक चीज़ और है, वो ये है कि आप अगर चाहते हैं कि नहीं साइड बार, दोनों साइड बार ना शो करें तो आप डिसेबल कर सकते हैं। डिसेबल लेफ्ट, लेफ्ट साइड वाला जो साइड बार है वो हमारा हट गया, या फिर डिसेबल राइट, राइट साइड जो है वो हमारा हट जाएगा और लेफ्ट साइड जो है वो हमारा शो करेगा। तो आपको अपने डिज़ाइन के हिसाब से जो है इसको कस्टमाइज़ कर लेना है। और मुझे लग रहा है कि ये कहीं ना कहीं एक बेहतर डिज़ाइन जो है वो लग रहा है। अगर हम यहाँ पे होम पेज के ऊपर आते हैं तो यहाँ पर भी जो है वो आप देख सकते हैं, एक्चुअली ये होम पेज ही था। यहाँ से कुछ चीज़ें हमें रिमूव करनी पड़ेंगी, जैसे कि होम पेज के ऊपर हम कभी भी नहीं चाहेंगे। यहाँ पे कैटेगरी तो सही शो कर रहा है हमारे प्रोडक्ट्स वगैरह का, है ना, और यहाँ पे सर्च भी सही सही शो कर रहा है, लेकिन हम यहाँ पे रीसेंट पोस्ट और रीसेंट कमेंट नहीं चाहते हैं। तो हम सिंपल क्या करेंगे, यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पे हम लोग आ चुके हैं रीसेंट में, और यहाँ से इसको जो है इस वाले विजिट को हम डिलीट कर देंगे। रिसेंट कमेंट है यहाँ से हम रिमूव रिमूव लेटेस्ट कमेंट मुझे नहीं चाहिए और रीसेंट कमेंट मुझे नहीं चाहिए, तो हम यहाँ से इसको रिमूव कर देंगे, रिमूव हेडिंग, है ना। ये एक्चुअली एरिया जो है एक रह गया, इसको रिमूव ग्रुप और रीसेंट है ये हमारे पास, इसको भी हम यहाँ से हटा देंगे, रिमूव हेडिंग और रिमूव कंटेंट, ठीक है। अब हमारा सही है, इसको भी हम यहाँ से हटा देंगे। तो इस तरीके से आप जो है कस्टमाइज़ यहाँ पे कर सकते हैं, है ना। तो आपको यहाँ पे पब्लिश कर देना है जो भी आपको सेव करना है। तो layout में आपको जो है वो साइड बार मिल जाता है, फिर मूव टू टॉप का जो यहाँ पे हमारे पास बटन आता है ये है, इसको आप जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं और उसका क्या कलर होगा वो आप जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। साथ ही हम लोग आते हैं यहाँ पे फ्रंट पेज पे, तो फ्रंट पेज पे टॉप साइड है, फिर हमारे पास ये टॉप साइड वाला जो एरिया है वो हो गया, है ना, ये, ये एरिया हो गया। डिसेबल दिस सेक्शन, आप जो है चाहे तो इस सेक्शन को डिसेबल कर सकते हैं। तो जो हमारा यहाँ पे टॉप इमेज शो कर रहा था वो हमारा यहाँ से डिसेबल हो गया, है ना। और इस इमेज को आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे हमारे पास है स्लाइड कंटेंट, तो दो कंटेंट यहाँ पे जो है वो शो कर रहा है। आप यहाँ पे चाहे तो अपना कुछ डाल सकते हैं, है ना। यहाँ पे लिंक एक्चुअली डाला गया है, हम चाहें तो अपना स्लाइड जो है वो डाल सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ये था, और दूसरा इमेज हम डाल देंगे यहाँ पे, जो भी टाइटल आपको डालना है वो आप डाल दीजिए। और दूसरे स्लाइड में आते हैं और यहाँ पे इमेज हम अपना दूसरा लगा लेते हैं, फॉर एग्जांपल ये वाला या फिर ये वाला, इस तरीके से बैनर वाला जो इमेज था हमारा, या फिर हम और ऐड कर सकते हैं, इसको हम मिनिमाइज कर देते हैं। यहाँ पे आप लिंक आप डाल सकते हैं एग्जैक्ट उस प्रोडक्ट का, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल अगर हम शॉप में आते हैं और शॉप में फॉर एग्जाम्पल ये हमारा वॉच है, फॉर एग्जाम्पल आपको एग्जैक्ट वॉच सेलेक्ट करना है, कंट्रोल सी हमने किया और यहाँ पे कि इस इमेज के ऊपर अगर कोई क्लिक करता है तो वो आ जाएगा किस पे, फर्स्ट स्लाइड है ना, ये आ जाएगा इस लिंक पे, तो वो चीज़ हम इस तरीके से पेस्ट कर देंगे। फिर स्लाइड ये हमारे पास ये हो गया, हम चाहें तो और ऐड कर सकते हैं और भी इमेजेस। तो फॉर एग्जांपल ओके, जो हमारे पास पोस्टर वाला था उसी को हम यूज़ करेंगे, यही दो था बस आई थिंक, ये दो, ओके चलो ये यूज़ कर लेते हैं। और उसके बाद जो है आपको पब्लिश कर देना है और चेंजेस जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि अब हमारे पास टोटल तीन स्लाइड जो है वो आ गया। इसमें और भी सेटिंग्स जो है वो हम कर सकते हैं, जैसे कि स्लाइड स्पीड क्या होगी, कितनी देर में जो है वो ये चेंज होगा। तो यहाँ पे हमारे पास है ये ऑप्शन। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास रिबन है, ये जो रिबन शो कर रहा है। अब यहाँ पे होम पेज के ऊपर जो भी चीज़ें हैं उन सभी का एक अलग-अलग सेक्शन है। जैसे कि सबसे लास्ट में हमारे पास ब्रांड है, तो ब्रांड में आ जाइए और आप ब्रांड का इमेज जो है वो आप यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं, उसकी लिंक अपलोड कर सकते हैं, क्योंकि अगर आपको इस ब्रांड का चाहिए तो ये इसके ऊपर क्लिक कीजिए और इस तरीके से आप पूरे के पूरे सेक्शन को, पूरे के पूरे होम पेज को जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, जैसे कि हमारे पास बैनर है तो ये वाला बैनर है, इस तरह का बैनर आप खुद से डिज़ाइन कर सकते हैं। कैनवा वगैरह से काफ़ी ईजी वे में जो है वो ये चीज़ आप डिज़ाइन कर सकते हैं।
तो यहाँ पे ये हो गया हमारा front page. Total colour and background, background जो है वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, लाइक कलर थीम आप अपने हिसाब से चूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे जो लोगों का कलर है और ये है वो सारी चीज़ें बिल्कुल वैसी ही हैं। यहाँ पे लिंक का कलर जो है वो आप चेंज कर सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल ये। तो अब क्या है कि अब यहाँ पे परफेक्टली हमारा जो प्रॉब्लम आ रहा था आ, कुछ लिंक के ऊपर जब हम ये कर रहे थे तो वो दिख नहीं रहा था, तो वो चीज़ आप यहाँ से कर सकते हैं। उसके बाद लिंक ओवर ये भी आप चेंज कर सकते हैं कि फॉर एग्जाम्पल ब्लैक दिखे, बट अगर ब्लैक एरिया में होगा तो दिक्कत होगा। तो उस हिसाब से आपको यहाँ पे सारी चीज़ों का कलर डिसाइड कर लेना है कि बैकग्राउंड कलर क्या होगा, टेक्स्ट का कलर क्या होगा, टाइटल का कलर क्या होगा, और उस हिसाब से आप सारी चीज़ें आप ये कर सकते हैं। अगर आपको बैकग्राउंड में कुछ इमेज सेट करना है तो वो भी चीज़ जो है वो आप यहाँ पे सेटअप कर सकते हैं। हेडर से रिलेटेड स्पेशली हमारे पास यहाँ पे कलर है। फॉर एग्जांपल मैं ये चाहता हूँ कि हेडर का कलर जो है वो ब्लैक हो इस तरीके से, तो ये ब्लैक हो गया हमारा। या फिर हम थीम के अकॉर्डिंग भी रख सकते हैं। यहाँ पे टेक्स्ट का कलर उसमें जो है वो वाइट होगा। अगर अबव हेडर की बात करें तो अबव हेडर तो हमने हटा दिया है, तो वो चीज़ यहाँ पे जो है वो नहीं शो करा। फाइनली हम लोग जो है इसको पब्लिश कर देंगे और देख लेते हैं और भी यहाँ पे दूसरे क्या क्या ऑप्शन है। तो यहाँ पे हमारे पास प्रीलोड है। अब प्रीलोड क्या है कि जैसे मैं यहाँ पे इसके ऊपर क्लिक करता हूँ तो ये है ना, ये जो प्रीलोड आ रहा है टॉप स्टोर, इसको भी हम चाहें तो चेंज कर सकते हैं और अपना कुछ लगा सकते हैं। यहाँ पे हम चाहें तो अपना लोगो जो है वो लगा सकते हैं प्रीलोड में, पब्लिश कर देंगे और अब क्या शो करेगा, अब ये हमारा लोगो जो है वो शो करेगा। वैसे मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप इसे डिसेबल कर दें, क्योंकि क्या होता है अगर आपकी वेबसाइट थोड़ी स्लो होगी ना तो बहुत देर तक सिर्फ वो लोगो जो है वो शो करता रहेगा, क्योंकि समटाइम क्या होता है पेज के ऊपर जो है वो बहुत सारे इमेजेस वगैरह होते हैं या फिर बहुत सारे बाहर के एलिमेंट्स होते हैं, तो उस पेज को लोड होने में टाइम लगता है। तो जब तक पेज पूरी तरीके से लोड नहीं हो जाएगा बैकग्राउंड में तब तक वो जो है आपका शो करता रहेगा। तो मैं रिकमेंड करूँगा कि आप इसे डिसेबल कर दें, है ना, इसको अनमार्क कर दें सिंपल। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास है सोशल आइकॉन, तो जो सोशल आइकॉन वगैरह टॉप में था उसको आप यहाँ से जो है वो ये कर सकते हैं और उसका जो उसमें जो उसका जो लिंक है वो यहाँ पे आप डाल सकते हैं, है ना। ये हैश नॉर्मली लिंक के लिए जो है वो दिया जाता है कि अगर आपको कुछ लिंक नहीं शो करना है तो सिंपल ये डाल दीजिए, तो आप यहाँ पे अपनी लिंक जो है वो डाल सकते हैं। यहाँ पे मेन्यू का ऑप्शन है, तो सेम वही सारी चीज़ें हैं जो कि हमारे पास यहाँ पे मेन्यू में था, जो हम लोगों ने मेन्यू में देखा था। तो यहाँ पे अगर आप देखें तो हमारे पास अब क्या है, टोटल जो है वो यहाँ पे देख लीजिए ऑटोमेटिकली जो है वो हमने सिर्फ एक मेन्यू क्रिएट किया था, वो था हमारा मेन मेन्यू जो कि हमने ऐड किया हुआ है। लेकिन यहाँ पे अब बहुत सारे मेन्यू जो है वो ऑटोमेटिकली क्रिएट हो गए और ये किसके जरिए क्रिएट हुआ है वो भी यहाँ पे शो कर रहा है। मैनेज लोकेशन में अगर आप आते हैं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमारे पास वही चार ये है और, और यहाँ पे आप जो है वो लोकेशन वगैरह देख सकते हैं। तो हमारे पास चार लोकेशन है और ये मेन मेन्यू हमने क्रिएट किया था। अब यहाँ पे अगर आप देखें, अगर हम लोग अपने होम पेज के ऊपर देखें तो यहाँ पे हमारे पास ये काफ़ी सारी चीज़ें जो है वो शो कर रही हैं। इनको जो है वो हमें हटाना है, तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम आ जाते हैं एडिट मेन्यू में, यहाँ से हम अपना मेन मेन्यू जो है जो हमने क्रिएट किया था वो हम सेलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद जो है वो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये नीचे हमारे पास ऑप्शन है मेन्यू सेटिंग्स का। एक्चुअली ये चीज़ आपको इसके अंदर भी मिल जाएगा, लेकिन यहाँ पे ज़्यादा ईजी है। और ये जो ऑप्शन है ये आपको WordPress के अंदर मिलेगा और ये जो है ये थीम बेस्ड ऑप्शंस हैं, है ना। ये थीम के हिसाब से डिपेंड करता है कि क्या होगा, लेकिन ये जो ऑप्शन है ये आपका हर थीम में यूज़ होगा, ये कोर फीचर है WordPress का, तो इसलिए मैं इस चीज़ को जो है वो यहाँ पे बता रहा हूँ। तो अब ये हो गया हमारा मेन मेन्यू। यहाँ से हम क्या कर देंगे, हमारे पास जो, जो भी एरिया है उसके हिसाब से यहाँ पे मैं इसको मेन में शो करना चाहता हूँ। ये जो हमारा मेन्यू है ये हमारा मेन में शो करे, तो मैं यहाँ पे सेव मेन्यू कर दूंगा और अब यहाँ पे मैं इसको रीलोड करता हूँ और ये चीज़ हमारा यहाँ पे जो है वो आ गया। तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से ऐड कर सकते हैं और देख लीजिए यहाँ पे जो हमारा प्रॉब्लम था आ, लिंक शो करने का, वो भी हमारा यहाँ पे सॉल्व हो गया कि मतलब वो शो नहीं कर रहा था। तो यहाँ से आप जो है वो ऐड कर सकते हैं। अब जो भी चीज़ें आपको ऐड करनी है आपको पता है कि किस तरीके से जो है वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। जो भी हमारे पास पेजेस हैं वो सारे के सारे पेजेस यहाँ पे शो कर रहे हैं और उसे आप जो है सिंपल जैसे कि कॉन्टैक्ट अस है या फिर जो है आपका विश लिस्ट का पेज है, ये ऐड करना है, सिंपल मार्क कीजिए ऐड मेन्यू और वो चीज़ आपका ऐड हो जाएगा और आप अपडेट कर दीजिए और वो चीज़ आपका यहाँ पे अपडेट हो जाएगा। तो ये चीज़ यहाँ पे हमारा अपडेट हो गया। तो बस यही चीज़ें हैं, इस तरीके से आप कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अब यहाँ पे जब हमने इंपोर्ट किया तो एक प्रॉब्लम जो है वो मुझे देखने को मिला है, वो ये है कि यहाँ पे बहुत सारे जो पेज हैं वो क्रिएट हो गए हैं। तो हमें पेजेस में आना है और पेजेस में आने के बाद हमें सारे एक्स्ट्रा पेजेस को डिलीट कर देना। अब यहाँ पे ये जो इस तरीके से शो कर रहा है ना पोस्ट पेज कार्ट पेज, इसका मतलब है कि ये जो पेज है ये कार्ट पेज के लिए यूज़ हो रहा है, ये जो पेज है ये पोस्ट पेज के लिए यूज़ हो रहा है, ये जो पेज है ये चेकआउट पेज के लिए यूज़ हो रहा है। तो इसके अलावा जो भी अगर एक्स्ट्रा सेम नेम है तो उसको हम क्या करेंगे, यहाँ से डिलीट कर देंगे। इसको सिलेक्ट किया मैंने और इसको सिलेक्ट किया मैंने माई अकाउंट, इसको सिलेक्ट किया मैंने सैम्पल पेज रहने दे सकते हैं, शॉप पेज, इसको इसको मैंने सेलेक्ट किया और यहाँ से हम मूव टू ट्रैश कर देंगे और ट्रैश से फिर हम उसको डिलीट कर देंगे। या फिर एक बार आप चेक कर लीजिए कि आपने कहीं कुछ गलत पेज को डिलीट तो नहीं कर दिया और उसके बाद फिर आकर के यहाँ से आप रीस्टोर चाहें तो रीस्टोर कर सकते हैं या फिर उसको परमानेंटली डिलीट कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा पेजेस का ऑप्शन और थीम से रिलेटेड ऑप्शन और इस तरीके से आप जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे अब आप देख सकते हैं प्रोडक्ट पेज हमारा कुछ इस तरीके से दिख रहा है और नीचे अपसेल क्रॉस सेल वगैरह दिख रहा है। सेम वे में यहाँ पे एडिशनल इन्फॉर्मेशन है, है ना, कि ये जो है ये ब्लू और इसमें अवेलेबल है और यहाँ पे रिव्यू का भी सेक्शन है। तो कोई भी यूज़र, कोई भी यूज़र नहीं, एक्चुअली आप जो है सेटअप कर सकते हैं कि कौन यहाँ पे जो है वो रिव्यू कर सकता है, है ना। वो चीज़ आपको जो है यहाँ पे WooCommerce के अंदर WooCommerce, और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कितने सारे और प्लगइन्स जो है वो ऐड हो गए हैं जिन्हें आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। जैसे कि थीम हंक है, Y I T wish list के लिए जो है ये प्लगइन ऐड हो गया है, द मेगा मेन्यू ये हमारे पास ये ऐड हो गया है। तो यहाँ पे अब आपके पास बहुत सारी चीज़ें ऐड हो गई है और उन सारी चीज़ों को आप एक एक करके जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अगर WooCommerce में आते हैं तो सेटिंग्स में, सेटिंग्स में हमारे पास यहाँ पे प्रोडक्ट्स हैं, टैक्स है, शिपिंग है, पेमेंट है, अकाउंट एंड प्राइवेसी में एक सेटिंग्स एक्चुअली आपको देखना है, वो ये है कि यहाँ पे आपको चेकआउट सेटिंग्स जो है वो अकाउंट क्रिएशन और चेकआउट सेटिंग्स या लॉगिन सेटिंग्स जो है वो सेटअप करना है। सबसे पहले ये है कि allow customer to place order without an account, इस चीज़ को आप ऑफ कर दीजिए, है ना। यहाँ से allow customer to log in, user जो है वो चेकआउट पेज के ऊपर लॉग इन कर पाएंगे। उसके बाद जो है allow customer to create account during checkout, yes. और माई अकाउंट पेज के ऊपर भी साइन अप का ऑप्शन जो है वो यहाँ से शो करेगा। उसके बाद जो है ऑटोमेटिकली जनरेट कीजिए यूज़र नेम, जो भी यूज़र डेटा डालेगा उसके हिसाब से। और यहाँ पे पासवर्ड से रिलेटेड ऑप्शन है, अगर आप ये चाहते हैं कि पासवर्ड आप ऑटोमेटिकली जो है यूज़र को उसके ईमेल के ऊपर भेजें तो ये ऑप्शन आप मार्क कर दीजिए। या फिर अगर आप ये चाहते हैं कि यूज़र अपना पासवर्ड खुद डाले तो आप यहाँ पे इस ऑप्शन को अनमार्क कर सकते हैं। यहाँ पे ये जो ऑप्शन है ना, बाकी सारे को तो आप ऐसे ही रहने दो, जो सेम सेटिंग मैं यूज़ कर रहा हूँ वो आप रहने दो। इस चीज़ को आप क्या कर सकते हो, इस चीज़ को जो है आप जो है ना यहाँ पे इनेबल करके रख सकते हो। इससे क्या होगा कि जब वो बंदा ऑर्डर प्रोसेस करेगा तो उसको ईमेल जाएगा, तो इससे क्या होगा कि एक ईमेल वेरीफाई भी हो जाएगा और अकाउंट भी जो है वो क्रिएट हो जाएगा। मतलब यूज़र के पास एक लिंक जाएगा जिससे वो पासवर्ड क्रिएट कर पाएगा। और अगर आप ये ऑप्शन ऑफ कर देते हैं तो यूज़र को साइन अप पेज पे ही जो है वो पासवर्ड डालने का ऑप्शन जो है वो आ जाएगा। तो ये ऑप्शन आपको जो है इनेबल कर लेना है और उसके बाद जो है बाकी सारी चीज़ें जो है वो आपको यहाँ पे सेटअप कर लेनी है। फिर यहाँ पे आप जो है इसको एक्चुअली सेव कर दीजिए जो भी आप चेंजेस करते हैं। ईमेल की बात करें तो ईमेल में आपको आ जाना है, यहाँ पे आप जो है वो सेटअप कर सकते हैं कि कौन सा ईमेल आप सेंड करना चाहते हैं, न्यू ऑर्डर का, कैंसिल ऑर्डर का, फेल्ड ऑर्डर का, ऑर्डर ऑन होल्ड, प्रोसेसिंग। ये कस्टमर को जो है वो ईमेल जाएगा। देख लीजिए यहाँ पे ये कस्टमर को ईमेल जाएगा और ये, ये जो ईमेल है ये एडमिन को जो है वो जाएगा, जो वेबसाइट ऑनर है मतलब आपको, और ये सारे ईमेल्स कस्टमर्स को जाएंगे। तो यहाँ पे आप इसको भी मैनेज कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आप आ जाइए, ये आप डाल दीजिए, आपके वेबसाइट का नाम डाल दीजिए और उसके बाद यहाँ पे आप अपना ईमेल डाल दीजिए। हेडर इमेज अगर कुछ आपको डालना है, लोगो वगैरह, तो उसकी लिंक आप यहाँ पे डाल दीजिए। लिंक किस तरीके से हम यहाँ पे कॉपी करेंगे, यहाँ पे जैसे मीडिया है फॉर एग्जाम्पल, मीडिया में आ जाते हैं। यहाँ पे ये हमारे पास मीडिया है और यहाँ से फॉर एग्जांपल हमें अपने लोगो का लिंक चाहिए, तो हमने जो लोगो डाला था उसका लिंक हम यहाँ से निकाल लेते हैं। तो ये हमारे पास फॉर एग्जांपल लोगो है ना, तो यहाँ से कॉपी यूआरएल का ऑप्शन है, या फिर अगर आप इसको ओपन करते हैं, इस इमेज के ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ से भी आप जो है वो ये कर सकते हैं। तो ये यूआरएल आपको डाल देना। वैसे आपको ये वाला नहीं डालना है, ये मैं आइकॉन का यूआरएल डाल रहा हूँ, आपको ये नहीं डालना है। उसके बाद यहाँ से आप जो है बिल्ड विथ WooCommerce ये हटा दीजिए, क्योंकि यहाँ पे बेसिकली ये अपना एडवर्टाइजमेंट जो है वो कर रहे हैं। सिंपल आप जो है वो साइट टाइटल सिर्फ यूज़ कर सकते हैं, जो आपके वेबसाइट का नाम होगा वो नीचे शो करेगा। कलर थीम आप अपने हिसाब से सेलेक्ट कर लीजिए, जो भी आपका कलर थीम है आपके वेबसाइट का वो आप यहाँ पे डाल दीजिए, सॉरी है ना, वो आप डाल दीजिए और बाकी सारी सेटिंग्स करके आप जो है वो सेव चेंजेस कर दीजिए। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास इंटीग्रेशन है जो कि काम का नहीं है। एडवांस यहाँ पे आपको ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे देख लीजिए कार्ट पेज है, चेकआउट पेज है, माई अकाउंट पेज है। अब हमें यहाँ पे जो है तीन चार पेज जो है वो क्रिएट करना है। आप नोट कर लीजिए, हमें क्रिएट करना है about us page, contact us page, privacy policy and term and condition. और जो हमारा टर्म एंड कंडीशन वाला पेज होगा उसे हमें यहाँ पे जो है वो ऐड कर देना है। तो यहाँ से आपको जो है वो एडवांस सेटिंग जो है वो कर लेनी है। अब आ जाते हैं यहाँ पे प्रोडक्ट के सेक्शन में। प्रोडक्ट के सेक्शन में हमारे पास और भी कुछ यहाँ पे ये है, शॉप पेज कौन सा होगा वो चीज़ है। यहाँ पे एक चीज़ आप ये सेटअप कर सकते हैं कि redirect to cart page after successful addition. जैसे कोई कार्ट के ऊपर क्लिक करता है, है ना, तो वो ऑटोमेटिकली कार्ट पेज के ऊपर जो है वो रीडायरेक्ट हो जाएगा, है ना। तो ये ऑप्शन अगर आप देखें यहाँ पे, मैं इसको सेव कर देता हूँ सबसे पहले तो, या फिर अभी सेव नहीं करते हैं, इसका डेमो जो है वो हम लोग देख लेते हैं। यहाँ पे अभी क्या हो रहा है, ऐड टू कार्ट में कर रहा हूँ तो सिंपल हमारे पास ये तो हाईलाइट हो गया, लेकिन व्यू कार्ट का ऑप्शन आ रहा है। लेकिन अगर हम ये चाहते हैं कि ये ऑटोमेटिकली कार्ट पेज के ऊपर चला जाए, व्यू कार्ट पेज इस पेज के ऊपर आ जाए, तो हम उस चीज़ की सेटिंग जो है वो यहाँ से कर सकते हैं। ये ऑप्शन मैंने मार्क कर दिया, सेव चेंजेस। अब क्या होगा कि कोई भी प्रोडक्ट के पेज के ऊपर होगा या कहीं पे भी होगा, अगर वो ऐड टू कार्ट करेगा तो वो automatically checkout sorry cart page के ऊपर जो है वो आ जाएगा। तो ये सेटअप आप जो है वो मार्क कर दीजिए। उसके बाद जो है यहाँ पे इनेबल प्रोडक्ट रिव्यू, जो हमारा प्रोडक्ट पेज के ऊपर रिव्यू शो कर रहा है, है ना, रिव्यूज़ का सेक्शन, वो आप इनेबल कर सकते हैं या फिर आप डिसेबल कर सकते हैं। अगर आप नहीं चाहते तो आप डिसेबल कर सकते हैं। आप देख लीजिए यहाँ से ये हमारा डिसेबल हो गया। ओके, पहले ये सेव कर लेना है आपको। और अब ये रिव्यू जो है वो हमारा शो नहीं कर रहा है। जब भी आपको इस तरह की परेशानी आए, कुछ भी अपडेट नहीं हो रहा है, तो यहाँ से आप इसको क्लियर कर लीजिए। या फिर आप ये कर सकते हैं कि जो भी वेरीफाइड ऑनर होगा वही सिर्फ और सिर्फ जो है वो रेट कर सकते हैं, तो वो चीज़ आप यहाँ पे सेटअप जो है वो कर सकते हैं। तो अब कोई भी आकर के यहाँ पे रिव्यू नहीं कर पाएगा, जिसने परचेज किया होगा वही जो है वो रिव्यू कर पाएगा। तो ये था हमारा बेसिकली थीम कस्टमाइजेशन। और अब आप देख सकते हैं कि हमारी जो वेबसाइट है वो काफ़ी अच्छे से जो है वो रेडी है। आप और भी बहुत कुछ यहाँ पे कस्टमाइजेशन में जाके कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे आप जो है इन सारी चीज़ों को जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे विश लिस्ट है, उसके बाद जो है माई अकाउंट का सेक्शन है, तो माई अकाउंट के सेक्शन में आप देख सकते हैं इस तरीके से जो है वो हमारा शो कर रहा है। अब यहाँ पे अगर आप इन सारी चीज़ों को यहाँ पे अगर देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमारा साइड बार भी जो है वो शो कर रहा है साइड में, मतलब हर पेज के ऊपर, जो कि अच्छी चीज़ नहीं है। अगर कार्ट पेज के ऊपर भी देखें तो कार्ट पेज के ऊपर भी यहाँ पे हमारे पास बहुत कुछ शो कर रहा है, जो साइड बार है वो भी शो कर रहा है। तो इस चीज़ को भी जो है वो हम हटा सकते हैं, कैसे वो हम लोग जो है वो आगे देखेंगे। तो फाइनली हमारा जो वेबसाइट है वो प्रोफेशनली ऑलमोस्ट रेडी है। अब बस थोड़े बहुत और जो है वो हमें कस्टमाइजेशन करने हैं और डिज़ाइनिंग जो है वो हमें सीखना है कि किस तरीके से हम एलिमेंटोर की हेल्प से जो है वो चीज़ों को डिज़ाइन कर सकते हैं। गाइस फाइनली हम लोग जो है अपने कोर्स के बोनस सेक्शन में आ चुके हैं। येस, मैं इस सेक्शन को बोनस सेक्शन ही बोलूँगा क्योंकि हमारी वेबसाइट पूरी तरीके से रेडी है। यहाँ पे सारे फंक्शन, सारे फीचर जो हैं वो परफेक्टली वर्क कर रहे हैं और कोई भी यहाँ पे अब ऑर्डर प्लेस कर सकता है। लेकिन इस चीज़ को हम थोड़ा सा और नेक्स्ट लेवल पे ले जाएंगे और सीखेंगे पेज डिज़ाइनिंग। यस, इस चीज़ को सीखने के बाद जो है ना आप जैसा चाहे वैसा पेज डिज़ाइन कर सकते हैं। आपको बस इमेजिन करना है कि ओके मुझे इस तरह का पेज डिज़ाइन करना है, मेरी वेबसाइट ऐसी दिखनी चाहिए, और वो चीज़ जो है वो आप कर पाएंगे। और इसके लिए हम लोग प्लगइन यूज़ करेंगे एलिमेंटोर। एलिमेंटोर एक बहुत ही पावरफुल जो है वो डिज़ाइनिंग प्लगइन है और जिससे आप जैसा चाहे वैसा पेज डिज़ाइन कर सकते हैं। चाहे आपको जो है वो लैंडिंग पेज डिज़ाइन करना हो या फिर किसी प्रोडक्ट का प्रमोशनल पेज या फिर आपको कॉन्टैक्ट पेज या होम पेज, जो भी आपको डिज़ाइन करना हो वो चीज़ आप जो है वो डिज़ाइन कर पाएंगे। तो चलिए आ जाते हैं हम लोग यहाँ पे प्लगइन के सेक्शन में और इंस्टॉल कर लेते हैं एलिमेंटोर। तो यहाँ पे ये हमारे पास प्लगइन ऐड न्यू और इसमें हम लोग जो है वो सर्च करेंगे एलिमेंटोर। एलिमेंटोर, ओके स्पेलिंग गलत है। डिस्क्रिप्शन के लिंक को फॉलो करके आप जो है इनके वेबसाइट के ऊपर जा सकते हैं। एक्चुअली इसका फ्री और पेड दोनों ऑप्शन अवेलेबल है। तो फ्री में आपके पास जो है वो कहीं ना कहीं लिमिटेड ऑप्शन होते हैं, कस्टमाइजेशन के सारे ऑप्शन होते हैं, लेकिन फीचर वाइज जो विजेट्स होते हैं फीचर के वो हमारे पास कम होते हैं। लेकिन अगर आप प्रो यूज़ करते हैं तो उसमें फिर आपके पास जो है वो एक तरीके से अनलिमिटेड जो है वो कस्टमाइजेशन और डिज़ाइन के ऑप्शन जो है वो मिल जाते हैं। तो सिंपल आपको इंस्टॉल एंड एक्टिवेट कर लेना है। यहाँ पे बहुत सारे एड ऑन्स भी आपको मिल जाएंगे एलिमेंटोर से रिलेटेड, जिसे आप इंस्टॉल कर सकते हैं एक्स्ट्रा फीचर ऐड करने के लिए। तो यहाँ पे हमारा एलिमेंटोर जो है वो एक्टिवेट हो चुका है और आपके मेन्यू में जो है वो यहाँ पे एलिमेंटोर का दो ऑप्शन ऐड हो गया होगा, एलिमेंटोर और ये हमारे पास टेम्पलेट्स, ये एलिमेंटोर का ही है। तो एलिमेंटोर के अंदर आ जाते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको बेसिक सेटिंग्स ये कर लेनी है कि आप ये एलिमेंटोर कहाँ यूज़ करना चाहते हैं, लाइक पोस्ट पेज के ऊपर तो डिफॉल्ट रहेगा, लैंडिंग पेज के लिए, प्रोडक्ट के लिए। ये ऑप्शन आपके पोस्ट पेज के ऊपर, पेज के ऊपर और प्रोडक्ट पेज के ऊपर जो है वो विजिबल होगा, तो आप एलिमेंटोर के जरिए उस पेज को डिज़ाइन कर सकते हैं। मतलब ये डिफॉल्ट एक्टिवेट नहीं हो जाएगा, आपको वहाँ पे चूज़ करना पड़ेगा कि ओके मुझे इस पेज को एलिमेंटोर के थ्रू डिज़ाइन करना है। उसके बाद जो है आप सेव चेंजेस जो है वो आप कर दीजिए। अब आ जाइए, हम लोग यहाँ पे आ जाते हैं पेजेस में, और पेजेस में आने के बाद जो है वो यहाँ पे एक न्यू पेज क्रिएट करते हैं और उसका नाम हम डाल देते हैं simple Elementor, sorry E L E M E N M E N T O R, Elementor, I think यही है, पता नहीं, या Elementor page design for example, ये बस नाम मैं डाल देता हूँ। और क्या कर रहा हूँ मैं, पेज डिज़ाइन, एंड इसको आपको पब्लिश कर देना है सिंपल, मतलब लाइक अभी सीखने के लिए। पब्लिश करने के बाद आप इस पेज को देख लीजिए कि ये पेज हमारा कैसा दिख रहा है। अभी हमारा पेज बिल्कुल ऐसा दिख रहा है, साइड में काफ़ी सारी चीज़ें हैं और ये पेज कंटेंट जो है वो बिल्कुल ब्लैंक है। अब आ जाइए यहाँ पे हम लोग क्लिक करेंगे एडिट विथ एलिमेंटोर, इसके ऊपर क्लिक करते हैं और अब हम लोग आ चुके हैं एलिमेंटोर के एडिटिंग सेक्शन में और यहाँ पे ये हमारा वेबसाइट है और यहाँ पे हमारे पास जो है वो सारे टूल्स जो हैं वो शो कर रहे हैं। अगर आप एलिमेंटोर प्रो यूज़ करते हैं तो थोड़ा सा डिफरेंट एक्सपीरियंस जो है वो यहाँ पे देखने को मिलेगा, न्यू इंटरफेस जो है वो कहीं ना कहीं आपको देखने को मिलेगा। आप एक्चुअली उसे भी मैनेज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे आ जाता हूँ और डैशबोर्ड में और एलिमेंटोर की सेटिंग्स में आ जाते हैं। अभी जो है ना आप इस चीज़ की सेटिंग्स को देख लो, अगर कुछ डिफरेंट आ रहा है तो आप सेम वे में यूज़ कर सकते हो। यहाँ पे फीचर्स के अंदर, एलिमेंटोर के फीचर्स के अंदर यहाँ पे फ्लेक्स बॉक्स कंटेनर है, ग्रिड कंटेनर है, इसको आपको जो है वो नॉर्मली इनएक्टिव कर देना है या फिर डिफॉल्ट रहने देना है। अगर आप प्रीमियम यूज़ करोगे तो आई थिंक ये डिफॉल्ट एक्टिव होगा, तो इसको आपको जो है वो इनएक्टिव कर देना है या फिर डिफॉल्ट में अगर ये इनएक्टिव रहता है तो इनएक्टिव कर देना है। उसके बाद आपका जो इंटरफेस है वो बिल्कुल ऐसा ही हो जाएगा। अब यहाँ पे अगर आप देखें इस चीज़ को तो यहाँ पे हमारे पास ये एलिमेंटोर है, यहाँ पे हमारे पास साइट से रिलेटेड ऑप्शन है, मतलब हमारी वेबसाइट जो है उसकी सेटिंग्स यहाँ से आप चेंज कर सकते हैं। लाइक साइट की सेटिंग्स, डिफ़ॉल्ट कलर क्या होगा, डिफ़ॉल्ट फॉन्ट क्या होगा हमारी पूरे वेबसाइट का, वो चीज़ आप यहाँ से मैनेज कर सकते हैं। उसके बाद टाइपोग्राफी, फॉन्ट, साइट आइडेंटिटी, जो इमेज वगैरह है हमारा, वो चीज़ हम यहाँ से चेंज कर सकते हैं। जो हम कस्टमाइजेशन में जाके चेंज करते थे वो सेम चीज़ हम यहाँ से भी जो है वो चेंज कर सकते हैं। layout कैसा होगा, कितने पे ब्रेक होगा मोबाइल के लिए, और ये सारी चीज़ें हम यहाँ पे कर सकते हैं, जो कि आपको अभी फिलहाल छेड़छाड़ नहीं करना है। तो टॉप में ये हमारे पास ऑप्शन है, ये हमारे पास ये एक आइकॉन है, यहाँ से आप जो है एलिमेंट्स को एक्सेस कर सकते हैं, जैसे आप कहीं पे भी हो, है ना, तो यहाँ पे आप सिंपल इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आप एलिमेंट के सेक्शन में आ जाएंगे। अब यहीं पे वो सारी चीज़ें हैं जिनसे हम अपने पेज को डिज़ाइन करेंगे। तो ये क्या है, ये बेसिकली विजेट्स हैं जो हम लोगों ने पेज जब हम क्रिएट कर रहे थे या फिर पोस्ट क्रिएट कर रहे थे उसमें जो जिस तरीके से हमारे पास ब्लॉक्स वगैरह थे या फिर जब हम विजेट्स एडिट कर रहे थे तो उसमें जिस तरीके से थे वही सारी चीज़ें यहाँ पे आपको मिल जाती हैं। जैसे कि आपको अगर हेडिंग ऐड करना है तो हेडिंग यहाँ से ऐड कर सकते हैं, इमेज सिंपल यहाँ पे आपको ड्रैग एंड ड्रॉप करना है। और उसके बाद नीचे अगर आप देखें तो नीचे हमारे पास यहाँ पे सेटिंग्स है जो कि पेज की सेटिंग्स है, पेज का नाम और इसका क्या स्टेटस है, फीचर्ड इमेज वो आप लगा सकते हैं। और पेज का टाइटल अगर आपको हाइड करना है, ये जो टाइटल यहाँ पे शो कर रहा है पेज का नाम, या अगर आपको हाइड करना है तो आप हाइड कर सकते हैं, जो कि नॉर्मली हम लोग हाइड कर देते हैं जब हम डिज़ाइन कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे जो सबसे इंपॉर्टेंट है वो है ये पेज layout. अभी अगर आप देखें तो ये डिफॉल्ट पेज layout है जिसमें हमारे पास क्या है, बीच में कंटेंट है और यहाँ पे साइड बार शो कर रहा है, यहाँ पे साइड बार शो कर रहा है थीम के अकॉर्डिंग। अब हम नॉर्मली जो है एलिमेंटोर में दो तरह का यूज़ करते हैं, एक तो डिफॉल्ट यूज़ करते हैं, है ना, डिफॉल्ट अगर हमें थीम के अकॉर्डिंग यूज़ करना हो तो हम यूज़ करेंगे, वरना हम या तो कैनवस यूज़ करते हैं या फिर फुल विड्थ यूज़ करते हैं। कैनवस में और फुल विड्थ में क्या डिफरेंस है, सबसे पहले कैनवस की बात करते हैं। कैनवस में क्या होगा कि आपका जो पेज है ना वो पूरी तरीके से ब्लैंक हो जाएगा, मतलब अगर उस पेज पे कोई जाता है तो उसको ना ही हेडर दिखेगा हमारे वेबसाइट का, ना ही फुटर दिखेगा, कुछ भी नहीं दिखेगा। मैं इसको अपडेट करता हूँ और सेम इस पेज के ऊपर आ जाता है, यहाँ पे इसको मैं रीलोड करता हूँ। तो अब देख लीजिए इस पेज के ऊपर कुछ भी नहीं है, ऐसा लग रहा है कि जैसे ये वेबसाइट ब्लैंक हो, कुछ भी नहीं है यहाँ पे, हेडर फुटर कुछ भी नहीं दिख रहा है। तो नॉर्मली 99% केसेस में ये चीज़ हम नहीं यूज़ करते। हाँ, 1% केस में जहाँ पे हमें अपनी वेबसाइट के दूसरे कंटेंट को नहीं शो करना होता है, सिर्फ स्पेसिफिक चीज़ शो करनी होती है, तो हम इस तरह का डिज़ाइन जो है वो करते हैं। अब यहाँ पे जो दूसरा हमारे पास ऑप्शन है वो है फुल विड्थ का, जो कि हम लोग ज़्यादातर केसेस में जो है वो यूज़ करते हैं। तो एलिमेंटोर फुल विड्थ, अब क्या होगा कि हमारे पास हेडर होगा, फुटर होगा, फुटर वाला सेक्शन, ये नीचे वाला सेक्शन और ऊपर वाला सेक्शन, और उसके अलावा यहाँ पे हमारे पास बीच में ब्लैंक होगा जिसमें हम चीज़ें जो है वो नॉर्मली डिज़ाइन करेंगे। तो ये हमारे पास हो गया पेज सेटिंग्स, जो कि आप कर सकते हैं। नॉर्मली हम फुल विड्थ यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर हमें चेकआउट पेज वगैरह की बात करें, अगर मैं इसको क्या करता हूँ अपडेट कर देता हूँ, चेकआउट पेज की बात करें या माई अकाउंट पेज की बात करें, यहाँ पे माई अकाउंट पेज है, तो इसमें हमारा ये एक्चुअली मैंने पहले किया था, एक्सपेरिमेंट किया था, तो इसमें देख लीजिए हमने क्या किया, साइड बार को हटा दिया। वैसे ही हम कार्ट पेज में भी जो है वो साइड बार वगैरह को हटा देंगे। आगे हम देखेंगे अभी कि कैसे उस चीज़ को हटाएंगे। चेकआउट पेज पे भी हम साइड बार वगैरह को जो है वो हटा देंगे, क्योंकि यहाँ पे ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन जो है वो नहीं चाहते हैं। तो इस तरीके से आपको जो है वो यहाँ पे कर लेना है। मैं फिर से वापस आ जाता हूँ इसके ऊपर। तो अभी फ़िलहाल हम क्या करेंगे, हम ना फ़िलहाल यहाँ पे कैनवस यूज़ करेंगे। जब हम डिज़ाइनिंग सीख लेंगे उसके बाद हम उसको नॉर्मल कर देंगे, बिल्कुल ब्लैंक पेज पे जो है वो हम डिज़ाइन करेंगे। और जो भी आप सिलेक्ट करते हैं उसके बाद यहाँ पे आपके पास ये अपडेट का ऑप्शन है, यहाँ से आप प्रीव्यू कर सकते हैं। मतलब अगर आपको डायरेक्टली अपडेट नहीं करना है, पहले प्रीव्यू करके देख लेना है कि ओके कैसा लग रहा है, तो सिंपल प्रीव्यू चेंजेस के ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ पे आप प्रीव्यू जो है वो देख पाएंगे। और जैसे आप यहाँ पे अपडेट करेंगे ना, इस प्रीव्यू पेज पे ऑटोमेटिकली अपडेट भी हो जाएगा आपका। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास है रिस्पॉन्सिवनेस का ऑप्शन। हम ये चीज़ जब डिज़ाइन कर रहे हैं तो हमें जो है वो मोबाइल का भी ख्याल रखना है कि मोबाइल में भी हमारा कंटेंट जो है वो परफेक्ट दिख रहा है या नहीं दिख रहा है। उसके बाद जो है हमें यहाँ पे टैब वगैरह का भी ध्यान रखना है, तो वो चीज़ हम यहाँ पे रिस्पॉन्सिवनेस में जा करके जो है सेटअप कर सकते हैं। यहाँ पे आपको हिस्ट्री दिखेगी, एडिटिंग हिस्ट्री कि आपने क्या क्या एडिट किया है, तो कभी आपको बैक जाना हो, कुछ आपने गलत कर दिया या फिर कुछ आपको नहीं चाहिए तो बैक जाना हो तो आप यहाँ से डायरेक्टली बैक जा सकते हैं और उस सेटिंग्स के ऊपर जो कंडीशन उस वक्त थी उसके ऊपर जो है वो आप आ जाएंगे। यहाँ से आप नेविगेटर ऑन कर सकते हैं, ये आपका नेविगेटर है, ये एग्जैक्टली जब आप डिज़ाइन कर रहे होंगे तो ये शो करेगा कि ओके कहाँ पे कौन सी चीज़ें है, किसके अंदर क्या है। और यहाँ पे इसी के अंदर आपको यहाँ पे हिस्ट्री के अंदर ही यहाँ पे आपको जो है वो रिवीजन मिल जाता है। तो यहाँ पे आपको बाद का भी जो है वो रिवीजन मिलेगा, लाइक आपने पाँच दिन के बाद अपडेट किया तो आज का अपडेट भी यहाँ पे शो कर रहा होगा कि ओके पाँच दिन पहले आपने ये अपडेट किया था, तो वो भी आप चेक कर सकते हैं कि बाद में आपका मूड चेंज हुआ कि नहीं, मुझे ये नहीं प्रीवियस वर्जन चाहिए, तो वो चीज़ आप यहाँ से आकर के जो है वो कर सकते हैं। अब आ जाइए, फाइनली आ जाते हैं यहाँ पे एलिमेंट्स के अंदर। तो ये हमारा ब्लैंक कैनवस है। सबसे पहले यहाँ पे आपको क्या करना है, स्ट्रक्चर ऐड करना है, आपको जो है वो सेक्शन ऐड करना है। तो उसके लिए हमारे पास यहाँ पे दो ऑप्शन है। सबसे पहला ये है प्लस, इसके ऊपर जस्ट क्लिक कीजिए और यहाँ पे अलग-अलग तरह का स्ट्रक्चर है। अब यहाँ से आपको जो है वो स्ट्रक्चर चूज करना है। ये हमारा फुल पेज हो गया, दो पार्ट में डिवाइड है, तीन पार्ट में, मतलब यहाँ पे कॉलम जो है अलग-अलग तरीके से जो है, तो आप अपने डिज़ाइन के हिसाब से यहाँ से स्ट्रक्चर जो है वो चूज कर सकते हैं और आप अपने हिसाब से भी स्ट्रक्चर को कस्टमाइज कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ पे अगर वो चीज़ नहीं है लेकिन आपको चाहिए तो वो चीज़ आप जो है वो कर सकते हैं। तो चलो सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, बिल्कुल यहाँ पे फ्रेश ब्लैंक सिंगल स्ट्रक्चर जो है वो मैं चूज कर लेता हूँ। तो अब यहाँ पे ये देख लीजिए, ये स्ट्रक्चर ऐड हो गया। अब यहाँ पे अगर आप ध्यान देंगे ना तो हम लोग यहाँ पे एडिटिंग के सेक्शन में आ चुके हैं, एडिट सेक्शन। यहाँ पे ये हमारा एलिमेंट का सेक्शन था और जब हम किसी भी एलिमेंट को या फिर किसी भी चीज़ को हम सेलेक्ट करते हैं तो हम एडिट के सेक्शन में आ जाते हैं। अब यहाँ पे सबसे पहले मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं आ जाता हूँ एलिमेंट के सेक्शन में और यहाँ से मैं एक हेडिंग ऐड करता हूँ। तो सिंपल मैं ड्रैग करूंगा और इस बीच में जो प्लस का साइन है इस बीच में यहाँ पर ला करके मैं छोड़ दूंगा इसको। और यहाँ पे एक और चीज़ मैं करता हूँ, यहाँ पे मैं, अ, एक स्पेस उठाता हूँ और स्पेस को मैं ना, अ, एक्चुअली मैं क्या करता हूँ, यहाँ पे मैं एक और स्ट्रक्चर ले लेता हूँ, ब्लैंक स्ट्रक्चर, और इसमें से मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। सिंपल इसको मैं सेलेक्ट करूँगा, राइट क्लिक एंड डिलीट, और इसमें ऊपर वाले में ना मैं एक स्पेसर डाल देता हूँ, ओके स्पेसर, और यहाँ से ताकि ऊपर स्पेस हो। अभी इस चीज़ को आपको भूल जाना है। अब इस चीज़ को आप ध्यान से देखिए, ये हमारे पास इसमें मैं एक एलिमेंट जो है वो हेडिंग एलिमेंट डाल देता हूँ। ओके, ये नेविगेटर है हमारे पास कि हमारे पास दो सेक्शन है जिसमें हमारा ये है, तो यहाँ से भी आप सेलेक्ट कर सकते हैं। समटाइम यहाँ से अगर दिक्कत हो रही होती है तो नेविगेटर आप जो है वो यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हैं। अब थोड़ा सा इस चीज़ को समझते हैं। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, सबसे पहले ना इसको मैं सेंटर अलाइन कर लेता हूँ। अभी आपको ध्यान नहीं देना कि मैं एग्जैक्टली क्या कर रहा हूँ, आपको टेंशन नहीं लेना। अब यहाँ पे अगर आप देखें ना तो इसमें तीन चीज़ें हैं। यहाँ पे जो ये डिज़ाइन हुआ है ना इसमें तीन चीज़ें हैं और तीनों की अपनी अलग अलग प्रॉपर्टीज़ हैं। सबसे पहले ये है हमारे पास सेक्शन, ये जो दिख रहा है ना ये आपके पास पिंक कलर का, जिसमें हमारे पास ये है, अ, यहाँ पे हम ऐड कर सकते हैं इसके ऊपर और यहाँ से इसको हम डिलीट कर सकते हैं। तो ये हमारा सेक्शन है। अब सेक्शन के अंदर यहाँ पे हमारे पास कॉलम है, सिंगल कॉलम। यहाँ पे क्या था, जैसे ये दो कॉलम, तीन कॉलम, चार कॉलम, यहाँ पे दो कॉलम, बट यहाँ पे रेशियो अलग अलग है, एक का साइज छोटा है एक का बड़ा है। तो ये सबसे पहला हमारा सेक्शन, सेक्शन के अंदर है हमारा कॉलम और कॉलम के अंदर है हमारा एलिमेंट जो कि है हेडिंग। अगर आप सिलेक्ट करते हैं, जिसको भी आप सिलेक्ट करेंगे, जैसे मैंने अभी सेक्शन को सिलेक्ट किया तो यहाँ पे आ रहा है एडिट सेक्शन और उससे रिलेटेड, उसके एडिटिंग से रिलेटेड यहाँ पे ऑप्शन है।
नेक्स्ट मैं सेलेक्ट करता हूँ यहाँ पे कॉलम को, तो यहाँ पे एडिट कॉलम और उससे रिलेटेड यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन आ रहे हैं। नेक्स्ट यहाँ पे मैं सेलेक्ट करता हूँ एलिमेंट को, जो कि हेडिंग एलिमेंट है, तो अब उसकी एडिटिंग से रिलेटेड यहाँ पे हमारे पास जो है वो ऑप्शन आ रहे हैं। तो अब यहाँ पे एडिटिंग ऑप्शन की अगर हम लोग बात करें तो एडिटिंग में नॉर्मली हमारे पास तीन चीजें हैं। सबसे पहला है कंटेंट, है ना, या फिर layout. कंटेंट अगर हम कोई एलिमेंट चूज करेंगे तो कंटेंट होगा, या फिर हम यहाँ पे कोई कॉलम या सेक्शन अगर चूज करेंगे तो वहां पे हमारे पास layout होगा। तो यहाँ से हम layout जो है वो चेंज कर सकते हैं या इसके layout से रिलेटेड यहाँ पे ऑप्शन है। तो यहाँ पे layout हो गया या कंटेंट हो गया, फर्स्ट ऑप्शन जो है वो हमारा होगा। नेक्स्ट ऑप्शन है हमारा स्टाइल का, ये सब में कॉमन होगा। लाइक अगर हम चाहे सेक्शन सेलेक्ट करें या चाहे कॉलम सेलेक्ट करें, आगे अगर आप देखेंगे कंटेनर वगैरह आएगा, अगर एडवांस वाला आप ऑप्शन यूज़ करेंगे तो मतलब एलिमेंट और तो उसमें कंटेनर, बट सब में यही होगा। सेकंड ऑप्शन हमारा स्टाइल होगा। तो स्टाइलिंग में लाइक कलर क्या होगा, फॉन्ट, उसके बाद जो है शेडो, बैकग्राउंड, ये सारी चीज़ें हम लोग जो है स्टाइलिंग के अंदर करते हैं। उसके बाद हमारा आ जाता है इसी में तीसरा ऑप्शन एडवांस। एडवांस में हम लोग जो है मार्जिन, पैडिंग और इसमें बैकग्राउंड ट्रांसफॉर्मेशन या फिर जो है वो हम रिस्पॉन्सिवनेस वगैरह, मोबाइल के अकॉर्डिंग रिस्पॉन्सिव क्या होगा, किसमें शो करेगा नहीं करेगा, वो सारी चीज़ें जो है वो हम करते हैं। तो यही तीन ऑप्शन होता है हमारे पास, कंटेंट, स्टाइल एंड एडवांस। अगर हम एलिमेंट सेलेक्ट करते हैं तो कंटेंट वरना layout होगा। स्टाइल, स्टाइल में सेम आपने समझ लिया कि कलर एंड फॉन्ट वगैरह उस तरह की जो चीज़ें होती हैं वो हम कर सकते हैं, और एडवांस में हमारा जो है मार्जिन पैडिंग वगैरह जो होता है वो हम जो है वो यहाँ पे कर सकते हैं। तो अब बहुत सिंपल है, हम फिर से स्टार्ट करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं एक बहुत ही नॉर्मल सा जो है वो मैं पेज डिज़ाइन कर रहा हूँ, यहाँ पे कुछ भी ऐसा नहीं, मतलब बहुत ही नॉर्मल सा सिंपल मैंने ये ले लिया और सिंगल स्ट्रक्चर मैंने लिया जिसमें सिंगल कॉलम है। उसके बाद मैं यहाँ पे क्या करूँगा, मैं ना हेडिंग ऐड कर दूंगा या फिर मैं पहले इमेज ऐड करता हूँ। तो यहाँ से सिंपल आपको ड्रैग करना है इमेज, एलिमेंट में आकर के इमेज ड्रैग किया हमने। अब इस इमेज को हम यहाँ से उसमें कंटेंट ऐड कर सकते हैं ना, उसको ये कर सकते हैं, उसकी स्टाइलिंग हम यहाँ से कर सकते हैं। और एडवांस फीचर सब में लगभग सेम होगा। स्टाइलिंग डिपेंड करता है कि क्या आप यूज़ कर रहे हैं। एडवांस लगभग सब में, लगभग क्या, लगभग हंड्रेड परसेंट सब में बिल्कुल सेम होगा, चाहे आप कॉलम सेलेक्ट करें या फिर आप जो है वो सेक्शन सेलेक्ट करें या फिर आप जो है वो कंटेंट सेलेक्ट करें, लगभग सब में जो है वो सेम होगा, कंटेंट डिफरेंट डिफरेंट होगा। तो सबसे पहले इमेज मैंने डाला, अब आ जाते हैं कंटेंट में, ये सिलेक्टेड है। सबसे पहले है चूज इमेज, तो यहाँ पे आ जाते हैं, इसके ऊपर क्लिक करते हैं और उसके बाद जो है हम फॉर एग्जांपल यहाँ पे एक लोगो जो है वो हम सेलेक्ट कर लेते हैं। कुछ भी है, अभी जस्ट मैं रैंडम डिजाइन कर रहा हूँ। ये इमेज है हमारे पास, सिलेक्ट इमेज, और ये यहाँ पे आ गया हमारे पास। अब यहाँ पे हमारे पास क्या है, इमेज साइज, अलग अलग साइज है यहाँ पे, फुल है ना, यहाँ पे फुल साइज नॉर्मली आपको जो है वो यूज़ करना है। उसके बाद जो है इसका अलाइनमेंट किधर होगा, लेफ्ट होगा, राइट होगा, सेंटर में होगा, वो चीज़ है। कैप्शन आपको कुछ डालना है तो वो आप डाल सकते हैं, और अगर इस इमेज के ऊपर कोई क्लिक करे तो क्या खुलेगा, अगर आपको लिंक वगैरह डालना है तो वो आप डाल सकते हैं। अब आ जाते हैं स्टाइल में। स्टाइल में अगर हम आते हैं तो यहाँ पे हमारे पास इमेज का विड्थ है, इमेज कितना बड़ा होगा, कितना छोटा होगा, वो चीज़ हम कर सकते हैं। मैक्सिमम विड्थ कितना होगा और हाइट इसका जो है वो कितना होगा, तो ये दोनों मैटर नहीं करता है नॉर्मली। वैसे आप चेंज करके देख सकते हैं, मैक्सिमम आप डिसाइड कर सकते हैं, तो फिर यहाँ पे इसका कोई काम नहीं। अगर किसी भी वैल्यू को आपको रीसेट करना है तो आप जो है सिंपल उसको सिलेक्ट कीजिए और स्पेस बार प्रेस कीजिए, वो डिफॉल्ट वैल्यू के ऊपर आ जाएगा। साथ ही यहाँ पे हमारे पास यूनिट भी है जो कि आप चूज कर सकते हैं अगर आपको कुछ स्पेसिफिक यूनिट के अकॉर्डिंग जो है चीज़ें डिजाइन करनी है तो। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास है कि ओके, यहाँ पे इसकी ओपेसिटी कितनी होगी, कितना विजिबल होगा, नॉर्मल कंडीशन में इसकी ओपेसिटी कितनी होगी, हंड्रेड परसेंट। अगर इसके ऊपर माउस जाता है तो क्या होगा, तो फॉर एग्जांपल इसकी ओपेसिटी कम हो जाएगी माउस जाने पे, तो वो चीज़ जो है वो आप सेटअप कर सकते हैं। नॉर्मल, नॉर्मली जो है इस तरह के केस में दो या तीन ऑप्शन होते हैं। एक है नॉर्मल होवर का मतलब है उसके ऊपर अगर हम माउस ले जाते हैं, और कहीं कहीं पे आपको जैसे बटन वगैरह के केस में आपको हो सकता है कि तीन ऑप्शन मिले, एक ऑप्शन मिले आपको एक्टिव का, बटन वगैरह के केस में नहीं, कुछ कुछ एलिमेंट के केस में एक्टिव का, नॉर्मल, एक्टिव एंड होवर, तो अलग अलग उसके हिसाब से जो है वो हम सेटिंग्स यहाँ पे कर सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पे आपको जो है वो बॉर्डर वगैरह अगर डालना है इस इमेज में तो आप बॉर्डर डाल सकते हैं, बॉर्डर टाइप सॉलिड, और ये बॉर्डर ऐड हो गया, बॉर्डर का विड्थ कितना होगा, कितना चौड़ा होगा, फिर यहाँ पे बॉर्डर का कलर कौन सा होगा, तो सारे कस्टमाइजेशन के ऑप्शन, स्टाइलिंग के ऑप्शन आपको यहाँ पे मिल जाते हैं। व्हाइट होगा, अब बॉर्डर का रेडियस क्या होगा वो चीज़ आप डिसाइड कर सकते हैं। तो ये जो ऑप्शन है ना, ये सभी में लगभग सेम वे में जो है वो आपको मिल जाएंगे। जो भी आपने एलिमेंट सेलेक्ट किया है उसके एडिटिंग से रिलेटेड, उसकी कस्टमाइजेशन से रिलेटेड यहाँ पे ऑप्शन मिल जाते हैं। शेडो है, अगर आपको शेडो वगैरह ऐड करना हो तो यहाँ पे जस्ट इसके ऊपर क्लिक कीजिए और यहाँ से आप जो है वो शेडो का डायरेक्शन, उसके बाद जो है यहाँ पे शेडो का कलर और ये सारी चीज़ें आप जो है वो यहाँ पे चूज़ कर सकते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे हमारे पास एडवांस ऑप्शन है। एडवांस में क्या होता है कि अब ये जो एलिमेंट हमने सेलेक्ट किया, अब ये एडवांस ऑप्शन डिपेंड करता है कि आप क्या चूज कर रहे हैं, मतलब जो चूज करेंगे उसी के अकॉर्डिंग वर्क करेगा। अब ये जो हमारे पास ये एलिमेंट है इसको मैंने सेलेक्ट किया हुआ है। अब इसमें सबसे पहले आता है आपका मार्जिन। मार्जिन पैडिंग दो बहुत कंफ्यूजिंग चीज़ है अगर आप स्टार्टिंग में इसको यूज़ करेंगे तो, लेकिन बहुत सिंपल सी चीज़ है। मार्जिन क्या होता है कि हमारा जो ये ये देख रहे हैं, ये मैंने सेलेक्ट किया हुआ है, तो ये जो हाईलाइट हो रहा है, है ना, ये हाईलाइट हो रहा है पिंक कलर में, ये जो लाइन आप देख रहे हैं ये क्या है, ये इस कॉन्टेंट का एरिया है, इस एरिया के अंदर ये हमारा कंटेंट है। अब इस एरिया, फॉर एग्जांपल कहीं पे आपको गैप चाहिए है ना, तो इस एरिया के बाहर कितना आपको स्पेस चाहिए या मार्जिन चाहिए, वो चीज़ हम मार्जिन से डिसाइड करते हैं। अब ये जो पिंक एरिया है इसके अंदर कितना आपको स्पेस चाहिए, किस तरीके से आप स्पेसिंग रखना चाहते हैं, मार्जिन रखना चाहते हैं, मतलब पैडिंग रखना चाहते हैं, वो चीज़ हम पैडिंग से डिसाइड करते हैं। चलो मैं आपको एक एग्जांपल दिखाता हूँ, जैसे कि मैं यहाँ पे हेडिंग ऐड कर देता हूँ टॉप में। अब यहाँ पे क्या है, इसका एरिया ये है, इसका एरिया ये है। अब यहाँ पे क्या है कि अगर आप देखें, मैं इसको भी सेंटर में कर देता हूँ। अभी यहाँ पे अगर आप देखें तो क्या हो रहा है कि इसके और इसके बीच में कितना गैप है, यहाँ पे लगभग ट्वेंटी का, ट्वेंटी पिक्सल का जो है वो गैप है। तो अगर आपको इसको बढ़ाना हो, इस बीच में आप चाहते हैं कि नहीं ये हमारा जो ये एप्पल का लोगो है ये और थोड़ा सा नीचे हो, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, मार्जिन का यूज़ करेंगे, है ना। तो हम टॉप से यहाँ पे मार्जिन ऐड करेंगे। बट यहाँ पे प्रॉब्लम एक पता है क्या है कि प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे ये चीज़ जो है ना ये लिंक्ड होता है एक दूसरे से।
तो आप एक वैल्यू चेंज करेंगे तो टॉप राइट बॉटम लेफ्ट सारा जो है वो मार्जिन ऐड करेगा। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे इसको सबसे पहले तो जीरो कर देंगे और इसके बाद इसको हम यहाँ से अनलिंक कर देंगे। अब हम सिंपल एक वैल्यू जो है वो चेंज कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, हम टॉप से मार्जिन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे क्या हो रहा है कि हमारा जो है ये टॉप से मार्जिन जो है वो ऐड हो गया, हमारा कंटेंट छोटा बड़ा नहीं हुआ। वैसे ही अगर हम पैडिंग की बात करें, एक्चुअली ये थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड आई थिंक लग रहा होगा, लेकिन ठीक है समझ में आ जाएगा। जैसे कि मैं क्या करता हूँ, मैं ना यहाँ पे ये वाला कंटेंट था हमारा, इसके स्टाइलिंग में आता हूँ मैं, यहाँ से बैकग्राउंड कलर मैं ब्लैक कर देता हूँ। अब इसके मार्जिन में आ जाते हैं, ये हमारे पास ये कॉन्टेंट है, इसके मार्जिन में आ जाते हैं। तो यहाँ पे राइट लेफ्ट तो नहीं है क्योंकि ये हमारा सेक्शन है, इसमें बॉटम एंड टॉप की बात करते हैं। तो यहाँ पे टॉप में मैंने इसको अनलिंक कर दिया। अब यहाँ पे टॉप में हमें फॉर एग्जांपल इसकी में स्पेसिंग चाहिए, यहाँ पे जो हमारे पास इसका कलर मैं क्या कर देता हूँ, इसका भी मैं कलर चेंज कर देता हूँ, फॉर एग्जाम्पल रेड। अभी अगर आप देखें तो यहाँ पे क्या हो रहा है, ब्लैक के बाद रेड डायरेक्टली आ रहा है। लेकिन अगर हमें चाहिए कि नहीं बीच में हमें स्पेस चाहिए, तो हम वो चीज़ कैसे करेंगे, हम यहाँ पे आएंगे मार्जिन, टॉप में हम मार्जिन ऐड कर देंगे। तो अब ये देख लीजिए, ये हम इतने पिक्सल का मार्जिन जो है वो ऐड कर रहे हैं। तो ये है मार्जिन। अगर वहीं पे हम पैडिंग की बात करें तो पैडिंग में ऊपर कुछ नहीं होगा, जो भी होगा वो अंदर की तरफ होगा, है ना। कंटेंट हमारा नीचे की तरफ स्लाइड होना शुरू हो जाएगा अगर हम टॉप में ऐड करेंगे तो। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं टॉप में ऐड कर रहा हूँ तो देख लीजिए ऊपर की तरफ कंटेंट के अंदर, पैडिंग कंटेंट के अंदर जो आपका एरिया होता है उसके अंदर काम करता है, और मार्जिन जो है वो आपका जो भी एरिया होता है उसके बाहर की तरफ जो है वो नॉर्मली काम करता है। सिंपल आप ये समझ सकते हैं। तो ये हो गया हमारा पैडिंग। तो अब ये अंदर की तरफ कर रहा है। वैसे ही अगर हम बॉटम में भी ऐड करना चाहें तो बॉटम में, अगर हम यहाँ से बॉटम में ऐड करेंगे तो आपको कोई इफेक्ट नहीं दिखेगा क्योंकि नीचे कुछ है ही नहीं। ये हो गया हमारा मार्जिन एंड पैडिंग। अब कंटेंट के हिसाब से यहाँ पे अलग-अलग जो है वो आपको और भी ऑप्शंस मिल जाते हैं यहाँ पे एडवांस में, है ना, जी एक्सेस, ये सारी चीज़ें जो कि हम फिलहाल अभी डिस्कस नहीं करेंगे। अब आ जाइए, हम लोग आ जाते हैं यहाँ पे मेन डिज़ाइन के ऊपर और हम लोग जो है एक लैंडिंग पेज डिज़ाइन करेंगे अपने एक प्रोडक्ट के लिए। तो यहाँ से मैं क्या करता हूँ, मैं ना इसको हटा देता हूँ और हम लोग यहाँ पे कंटेंट ले लेते हैं कि हमारे पास कंटेंट है और एक्चुअली हमारा एक स्मार्ट वॉच है लुमिना टाइम 3.0 और इसका हमारे पास यहाँ पे कंटेंट है। Okay, actually content product, product three में यहाँ पे ये हमारे पास कंटेंट है, ये डिस्क्रिप्शन है और ये कंटेंट है। इसके ज़रिए हमें जो है एक landing page, perfect landing page जो है वो डिज़ाइन करना है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, मैं ना सबसे पहले एक सिंपल वाला डिज़ाइन करते हैं यहाँ पे, जो हमारा सेकंड पार्ट है, ये title seamless pairing with mobile. अब यहाँ पे मैं क्या करूँगा, सिंपल एक ये लूँगा ब्लैंक सेक्शन और एक्चुअली मैं एक और सेक्शन ले लेता हूँ, ऊपर सेम स्पेसर जो है वो हम ऐड कर देते हैं, यहाँ पे स्पेसर ऐड कर देते हैं। उसके बाद जो है यहाँ पे एक्चुअली मुझे ये दो कॉलम वाला चाहिए, दो कॉलम, इसमें दो पॉइंट है, इसमें दो जगह है जहाँ पे हम चीज़ें ऐड कर सकते हैं। अब एक में हम क्या करेंगे, यहाँ पे इमेज ऐड करेंगे और एक में हम ऐड करेंगे टेक्स्ट और एक पैराग्राफ, है ना, टेक्स्ट एडिटर, और दूसरा हम यहाँ पे ऐड करेंगे एक बटन जिसमें हम डालेंगे लर्न मोर का ऑप्शन। ओके, ये हमारा डिज़ाइन हो गया। और उसके बाद जो है यहाँ पे हम सबसे पहले क्या करते हैं, इसका बैकग्राउंड चेंज कर देते हैं। ये जो हमारे पास सेक्शन है, पूरा का पूरा सेक्शन, इस पूरे के पूरे सेक्शन का हम बैकग्राउंड कलर जो है वो हम चेंज कर देते हैं ब्लैक। तो यहाँ पे layout में आप देख सकते हैं, layout में नॉर्मली आपको कुछ चेंज करने की ज़रूरत नहीं होती है, ये एडवांस चीज़ें हो जाती है, आपको ज़्यादा छेड़छाड़ करने की ज़रूरत नहीं है अभी फ़िलहाल के लिए। यहाँ पे आप स्टाइल में आ जाइए और स्टाइल में ये हमारे पास बैकग्राउंड, अब बैकग्राउंड टाइप में यहाँ पे हमारे पास अलग अलग ऑप्शन है, जैसे क्लासिक जिसमें हम कलर या फिर इमेज चूज कर सकते हैं, ग्रेडियंट हम डाल सकते हैं, हम बैकग्राउंड में वीडियोस भी डाल सकते हैं या फिर हम स्लाइड शो जो है वो डाल सकते हैं। तो सिंपल मैं क्लासिक के ऊपर क्लिक करता हूँ। अब यहाँ पे यहाँ से हम चाहें तो कलर चेंज कर सकते हैं सिंपल, या फिर अगर हमें कुछ इमेज लगाना है बैकग्राउंड में तो यहाँ से हम इमेज लगा सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल ये इमेज हमने लगा दिया, बट फिलहाल मुझे ये इमेज नहीं चाहिए, मुझे बैकग्राउंड कलर सिर्फ ब्लैक चाहिए। अब यहाँ पे कलर है पूरा, अगर आपको किसी चीज़ को रीसेट करना हो किसी भी कलर को तो यहाँ पे रीसेट का ऑप्शन है। साथ ही अगर आपको कोई कलर बार बार यूज़ करना है तो आप यहाँ पे क्रिएट न्यू ग्लोबल कलर से जो है वो इसको सेव कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ से पिक कर सकते हैं, है ना। या फिर अगर आपको कुछ कहीं और से कलर पिक करना हो तो यहाँ से भी जो है वो आप डाल सकते हैं। तो आप यहाँ सिंपल रीसेट कर सकते हैं। मैं फिलहाल यहाँ पे क्या करता हूँ, ब्लैक डाल देता हूँ। तो ये हमारा ब्लैक बैकग्राउंड हो गया। अब यहाँ पे हम इमेज डालेंगे, तो इस इमेज को मैंने सेलेक्ट किया है ना, और इसकी एडिटिंग में आ जाते हैं कंटेंट। आपको समझ में आ गया होगा, like right, style, content, advance, बस यही तो है, सिंपल इजी। तो यहाँ पे इसके ऊपर जस्ट हम क्लिक करेंगे और एक इमेज जो है वो हम अपलोड कर लेते हैं। यहाँ पे सिलेक्ट फाइल और हम आ जाते हैं प्रोडक्ट थ्री में, प्रोडक्ट थ्री, और ये इमेज है हमारे पास, तो इसको मैंने अपलोड कर लिया और उसके बाद सिलेक्ट, और ये इमेज हमारा यहाँ पे आ गया ब्लैक बैकग्राउंड के साथ काफ़ी अच्छे से। अब यहाँ पे मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप यहाँ से साइज़ चाहें तो चूज़ कर सकते हैं, कोई नहीं, बट आप यहाँ से फुल कर लें और उसके बाद जो है ना वो यहाँ से आप इसका जो भी विड्थ आपको चाहिए वो चीज़ आप करें, क्योंकि समटाइम क्या होता है कि वो कट जाता है। अब यहाँ पे इसका अलाइनमेंट सेंटर में होगा, मतलब ये सिर्फ इतनी दूर में रहेगा, सेंटर में कैप्शन ये सारी चीज़ें हम नहीं डालेंगे, तो फुल और सेंटर में। अब आ जाते हैं स्टाइलिंग में, इसका साइज़ हम अपने हिसाब से कर लेते हैं जितना बड़ा भी हमें चाहिए। तो फॉर एग्जाम्पल मुझे इतना चाहिए, है ना, ये इतना चाहिए, और फिर और कुछ हमें करने की ज़रूरत नहीं है, या ठीक है, ये इमेज हमारे यहाँ पे आ गया। अब उससे रिलेटेड जो भी कंटेंट है वो हम डालेंगे। अब यहाँ पे हमें एक चीज़ करनी है, वो ये है कि हमें इस कॉलम को एडिट करना है और इसमें हमें सेटअप करना है कि जो भी हमारा कंटेंट होगा वो सेंटर में होगा। तो यहाँ पे ये जो कॉलम है इसको हमने सेलेक्ट किया और यहाँ पे हम आ जाते हैं और यहाँ पे हमारे पास है वर्टिकल अलाइनमेंट, हमारे पास ये है मिडिल, तो हम इसको मिडिल में कर देंगे। तो अब जो भी हमारा कंटेंट है वो मिडिल में ऑटोमेटिकली जो है वो आ गया। अब यहाँ पे इन कंटेंट्स के बीच में अगर आप देखें तो डिफॉल्ट जो स्पेस है विजेट्स के बीच में एक्चुअली, तो वो हमारा ट्वेंटी है, है ना, लाइक इसके ये हेडिंग है, ये हमारा पैराग्राफ है, ये बटन है, इसके बीच में ट्वेंटी है। तो आप डिफॉल्ट चाहें तो हटा भी सकते हैं, जीरो कर सकते हैं, बट मैं यहाँ पे डिफॉल्ट ट्वेंटी जो है वो मैं यूज़ करूँगा, जो कि डिफॉल्ट होता है। मैं यहाँ से हटा देता हूँ इसको। अब यहाँ पे जो भी हमें डालना है वो हम डाल लेते हैं। तो यहाँ से मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ सीमलेस पेयरिंग विथ मोबाइल, ये कंटेंट है, इसको आपको सिलेक्ट करना है, कंटेंट में आना है और यहाँ पे आपको ये टेक्स्ट डाल देना है। अगर इसके ऊपर कुछ लिख डालना है तो आप डाल सकते हैं, है ना। ये हमने डाल दिया यहाँ पे। और इसका जो हमारा ये होगा लाइक डिफ़ॉल्ट साइज़ हम डिफ़ॉल्ट ले लेंगे एच टू, है ना। और उसके बाद ये हमारा लेफ्ट अलाइन होगा। अभी इसका कलर जो है वो आई थिंक हमारा ओके, ये यहाँ शिफ्ट हो गया, सॉरी, इसको ड्रैग करके हम यहाँ पे ला देते हैं। और इसका जो अलाइनमेंट होगा वो हमारा लेफ्ट साइड में होगा। ये हमारा प्रोडक्ट, हम चाहें तो इसको, इसका जो अलाइनमेंट है प्रोडक्ट का अलाइनमेंट वो हम राइट साइड में कर सकते हैं, लेकिन ठीक है हम इसको सेंटर में रखेंगे या सेंटर में। उसके बाद यहाँ आ जाते हैं, इसको सिलेक्ट करते हैं और इसका अलाइनमेंट हमारा लेफ्ट होगा। अब आ जाते हैं स्टाइल में, तो टाइटल के अकॉर्डिंग यहाँ पे सबसे पहले है टेक्स्ट का कलर। टेक्स्ट का कलर हम यहाँ से चेंज कर देते हैं वाइट। और उसके बाद ये हमारे पास टाइपोग्राफी। टाइपोग्राफी में आप जो है फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं। अभी ग्लोबल सिलेक्टेड है, मतलब जो थीम की सेटिंग थी उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पे आके चेंज कर सकते हैं। फॉन्ट फैमिली कौन सा यूज़ करना है वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पे बहुत सारे जो है वो आपको फॉन्ट मिल जाते हैं जो कि आप जो है वो यूज़ कर सकते हैं अपने हिसाब से, जो भी आपको बेहतर लगे। तो मैं यहाँ पे बहुत ज़्यादा इसके ऊपर फोकस नहीं करूँगा, मैं यहाँ पे डिफ़ॉल्ट यूज़ करूँगा। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास फॉन्ट का साइज़ है, तो यहाँ से आप जो है वो फॉन्ट का साइज़ चेंज कर सकते हैं, है ना। ये फॉन्ट का साइज़ फॉर एग्जांपल मैं इतना बड़ा फॉन्ट का साइज़ मैं रख देता हूँ। उसके बाद वेट है, कितना बोल्ड होगा, इटैलिक होगा, थिन होगा, वो चीज़ आप यहाँ से चूज़ कर लीजिए। तो फॉर एग्जांपल ये एक्स्ट्रा बोल्ड होगा या फिर मैं सेमी बोल्ड कर देता हूँ। फिर ट्रांसफॉर्मेशन है, अपर केस लोअर केस, अगर आपको अपर केस करना हो तो अपर केस कर सकते हैं। मैं यहाँ पे डिफॉल्ट रहने दूंगा। स्टाइलिंग में नॉर्मल इटैलिक करना है या फिर आपको जो है कुछ दूसरे ऑप्शन यूज़ करने हैं, तो मैं यहाँ से डिफ़ॉल्ट कर देता हूँ। डेकोरेशन है, अंडरलाइन, ओवरलाइन, तो ये सारी जो भी टेक्स्ट की प्रॉपर्टीज़ होती है ना वो सारी यहाँ पे है। उसके बाद लाइन की हाइट, अगर मल्टीपल लाइन है तो लाइन की हाइट कितनी होगी वो चीज़ है यहाँ पे, है ना, डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। लेटर के बीच में कितनी स्पेसिंग करनी है वो चीज़ आप यहाँ पे कर सकते हैं। तो डिज़ाइनिंग के नॉर्मली आपको सारे ऑप्शन जो है वो मिल जाते हैं। वर्ड के बीच में कितनी स्पेसिंग होगी वो चीज़ जो है वो यहाँ से आप डिसाइड कर सकते हैं। तो ये हो गया हमारा टाइपोग्राफी, तो ये फॉन्ट हम यूज़ करने वाले हैं। उसके बाद जो है अगर आपको एक स्ट्रोक वगैरह ऐड करना है या शेडो वगैरह ऐड करना है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। उसके बाद ब्लेंडिंग ऑप्शन है, मतलब ये अपने बैकग्राउंड के साथ किस तरीके से ब्लेंड करेगा तो वो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। फाइनली ये हमारा ये हो गया। नेक्स्ट यहाँ पे हमारे पास ये पैराग्राफ था, तो पैराग्राफ में देख लीजिए अलग ऑप्शन है। यहाँ पे हमारे पास टेक्स्ट एडिटर है, तो यहाँ पे हम पूरी तरीके से जैसे हम लोगों ने प्रोडक्ट के इसमें देखा था, हमारा जो क्लासिक एडिटर होता है वैसे ही यहाँ पे हमारे पास ऑप्शन है। और इसमें हम H T M L text भी पेस्ट कर सकते हैं, है ना, ये हमारे पास विजुअल है। अब उसी से रिलेटेड यहाँ पे ऑप्शन है और उसकी स्टाइलिंग से रिलेटेड फिर हमारे पास यहाँ पे ऑप्शन है। यहाँ पे भी अलाइनमेंट है, लेफ्ट अलाइन मुझे करना है और इसका कलर मुझे कैसे चाहिए, थोड़ा सा ये हमारा ग्रेइश रहेगा। और यहाँ से मैं कंटेंट कॉपी कर लेता हूँ और कंटेंट में आकर के मैं इसे पेस्ट कर देता हूँ, ठीक है। तो ये हमारा कंटेंट होगा, है ना, ये हो गया। और उसके बाद शेडो वगैरह ऐड करना है तो आप ऐड कर सकते हैं। टाइपोग्राफी सेम वही सारी सेटिंग्स। अब आ जाते हैं बटन के ऊपर। बटन भी हमारे पास यहाँ पे डिफॉल्ट, ये हमारे पास अलग अलग ऑप्शन है। मैं डिफॉल्ट यूज़ करता हूँ, क्लिक है और मैं यहाँ पे कर दूंगा लर्न मोर, लर्न मोर का बटन है ये, और लिंक क्या होगा, तो फॉर एग्जांपल मैं किसी प्रोडक्ट का एक ये उठा लेता हूँ, है ना, लिंक उठा लेता हूँ, कंट्रोल सी, और यहाँ पे मैं पेस्ट कर दूंगा, है ना। तो इसके ऊपर जब कोई क्लिक करेगा तो ये वाला लिंक जो है वो ओपन होगा। इसका अलाइनमेंट हमारा लेफ्ट होगा क्योंकि सारी, सारा अलाइनमेंट हम लोग लेफ्ट की तरफ ले रहे हैं। साइज़ क्या होगा इसका, स्मॉल, मीडियम या एक्स्ट्रा स्मॉल, तो मैं यहाँ पे एक्स्ट्रा स्मॉल कर देता हूँ। उसके बाद जो है आप इसमें कुछ आइकॉन अगर ऐड करना चाहते हैं तो यहाँ से आप आइकॉन ऐड कर सकते हैं। सिंपल आप चाहें तो यहाँ पे अपलोड कर सकते हैं एस वी जी, या फिर यहाँ से जो है वो आप सिलेक्ट कर सकते हैं आइकॉन लाइब्रेरी से। तो फॉर एग्जाम्पल मैं डाल देता हूँ क्वेश्चन, ये वाला क्वेश्चन मार्क, ये वाला। सिंपल आपको सर्च करना है, यहाँ पे पूरी की पूरी आइकॉन लाइब्रेरी है, इंसर्ट कर दिया मैंने और ये हमारा हो गया। उसके बाद ये जो आइकॉन हमने डाला है ये पहले होगा या बाद में होगा, तो पहले होगा। और आइकॉन का स्पेस कितना होगा वो चीज़ आप यहाँ से डिसाइड कर सकते हैं। और यहाँ पे बटन आईडी है जो कि एक एडवांस ऑप्शन है। फिर स्टाइलिंग में आ जाते हैं, तो अब यहाँ पे सबसे पहले हमारे पास है बटन और उसमें हमारे पास टाइपोग्राफी, तो हम यहाँ से फॉन्ट वगैरह चेंज कर सकते हैं, टेक्स्ट का शेडो। फिर यहाँ पे हमारे पास नॉर्मल एंड होवर है। नॉर्मल कंडीशन क्या होगा कि नॉर्मल ऐसे कैसा दिखेगा, टेक्स्ट का कलर क्या होगा और ये क्या होगा। तो मैं यहाँ पे टेक्स्ट का कलर रखूँगा for example same but background colour, okay background में ये कलर आपको सिलेक्ट कर लेना है, है ना। और उसके बाद यहाँ से ये कलर मैं चेंज कर दूंगा, फॉर एग्जांपल येलो, है ना, ये। और हम चाहें तो टेक्स्ट का कलर जो है वो ब्लैक कर सकते हैं, है ना, ये अच्छा लग रहा है ज़्यादा। अब यहाँ पे होवर है, अब इसके ऊपर अगर कोई माउस ले जाता है तो क्या होगा, तो चेंज होगा। तो फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कलर चेंज कर देता हूँ। फॉर एग्जांपल जब इसके ऊपर जो थोड़ा सा कोई बंदा जाएगा तो कलर होगा इसका वाइट, इस तरीके से देख लीजिए, है ना। तो अलग अलग कस्टमाइजेशन के ऑप्शन आ जाते हैं। साथ ही आप एनिमेशन भी डाल सकते हैं कि अगर कोई इसके ऊपर माउस ले जाता है तो क्या करेगा, ये श्रिंक हो जाएगा फॉर एग्जाम्पल, इस तरीके से, है ना। तो यहाँ पे बहुत सारे एनिमेशन आपको मिल जाएंगे इस तरीके से, पॉप या फिर बाउंस इन, है ना। तो फॉर एग्जांपल ये ग्रो होगा ये चीज़। उसके बाद जो है बॉर्डर टाइप, बॉर्डर आप जो है वो ऐड कर सकते हैं, बॉर्डर रेडियस। तो यहाँ पे बॉर्डर हम नहीं ऐड करके सिंपल बॉर्डर रेडियस जो है वो हम ये कर देंगे और इसको हम कर देंगे राउंड, ओके फॉर एग्जांपल ऐसे। और फिर यहाँ पे अगर हमें शेडो वगैरह डालना है तो शेडो हम डाल सकते हैं, और फिर पैडिंग अगर आपको डालना हो तो आप पैडिंग जो है वो यहाँ पे डाल सकते हैं। मैं डिफ़ॉल्ट यहाँ पे कर देता हूँ। एंड फाइनली हम लोग जो है इसको अपडेट कर देंगे। तो अब यहाँ पे डिज़ाइन में आप देखिए तो हमारे पास ये चीज़ अपडेट हो चुका है और ये काफ़ी बेहतर लग रहा है, लाइक काफ़ी बेहतर। हम यहाँ पे और भी कुछ कर सकते हैं, लाइक इस इमेज में भी हम बहुत कुछ कर सकते हैं। यहाँ पे अगर आप देखें स्टाइलिंग में तो हमारे पास यहाँ पे बहुत ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, लेकिन एडवांस में अगर हम आते हैं तो यहाँ पे मोशन इफेक्ट है हमारे पास। अब मोशन इफेक्ट्स में for example fade in effect है, या फिर हम जूम जूम इन वाला ये कर सकते हैं इस तरीके से। ये इमेज जो आएगा वो किस तरीके से आएगा, इस तरीके से आएगा। जैसे पेज अगर रीलोड होता है तो इस तरीके से इमेज आएगा। तो इस तरीके से हम सारी चीज़ों में जो है वो कहीं ना कहीं एडवांस ऑप्शन में आकर के मोशन जो है वो हम लगा सकते हैं। तो ये था हमारा बहुत ही सिंपल सा ईजी सा डिज़ाइन। अब चलिए एक और पेज हम डिज़ाइन करते हैं। इसके ऊपर आ जाते हैं, है ना। यहाँ पे सिंपल इस पर मैंने क्लिक किया, इस पर इस पर मैंने क्लिक किया और यहाँ से एक फुल ब्लैंक पेज मैं ले लेता हूँ सिंगल कॉलम के साथ, और उसमें हम क्या करेंगे, एक कॉन्टेंट ऐड करेंगे, हेडिंग हेडिंग, और एक चाहिए मुझे एक और हेडिंग मैं ऐड कर देता हूँ, दो हेडिंग, और मुझे एक चाहिए टेक्स्ट एडिटर, है ना, ये तीन चीज़ें, और एक चाहिए मुझे बटन। ओके, और इन सारी चीज़ों को मैं कर दूंगा सेंटर में। सेलेक्ट किया मैंने सेंटर, सेंटर। एक्चुअली पहले आपको एक को प्रिपेयर कर लेना है, उसके बाद टेक्स्ट एडिटर में यहाँ पे स्टाइल में हमारे पास सेंटर है और ये हमारे पास स्टाइल में, ओके, यहाँ पे ये है हमारे पास सेंटर में, और इसमें हम नाम डाल देते हैं वॉच का। हमारा मेन जो होगा वो ये कंट्रोल सी, और यहाँ पे ये मैंने डाल दिया है ना, और ये होगा हमारा एच वन, क्योंकि इस पेज के ऊपर और हम कोई टाइटल नहीं डालने वाले हैं। और ये हो जाएगा हमारा सब हेडिंग। सब हेडिंग में हमारा होगा great balance of feature and design. यहाँ पे ये चीज़ मैंने पेस्ट कर दिया और ये भी हमारा होगा सेंटर में। अभी कलर एंड फॉन्ट वगैरह हम ये कर लेंगे, एंड डिस्क्रिप्शन होगा हमारा ये। मैंने कंटेंट प्रिपेयर कर लिया था पहले ही कि मुझे एग्जैक्टली क्या करना है, ताकि कुछ भी रैंडम डिज़ाइन हम ना करें। उसके बाद जो है हम यहाँ पे हमारा जो ये बटन होगा उसमें हम डालेंगे बाय नाउ या बुक नाउ। ओके, अब ये तो हमारा बहुत सिंपल हो गया। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, जो हमारा मेन सेक्शन है ना उसके बैकग्राउंड में एक इमेज जो है वो हम ऐड करेंगे। बैकग्राउंड में यहाँ पे हमने क्या किया था, हमने कलर ऐड किया था, यहाँ पे हम बैकग्राउंड में एक इमेज ऐड करेंगे। तो हम आ जाते हैं यहाँ पे स्टाइल में, और ये हमारे पास बैकग्राउंड है, मैं सिलेक्शन में हूँ, सेक्शन में हूँ, सॉरी, ये सेक्शन के बैकग्राउंड में, और यह बैकग्राउंड, यहाँ से हम बैकग्राउंड टाइप सेलेक्ट करेंगे क्लासिक, और यहाँ पे एक इमेज ऐड करेंगे अपलोड, और ये वाला इमेज ऐड करेंगे वॉच वन, सेलेक्ट, और बूम, ये आ गया हमारा। अब इसको थोड़ा सा हम अपने हिसाब से जो है वो एडजस्ट कर लेंगे। यहाँ पे आ, हम चाहे तो साइज़ जो है वो चेंज कर सकते हैं। मैं यहाँ पे फुल सेलेक्ट करूँगा फॉर एग्जांपल, और पोजीशन जो है वो सेंटर टू सेंटर रहेगा, सेंटर सेंटर, या फिर सेंटर टॉप भी हम कर सकते हैं, टॉप सेंटर है ना, या फिर सेंटर सेंटर हम कर सकते हैं। टॉप सेंटर एक्चुअली मैं कर देता हूँ यहाँ पे, टॉप सेंटर मतलब टॉप पोर्शन और सेंटर जो है वो हमारा शो करेगा, या फिर अगर सेंटर सेंटर करते हैं तो ये इस तरीके से जो है वो शो करेगा। टॉप सेंटर कर देते हैं, और उसके बाद जो है अटैचमेंट में हमारा कुछ नहीं है, मतलब लाइक स्क्रॉल इफेक्ट वगैरह हम दिखा सकते हैं। अब ये चीज़ हमारा यहाँ पर जो है वो हो गया, और अब हम क्या करेंगे, इसके ऊपर एक स्पेसर ऐड करेंगे, सारी कंटेंट के ऊपर एक स्पेसर ऐड करेंगे और उसकी वैल्यू हम यहाँ से बढ़ाएंगे ये। और आ, मुझे लगता है कि थोड़ा सा यहाँ पे इसका साइज़ मुझे चेंज करना पड़ेगा, फुल साइज़ अगर हम यहाँ पे रखते हैं फॉर एग्जांपल, मैं ये साइज़ आई थिंक सही रहेगा, और यहाँ पे हम centre to centre, okay actually top centre ही सही रहेगा, टॉप सेंटर। और यहाँ पे एक्चुअली मुझे ज़्यादा मार्जिन ऊपर नहीं देना चाहिए था। अब यहाँ पे आ जाते हैं, यहाँ पे हमारे पास ये जो स्पेसर है, हम चाहे तो यहाँ पे आ, इसका कंटेंट का सॉरी सेक्शन का जो है वो पैडिंग ऑप्शन भी यूज़ कर सकते हैं इस तरीके से शो करने के लिए। ओके, ये देख लीजिए, और ये हमारा इस तरीके से ये पेज जो है वो डिज़ाइन हो जाएगा। यहाँ पे मैं क्या करता हूँ, एक्चुअली मैं इसको थोड़ा सा कम कर देता हूँ, ठीक है, इतना, और जो स्पेसर है उसको मैं थोड़ा सा कम करता हूँ, फॉर एग्जांपल चलो इसको, और स्पेसर हम चाहें तो हटा सकते हैं एक्चुअली, स्पेसर बस मैंने ऐसे ही डाल दिया है। ओके, स्पेसर को थोड़ा सा बढ़ाते हैं और यहाँ पे आई थिंक एक और गड़बड़ है यार, मुझे बॉटम में नहीं डालना है, सॉरी, यहाँ पे यही तो प्रॉब्लम आ रहा है, यहाँ पे हमें बॉटम में ये चीज़ नहीं चाहिए और लेफ्ट राइट नहीं चाहिए मुझे कुछ भी ऐसा, तो हमें सिर्फ और सिर्फ टॉप में चाहिए था। अब ये हमारा यहाँ पे कंटेंट आ गया है, स्पेसर को थोड़ा सा हम ऊपर की तरफ लाते हैं, फॉर एग्जाम्पल ये, चलो ये, और उसके बाद जो है अब यहाँ पे हम डिज़ाइन कर लेते हैं इस चीज़ को। यहाँ पे ये हमारा जो स्टाइल होगा ये वाइट होगा, उसके बाद जो है ये हमारा यहाँ पे एच टू एच थ्री हम कर देते हैं इसको, या फिर एच टू सही है। और यहाँ पे ये भी हमारा वाइट होगा, बट इसका जो हमारा टाइपोग्राफी होगा वो छोटा होगा, फॉन्ट आप अपने हिसाब से कर सकते हैं थोड़ा सा ये, और उसके बाद या फिर हम कलर और डिफरेंट जो है वो ले सकते हैं। अब यहाँ पे क्या है, यहाँ पे थोड़ा सा मुझे ये ऐड करना है कि ये बहुत ज़्यादा बाहर की तरफ जा रहा है, तो मैं क्या करूँगा, मैंने यहाँ पे इसमें लेफ्ट में फॉर एग्जांपल 200 और राइट में 200 पैडिंग ऐड कर दूंगा, इंटरनल पैडिंग। तो ये हमारे पास यहाँ आ गया। इसका जो कलर है वो भी मैं यहाँ से कर देता हूँ वाइट, और ये हमारे पास यहाँ आ गया। और ये फाइनली हमारे पास बटन है बाय नाउ, और बाय नाउ में for example same Apple watch का मैं ये डाल देता हूँ, है ना, लिंक मैं डाल देता हूँ कि इसके ऊपर कोई क्लिक करेगा तो बाय नाउ के ऊपर जाएगा, मतलब लाइक उसके ऊपर जाएगा। और यहाँ से मैं कलर इसका चेंज कर देता हूँ कुछ अच्छा सा, फॉर एग्जाम्पल रेड, या फिर जो भी आप यूज़ करना चाहें, या फिर आप जो है सिंपल येलो यूज़ कर सकते हैं जो हमने यहाँ पे यूज़ किया था। लाइक ये टोटली आपके ऊपर है, यहाँ पे अभी मैं कोई बहुत सीरियस वे में डिज़ाइन नहीं कर रहा हूँ। उसके बाद जो है यहाँ पे हम बॉर्डर ऐड कर देंगे। ओके, फॉर एग्जांपल ये वैसे मुझे लग रहा है ज़्यादा बेहतर ऐसे ही लग रहा है। ओके, और शेडो वगैरह कुछ ऐड करना हो तो आप यहाँ से ऐड कर सकते हैं। तो अब ये जो है ये हमारा डिज़ाइन हो गया। यहाँ पे इसका कलर हम अगर चेंज करके देखें, हम्म, ठीक है, कुछ भी ऐसा हो, इस तरीके से हम लोग जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं। अगर आपको लग रहा है कि नहीं इसके और इसके बीच में, जैसे कि इसके और इसके बीच में ज़्यादा गैप लग रहा है, तो हम क्या कर सकते हैं, इस गैप को भी कम कर सकते हैं। सिंपल इसको हम सेलेक्ट करेंगे। एक दो तरीका है, एक तो ये है कि हम सारे का आपस में जो गैप आ रहा है उसको हम कम कर सकते हैं, या फिर हम क्या कर सकते हैं, सिंपल इसको सेलेक्ट करेंगे, इसके हम एडवांस में आएंगे और यहाँ पे हम टॉप में, सॉरी यहाँ पे जो है वो हम टॉप में थोड़ा सा इसको ऊपर कर देंगे, है ना, इस तरीके से। यहाँ पे माइनस में भी हम जा सकते हैं किसी भी वैल्यू के साथ, मार्जिन जो है वो हम ऐड कर देंगे। अब अपडेट कर दिया मैंने और अब आप जो है वो हमारा डिज़ाइन देख सकते हैं, फुल पेज डिज़ाइन है ये, और उसके बाद ये आ गया। अब यहाँ पे एक और चीज़ हम कर सकते हैं जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग होगा, वो ये है कि हम यहाँ पे इसके डिज़ाइन को और बेहतर बना सकते हैं। यहाँ पे हमारा जो ये स्लाइड है और ये स्लाइड है, ये दोनों आपस में अच्छे से मिक्स नहीं हो रहा है, तो इसको हम अच्छे से कैसे मिक्स कर सकते हैं। इसको मैंने सेलेक्ट किया, सॉरी इसको मैंने सेलेक्ट किया, यहाँ पे ये सेक्शन मैंने सेलेक्ट किया, और स्टाइल में यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन होता है शेप डिवाइडर का। आप यहाँ पे बॉर्डर ऐड कर सकते हैं या फिर शेप डिवाइडर, ये काफ़ी इंटरेस्टिंग है, इससे आप काफ़ी अच्छे से जो है मल्टीपल चीज़ों को आप मिक्स कर सकते हैं, मतलब मल्टीपल स्लाइड अगर आपके पास है तो मिक्स कर सकते हैं। अब इसमें शेप डिवाइडर जो है वो आपको बॉटम में ऐड करना है या फिर टॉप में, तो मैं बॉटम में आ जाता हूँ। अब यहाँ पे अलग अलग स्टाइल है, तो मुझे माउंटेन या फिर देख लीजिए आप ये इस तरीके का ये ऐड कर सकते हैं आप इस तरीके से डिज़ाइन में, है ना। तो मैं फॉर एग्जांपल माउंटेन सेलेक्ट कर लेता हूँ, ये एक्चुअली मेरा काफ़ी फेवरेट है। अब विड्थ क्या होगा उसका वो आप सेलेक्ट कर सकते हैं, हाइट कितना होगा वो चीज़ आप जो है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर सकते हैं। तो फॉर एग्जांपल इतना मैंने सेलेक्ट कर लिया और इसका जो कलर है ये मैं कर दूंगा ब्लैक, ब्लैक। और उसके बाद यहाँ पे इसी सेक्शन में मैं इसका जो पैडिंग है बॉटम से वो मैं बढ़ा दूंगा, क्योंकि ये अभी बटन के ऊपर आ रहा है, तो यहाँ से पैडिंग मैं बढ़ा दूंगा तो ये नीचे की तरफ हमारा स्लाइड हो जाएगा। अब आप देख लीजिए कि ये हमारा दोनों काफ़ी अच्छे से जो है वो एक तरीके से ब्लेंड हो गया। यहाँ पे अपडेट सेम कलर मैंने यूज़ किया। अब ये देख लीजिए इस तरीके से यहाँ पे हम और एक्चुअली इसका जो हाइट है वो हम बढ़ा सकते हैं। यहाँ पे शेप डिवाइडर में बॉटम, सॉरी हाँ यहाँ बॉटम और हाइट हम इंक्रीज कर सकते हैं, हाइट, और ये इस तरीके से। तो ये हमारा डिज़ाइन है और ये इस तरीके से यहाँ पे आ गया। तो इस तरीके से आप किसी भी चीज़ को जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। यहाँ पे बहुत सारे आपको जो है वो एलिमेंट्स मिल जाते हैं जिन्हें आप जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर मैं सेपरेट वीडियो बनाऊंगा। कुछ भी आपके पास कोई भी ऑप्शन हो, जैसे कि फॉर एग्जांपल आपको कहीं पे कोई लिस्ट डालना हो या प्रोग्रेस डालना हो, for example progress, progress bar, यहाँ पे हमने एक प्रोग्रेस बार डाल दिया। अब इसको हम कस्टमाइज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल परफॉर्मेंस, परफॉर्मेंस और उसके बाद कितना परसेंट, तो फॉर एग्जाम्पल लाइक 90% है ना। इस तरीके से हम मल्टीपल स्लाइडर बना सकते हैं। और उसके बाद जो है यहाँ पे हमारे पास फिर स्टाइलिंग है, हम उसका जो है वो कलर वगैरह चेंज कर सकते हैं, क्या कलर हमें यूज़ करना है, फॉन्ट वगैरह सारी चीज़ों को हम यहाँ पे पूरी तरीके से जो है वो कस्टमाइज़ कर सकते हैं। टाइपोग्राफी है हमारे पास, उसके बाद जो है यहाँ पे प्रोग्रेस बार का ये सेटिंग है, उसके बाद ये हमारे पास टाइटल की सेटिंग्स है। तो इस तरीके से आप जो है वो बेसिकली यहाँ पे किसी भी चीज़ को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। अब आ जाइए, अब सबसे इंपॉर्टेंट बात करते हैं रिस्पॉन्सिवनेस का। अभी तक क्या है कि अभी अगर मैं इसको कंप्यूटर में देख रहा हूँ तो, तो ये बहुत अच्छा लग रहा है ना। ऊपर वाला हम हटा देते हैं, एक्चुअली ऊपर जो हमारे पास था उसको हम हटा देते हैं। तो अब आप देख लीजिए कि ये हमारा फुल पेज है इस तरीके से। और ऐसे ही करके हम और भी स्लाइड ऐड कर सकते हैं। मैंने और भी इमेज रखा था, है ना, और इसके लिए कॉन्टेंट भी रखा था, तो आप खुद से जो है वो ट्राई कर सकते हैं, अलग अलग इमेज लगा करके जो है वो आप ट्राई कर सकते हैं। अब यहाँ पे अगर मैं कंप्यूटर पे देख रहा हूँ तब तो ये सही दिख रहा है, लेकिन अगर इसी चीज़ को मैं यहाँ पे अगर मैं राइट क्लिक करके इंस्पेक्ट में जाता हूँ और मोबाइल में देखता हूँ तो ये चीज़ें थोड़ी सी गड़बड़ हो रही है। यहाँ पे देख लो ये क्या हो रहा है, है ना। तो यहाँ पे अब हमें क्या करना है, हमें इसको रिस्पॉन्सिव बनाना है कि ये मोबाइल में भी जो है वो परफेक्टली दिखे। तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, सिंपल, आपको कुछ भी नहीं करना है, मतलब करना पड़ेगा, सॉरी। उसके लिए यहाँ पे रिस्पॉन्सिव मोड में आइए और उसके बाद जो है आप मोबाइल के अंदर आ जाइए। सबसे पहले तो टैब के अंदर आ जाइए और टैब के हिसाब से सेटअप कर लीजिए। तो टैब में नॉर्मली जो डेस्कटॉप में होता है वो परफेक्टली आ जाता है, लेकिन फिर भी अगर आपको एडजस्ट करने की जरूरत पड़े तो एडजस्ट कर लीजिए। मैं मोबाइल में आ जाता हूँ, आप टैब का अपने हिसाब से कर लेना सेम वे में।
अब यहाँ पे ये हमारे पास ये डिज़ाइन है। सबसे पहले मोबाइल में आ जाइए। अब यहाँ पे जो भी हम चेंज करेंगे ना, सारी चीज़ें हमारी चेंज नहीं होगी, लेकिन यहाँ पे अगर आप नोटिस करेंगे ना तो कुछ चीज़ें आप नोटिस कर पाएंगे एक्चुअली। जैसे कि यहाँ पे अगर मैं इसको सिलेक्ट करता हूँ, फॉर एग्जांपल ये कंटेंट में सेलेक्ट करता हूँ स्पेसर, तो यहाँ पे मोबाइल में कितना स्पेस होगा वो चीज़ अब हम डिसाइड कर सकते हैं। यहाँ से हम चेंज भी कर सकते हैं, मोबाइल टैब। तो अब क्या है, स्पेशली मोबाइल के लिए जो है वो हम चीज़ें कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से स्पेसिंग तो मोबाइल के हिसाब से हमारा सही है, लेकिन हम यहाँ पे ये भी हमारा सही है मोबाइल के हिसाब से, और यहाँ पे ये भी I think सही है, बट यहाँ पे जो प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है वो हमारा ये टेक्स्ट एडिटर जो है वो हमारा प्रॉब्लम क्रिएट कर रहा है। तो आ जाइए, आ जाते हैं टेक्स्ट एडिटर में। सारी चीज़ें हमारी बिल्कुल सेम रहेगी, लेकिन यहाँ पे हमने क्या ऐड किया था, हमने ऐड किया था यहाँ पे पैडिंग। पैडिंग को हम कर देंगे ज़ीरो और बूम, है ना, दोनों वैल्यू हमारी ज़ीरो हो गई, लेफ्ट राइट, और ये हमारा फिक्स हो गया, प्रॉब्लम यहाँ पे फिक्स हो गया। अब यहाँ पे ये जो माउंटेन है ये भी काफ़ी ख़राब सा दिख रहा है, तो उसके लिए भी हम लोग क्या करेंगे, हम आ जाएंगे थोड़ा सा एक्चुअली इसको हम ऊपर कर लेते हैं, स्पेसिंग हम थोड़ा सा यहाँ पे कम कर लेते हैं, है ना, इस तरीके से। ओके, माउंटेन जो है यहाँ पे ये इस तरीके से आ रहे हैं, तो हम इसको भी फिक्स कर लेंगे। लाइक यहाँ पे आ जाते हैं और यहाँ पे स्टाइलिंग में ये था हमारा शेप डिवाइडर और यहाँ पे बॉटम। तो अब ये यहाँ पे मोबाइल का आइकॉन शो कर रहा है, क्यों क्यों क्योंकि हम मोबाइल के अंदर हैं, तो यहाँ से मोबाइल का इसका जो हाइट है वो हम कम कर देंगे, हाइट को हम थोड़ा सा कम कर देंगे और इसका जो ये है इसको हम थोड़ा सा एक्सपैंड कर देंगे। और यहाँ पे जो हमने ये ऐड किया था टॉप बॉटम से जो है वो मार्जिन ऐड किया था वो भी हम थोड़ा सा कम कर लेंगे। एक्चुअली थोड़ा सा ऐड कर देते हैं इस तरीके से, सॉरी यहाँ पे ये लिंक्ड है, इसको ओके लिंक करके ज़ीरो, ये सिर्फ मोबाइल के लिए ही चेंज होगा और यहाँ पे हम इसको ऐड कर देते हैं। ओके कंटेंट, अच्छा ठीक है, मैंने सारी वैल्यू को ही कर दिया। टॉप से भी इसको हम लोग जो है वो यहाँ पे नीचे स्लाइड कर देते हैं। तो यहाँ पे जितना ज़्यादा आप टाइम देंगे ना चीज़ों को डिज़ाइन करने में, उतना आपके लिए जो है वो बेहतर होगा। और बूम, हमारा ये डिज़ाइन जो है काफ़ी अच्छे से आ गया। वैसे यहाँ पे मोबाइल की बात करें, सॉरी इस चीज़ की बात करें तो इसका भी जो हेडिंग है यहाँ पे हम ये कर सकते हैं, लाइक इसको हम छोटा कर सकते हैं, या फिर इसका जो अलाइनमेंट है अब हम मोबाइल में क्या कर सकते हैं, सेंटर टू सेंटर जो है वो लेकर के चल सकते हैं। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, मोबाइल में इसको सेंटर में कर देंगे। मोबाइल में ये सिर्फ सेंटर में रहेगा, ये भी हमारा मोबाइल में सेंटर में रहेगा, और ये जो बटन है ये भी हमारा मोबाइल में सेंटर में रहेगा। और मैं प्रोग्रेस एक्चुअली मैं डिलीट ही कर देता हूँ, ठीक है, तो मोबाइल ये सेंटर में रहेगा। अब यहाँ पे एक प्रॉब्लम है, प्रॉब्लम ये है कि नॉर्मली क्या होता है, अगर मैं यहाँ से इस रिस्पॉन्सिवनेस से बाहर आऊँ तो इधर वाला जो एरिया है ना, लेफ्ट वाला जो एरिया होता है वो हमारा ऊपर की तरफ जाता है। जब हम छोटा लाइक मोबाइल में इसको देखते हैं तो ये ऊपर की तरफ जाएगा और ये नीचे की तरफ आता है। तो यहाँ पर तो ये डिज़ाइन परफेक्ट लग रहा है, लेकिन मोबाइल में अगर ये नीचे की तरफ होगा तो ये अच्छा नहीं लगता है। तो हम इसको ऊपर की तरफ भी कर सकते हैं। कैसे एक्चुअली कर सकते हैं, तो उसके लिए हमें क्या करना पड़ेगा, हमें ना एक चीज़ करनी पड़ेगी। मैं इसका एक डुप्लीकेट बनाता हूँ और उसको मैं उठा के डाल देता हूँ यहाँ, ठीक है, यहाँ डाल दिया। हमारा डिज़ाइन तो यहाँ पे ख़राब हो गया है ना, यहाँ पे तो ख़राब हो गया, इसमें ख़राब हो गया, लेकिन अगर हम इसी चीज़ को मोबाइल में देखें तो कहीं ना कहीं ये चीज़ ऊपर आ जाएगा। तो अब ये ऊपर आ गया है ना, परफेक्ट हो गया। लेकिन अब मुझे क्या करना है, मुझे इस चीज़ को इसमें शो नहीं करना है। मैं चाहता हूँ कि ये डेस्कटॉप के ऊपर और टैब के ऊपर शो ना करे, सिर्फ और सिर्फ जो है वो हमारा मोबाइल के अंदर शो करे। तो वो चीज़ हम कैसे करेंगे, तो सिंपल इसको मैंने सेलेक्ट किया, हम लोग आ जाएंगे एडवांस ऑप्शन में। एडवांस में यहाँ पे हमारे पास है रिस्पॉन्सिव, और इसको हम हाइड कर देंगे डेस्कटॉप के लिए और टैब के लिए। अब ये सिर्फ और सिर्फ मोबाइल में जो है वो शो करेगा। और ये जो इमेज है इसको मुझे हाइड करना है सिर्फ और सिर्फ मोबाइल में, सिर्फ और सिर्फ मोबाइल में। अब देख लीजिए, अपडेट कर दिया मैंने, और यहाँ पे आप देख पा रहे होंगे कि अब हमारे पास सिर्फ और सिर्फ ये जो है ये आ गया यहाँ पे, ये टॉप में, और जो भी चीज़ें हैं वो सारी इन्फॉर्मेशन यहाँ पे आ गई। अभी अगर मैं इसको फुल स्क्रीन में करूँ इस तरीके से, तो यहाँ पे जो नॉर्मल हमारा डिज़ाइन था वही यहाँ पे जो है वो सेम वे में जो है वो आ गया। तो इस तरीके से आप जो है वो यहाँ पे डिज़ाइन कर सकते हैं। और भी बहुत सारे ऑप्शन है, लाइक अगर मैं इस पर वीडियो बनाना शुरू करूँ ना, कंटिन्यू रखूँ ना, तो पता है आपको कि मैं इस पर कम से कम जो है ना वो एक महीने में बोल सकता हूँ इसके डिज़ाइनिंग पे। तो ये था सिंपल डिज़ाइन कॉन्सेप्ट, सारी चीज़ जो है वो मैंने आपको समझा दी है, आप अपने हिसाब से जो है वो डिज़ाइन कर सकते हैं। अब यहाँ पे सिंपल आ जाइए, कुछ चीज़ें जो हमारी वेबसाइट में थी उसको जो है वो हम फिक्स कर लेते हैं, जैसे कि माई अकाउंट मैंने फिक्स कर लिया था, कार्ट पेज जो है उसको हम फिक्स कर लेते हैं। सिंपल, इसमें कुछ भी नहीं करना है, कार्ट पेज है, एडिट में आ जाइए, मतलब साइड बार हमें हटाना है, एडिट में आ जाइए, एडिट विद एलिमेंटॉर कीजिए, और उसके बाद जो है यहाँ से हम क्या करेंगे, सेटिंग्स में आएंगे और यहाँ पे हम फुल विड्थ जो है वो सिलेक्ट कर लेंगे। बूम, हमारा काम हो गया। और यहाँ से हम प्रीव्यू करके देख लेते हैं, और ये हमारा कार्ड यहाँ पे आ गया। हम चाहें तो यहाँ पे बैकग्राउंड वगैरह भी ऐड कर सकते हैं क्योंकि ये किसी चीज़ के अंदर है, है ना, यहाँ पे। और चाहे तो हम यहाँ पे इसको और अगर छोटा करना हो तो हम जो है वो छोटा भी कर सकते हैं। लाइक फॉर एग्जांपल इसको मैं फाइव परसेंट कर देता हूँ, फाइव परसेंट, फाइव परसेंट, और यहाँ से इस कोड को उठा के मैं इसके अंदर डाल देता हूँ, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, और ये इस तरीके से। ओके, अब ये इसके अंदर श्रिंक हो गया। अब यहाँ पर भी इसको हम डिज़ाइन दे सकते हैं, इसका कलर जो है वो हम चाहें तो यहाँ से चेंज कर सकते हैं, फॉर एग्जांपल ये, और ये इस तरीके से हमारे पास यहाँ पे आ गया। या फिर हम चाहें तो पूरे का कलर ना चेंज करके यहाँ पे मैं इसको रीसेट कर देता हूँ, सिर्फ और सिर्फ इस कॉलम का जो है वो हम कलर चेंज कर देंगे, यहाँ पे क्लासिक, और ये ओके, तो ये हमारा अब जो है वो ये आ गया कार्ट पेज। अब चेकआउट पेज को भी कर लेते हैं हम लोग सेम वे में, एडिट पेज। इन सारे पेजेस के ऊपर ज़्यादा डिस्ट्रैक्शन होना अच्छी बात नहीं होती है, तो आपको जो है ये क्लीन ज़रूर कर लेना है। ओके, यहाँ पे कुछ प्रॉब्लम है, ओके सॉरी, पता नहीं, ओके, सबसे पहले यहाँ पे आ जाते हैं फुल विड्थ में। कभी कभी ये स्ट्रेंज बिहेव करने लगता है। फिर यहाँ से हम सेम ऐड करेंगे ये वाला, और इसका जो विड्थ का जो परसेंटेज है वो फाइव परसेंट कर देंगे। मोबाइल में भी आपको रिस्पॉन्सिवनेस चेक कर लेना है कि मोबाइल के हिसाब से परफेक्ट है कि नहीं। पता चला आपने डेस्कटॉप के हिसाब से परफेक्टली डिज़ाइन कर दिया, लेकिन मोबाइल में कुछ और ही प्रॉब्लम आ रहा है। और यहाँ पे हम जो है इसका कलर कर देंगे वाइट, और हमारा सारा डिस्ट्रैक्शन जो है वो जा चुका है और ये हमारा चेकआउट पेज जो है वो डिज़ाइन हो गया। अब यहाँ पे आप और भी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, लाइक ऊपर आपको कुछ कंटेंट ऐड करना हो, नीचे कुछ कंटेंट ऐड करना हो, वो सारी चीज़ें कर सकते हैं। साथ ही अगर आप एलिमेंटर प्रो यूज़ करते हैं तो पूरी की पूरी वेबसाइट, ये जो थीम है, ये जो आइकॉन है, ये सारी चीज़ें आप जो है वो खुद से डिज़ाइन कर सकते हैं, खुद से सारी चीज़ें कि कहाँ पे कौन सी चीज़ें होंगी। यहाँ पे आपके पास बहुत ज़्यादा ऑप्शन नहीं है, लेकिन अगर आप एलिमेंटर प्रो यूज़ करते हैं तो उसमें आपको सारे के सारे ऑप्शन जो है वो मिल जाते हैं। तो गाइज फाइनली ये था हमारा कंप्लीट कोर्स। इसमें मैंने, मुझे ऐसा लगता है कि मैंने पूरा का पूरा WordPress जो है वो कवर कर दिया है, मतलब मैंने कवर कर ही दिया है। अब आपको पूरी तरीके से आइडिया हो गया होगा कि किस तरीके से हम लोग किसी भी चीज़ को कस्टमाइज़ कर सकते हैं। कोई भी प्लगइन है तो उससे रिलेटेड कहाँ पे क्या ऑप्शन होंगे, वो सारी चीज़ें आपको जो है वो अच्छे से पता चल गया है। तो आप विजिट कीजिए इस वेबसाइट के ऊपर और चेक कर सकते हैं। मैं इस पेज का भी अच्छा सा कोई नाम डाल करके मैं लिंक डाल दूंगा, आप इस पेज को भी जो है वो चेक कर सकते हैं, या फिर होम पेज के ऊपर ही मैं लिंक डाल दूंगा थोड़ा सा और डिज़ाइन करके, तो आप जो है वो अच्छे से देख पाएंगे। तो खैर ख़त्म करते हैं इस टॉपिक को। हेलो, जाग रहे हो या फिर सो गए? लाइक इतनी लंबी वीडियो देख करके सो जाना बहुत नेचुरल है, लेकिन उसके बावजूद अगर आप जाग रहे हो और फाइनली ये मेरी आवाज़ सुन पा रहे हो तो कॉन्ग्रेचुलेशन, आपने फाइनली कंप्लीट कर लिया, लाइक मिशन कंप्लीट कर लिया है। और मुझे उम्मीद है कि आपकी वेबसाइट रेडी होंगी और आप रेडी हैं रॉक करने के लिए। तो बहुत बहुत मुबारक हो आपको। तो उम्मीद है कि आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। आपका अगर कोई सवाल है, मुझे पता है कि आपके दिमाग में भी बहुत सारे सवाल आ रहे होंगे बहुत सारी चीज़ों को लेकर के, तो आपका अगर कोई सवाल है तो आप जो है वो सवाल पूछ सकते हैं और आगे की वीडियोस में मैं कोशिश करूंगा उसको कवर करने की या फिर डायरेक्ट रिप्लाई करने की। तो आपका अगर कोई सवाल है तो आप पूछ सकते हैं। और आपको पता ही है कि ये वीडियो कितनी अच्छी है, कितना वैल्यू जो है इससे आपको मिला है, तो प्लीज़ इस वीडियो को दूसरे लोगों के साथ ज़रूर शेयर करें, दूसरे को ज़रूर रेकमेंड करें। आपको लगता है कि किसी को अगर इसकी ज़रूरत हो सकती है तो उसके साथ जो है वो आप इस वीडियो को ज़रूर शेयर करें। और I hope कि अभी तक आपने इस वीडियो को लाइक तो ज़रूर कर ही दिया होगा और चैनल को सब्सक्राइब तो पहले ही से किया हुआ है आपने, अगर नहीं किया हुआ है तो प्लीज़ कर लीजिए। खैर चलिए मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट किसी ऐसी ही लंबी वीडियो में, आराम से बात करते हुए, सोते हुए। तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज़, जय हिंद।